और नॉट? क्या मेरे सभी बच्चे मुझे बताएंगे मेरी आवाज़ सबको अच्छे से आ रही है कि नहीं? क्या मेरी आवाज़ सबको अच्छे से आ रही है? सुनने में किसी को कोई समस्या तो नहीं है?
फॉग, फॉग किसने लिखी? कार्ल सैंडबर्ग ने लिखी है।
चलो, ये तो हमारी ही वीडियो चल रही है यहाँ पे। हम्म, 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 हम्म। हमें देखना था लाइव जो अभी चल रहा है। हम्म, हाँ जी, कहाँ है जी, कहाँ है लाइव? ये रहा लाइव। हाँ, आवाज़ आ रही है सही से, कोई दिक्कत नहीं है। आ जाओ आ जाओ, आने दो। हाँ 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 भाई, थोड़ी देर कर दी, लेट कर दी सर, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए। इस देरी का ना आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा, आपको, आपको मैं पूरा इसको वसूल करके दूंगा। ये लाइव सेशन जितना आपने इंतज़ार किया है तो आपके इंतज़ार का फल बहुत मीठा होने वाला है। आ जाओ जल्दी सब लोग आ जाओ। Welcome my champions, welcome welcome, a very warm welcome to all my class 10 champions. आप सभी को मेरी तरफ से एक बहुत ही प्यारी, बहुत ही मजेदार गुड इवनिंग। आ जाइए सब। हेलो एवरीवन, आपका मैं स्वागत करना चाहता हूं और आप सब मेरे चैंपियंस हो भाई, चैंपियंस हो। आ जाओ आ जाओ, जल्दी से आ जाओ। लाइव सेशन को अपने सभी साथियों के साथ शेयर कर दो। आवाज मेरी सबको सही से आ रही होगी तो थम्स अप दे दो। हम शुरू करने जा रहे हैं class 10th का सभी poems का वन शॉट रिवीजन। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। तो क्या क्या करने वाले हैं भाई? वन शॉट रिवीजन करेंगे, क्विकली करेंगे, ऐसा रिवीजन करेंगे कि सारी चीजें भी कवर करेंगे, हैंड टू हैंड लर्न कर लेंगे, हैंड टू हैंड सारे कीवर्ड्स लर्न कर लेंगे। आप कमेंट में लिख लिख के देख लेना, लिख लिख के निकाल देना, इससे आपको याद हो जाएगा। क्वेश्चंस भी इसी में देख लेंगे, Competency-based Questions भी इसी में देख लेंगे। और आज जब हम हटेंगे तकरीबन 3 घंटे मैं इसमें लेना चाहूंगा आपके, 3 घंटे के अंदर अंदर ना सारी poems, 10 की 10 poems कवर कर लेंगे, उनके क्वेश्चन कर लेंगे और hand to hand, hand to hand उसकी प्रैक्टिस भी कर डालेंगे, ताकि कल पे कुछ छोड़ना ही नहीं पड़ेगा। सो आ जाओ again, very warm welcome to all of you to this exclusive session for you guys, जो कि सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। हाँ जी, आ जाइए सब, मुझे थम्स अप देके बता दो सब आ गए, सबको नजर आ रहा है, मैं नजर आ रहा हूं, अच्छा लग रहा हूं कि नहीं, और आवाज सही से आ रही है कि नहीं। आज मुझे मेरे गले पे भरोसा नहीं हो रहा शुरू से ही, आ, क्योंकि पिछले 15-20 दिन से कंटिन्यूअस लाइव सेशन हो रहे हैं। पहले 11th का हो रहा था, 12th का हो रहा था, अब 10th का हो रहा है। कोई बात नहीं, आ जाओ जल्दी, आ जाओ जल्दी से आ जाओ। 2 मिनट मैं रुकूंगा और फिर शुरू करेंगे बड़े आराम से मजे लेते हुए। आज की शाम बहुत ही कविताओं वाली शाम है, बहुत मजा आने वाला है, पोएम वाली शाम है आज। अच्छा, जिन बच्चों को नहीं पता, जिन बच्चों को नहीं पता मैं बता देना चाहता हूं मेरे प्यारे बच्चों, कल हमने footprints without feet का लाइव किया था।
आपकी दोनों बुक्स है ना, मैंने दोनों बुक्स का करवा दिया। ये रही फुटप्रिंट का लाइव जो कल हमने खत्म किया था, मुश्किल से चार घंटे भी नहीं पूरे हुए। क्या हुआ, चार घंटे भी पूरे नहीं हुए। और ये रहा आपका फुटप्रिंट का लाइव जो मैंने करा दिया। अगर नहीं देखा तो देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और देखो आपका, आपका देखो प्यार देखोगे, प्यार देखोगे क्लास टेंथ के आर्मी, तुम्हारी पावर देखोगे। ये वीडियो नंबर सिक्स अभी ट्रेंड कर रहा है और मुझे पूरी उम्मीद है नंबर वन ट्रेंड करने वाला है, आप ही करोगे भाई। देखो ये वीडियो नहीं देखा तो देख लेना, class 10 का one shot revision footprint without feet का ये करवा रखा है मैंने, और, और फर्स्ट फ्लाइट भी करवा रखी है, नीचे पिन में दे भी रखा है लिंक, ये रहा सारी जो पीडीएफ है उनका भी लिंक, लिंक में कमेंट में मैंने लिंक दे रखा है। ये रही फुटप्रिंट विदाउट फीट, ये नहीं देखी देख लेना, ये भी मैंने आपकी पूरी कंप्लीट करा रखी है। इसके अंदर सारी first flight, sorry first flight करवा रखी है। तो दोनों बुक्स कंप्लीट करा दी है मैंने। आज कर रहे हैं हम poems, नहीं देखी तो देख लेना। दोबारा से बता दूं, दोनों बुक्स मैं ऑलरेडी कंप्लीट करा चुका हूं। फुटप्रिंट्स कल करा दी थी और लाइव सेशन में, और, अ, फर्स्ट फ्लाइट एक हफ्ते पहले करा दी थी। तो ये दोनों देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। तीन तीन चार चार घंटे में यार तुम्हारा पूरा कोर्स कवर हो रहा है, और क्या चाहिए, ठीक है। फिर अब क्वेश्चन करना आते हैं, let's get, get back to our work. आज का हमारा सेशन poems का सेशन होने वाला है बच्चों, आपकी सारी poems करेंगे हम। अब पोएम करने के लिए सर हमें क्या करना पड़ेगा? भाई तुम्हें ना बस रिलैक्स करना होगा, मजे करेंगे हम लोग, तो सिर्फ मजे करने वाले हैं, ठीक है। चलो आओ शुरू करते हैं। बहुत अच्छा, जो भी बच्चे अभी अभी जुड़े हैं एक बार उनसे एक बस शुरू शुरू में सारी बातें कर रहा हूं, उसके बाद ना फिर हम जब रिदम पकड़ेंगे ना, रिदम पकड़ेंगे तो लास्ट पोएम पे <clears throat> लास्ट पोएम पे आके ही रुकेंगे, ठीक है। सो बच्चों एक बार इस सेशन सब तक पहुंचा दो, शेयर कर दो सभी class 10 के बच्चों के साथ, लाइक जिसने नहीं किया कर दो ताकि उन तक पहुंच जाए। इसके बाद आपकी मर्जी जो करते रहना, आप देख लेना फिर सारी चीजें। मैं करने जा रहा हूं शुरू। हमारी पहली पोएम है, हमारी पहली पोएम है कौन सी? हमारी पहली पोएम मालूम नहीं है, बहुत सारे बच्चों को तो पता ही नहीं होगी। टोटल दस पोएम है। पहली पोएम है हमारी डस्ट ऑफ स्नो। कौन सी है? Dust of snow. Sir, sir poem से हमें बहुत डर लगता है, इसका ना एक्सट्रैक्ट का क्वेश्चन आता है। एक्सट्रैक्ट बेस्ड जो क्वेश्चन होते हैं हमारे poems के, उसमें तो हमारे हाथ पैर फूल जाते हैं। शॉर्ट आंसर में भी आता है, लॉन्ग आंसर में भी आता है, वो कैसे करा करें बच्चों? बच्चों मेरे प्यारे बच्चों, बस जो मैं कहता रहूं ना वो सुन लेना, सुन लेना। देखो पेपर तुम्हारा अपने आप अच्छा जाएगा, तुम्हारा पेपर अच्छा जाएगा। और इस बात पे तुम्हें मेरी क्यों विश्वास करना चाहिए, तो जाओ ना डियर सर यूट्यूब चैनल जो हमारा है उसकी कम्युनिटी पे चले जाओ। वहां पे मैंने बच्चों से पूछा class 10 वाला तुम्हारा पेपर कैसा हुआ, जाके नीचे कमेंट्स पढ़ लो, उसमें ज्यादातर के कमेंट्स आपको मिलेंगे कि सर जो आपने बताया वही आया, बिल्कुल मैंने जो चैप्टर्स कहे थे वही आ गए, आ गए थे, ठीक है, मेरा दिल कह रहा था। दूसरा बच्चों का ये कहना था सर हमने आपकी बात नहीं मानी तो हम नुकसान में रहे।
मैंने जो स्ट्रेटेजी बताई थी वो नहीं मानी तो उस नुकसान में रहे, तो तुम नुकसान में मत रहना बच्चों। जो कह रहा हूं ना मान लेना, कोई कितना ही तुम्हें बहकाए भड़काए कुछ भी करता रहे, मत सुनो, मुझ पे यकीन करो, तुम्हारा फायदा होगा, ठीक है। चलो तो डस्ट ऑफ स्नो से स्टार्ट कर रहे हैं। डस्ट ऑफ स्नो किसने लिखी है, किसने लिखी है डस्ट ऑफ स्नो? कमेंट में देखो, कमेंट में आज तुम्हें साथ देना है, कमेंट में प्रैक्टिस कराऊंगा मैं आपकी, ठीक है, बिल्कुल आप लिखते चलना। कमेंट में बताना भाई इसके कौन है पोइट, कौन है डस्ट ऑफ स्नो के बच्चों, मुझे बताओ तो सही। सर डस्ट ऑफ स्नो के पोइट है रॉबर्ट फ्रॉस्ट। हाँ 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 सर, नाम तो हमने सुना सुना सा लग रहा है, नाम तो हमें ये सुना सुना सा लग रहा है, डस्ट ऑफ स्नो। हाँ बच्चों हम पढ़ने जा रहे हैं हमारी पहली पोयम। क्या आप सब तैयार हैं? एक बार मुझे थम्स अप दे दो, सारे लोग जितने मौजूद है थम्स अप दो और मुझे बताओ आर यू रेडी? भाई सिक्स थाउजेंड लाइक्स हो गए, थैंक यू। हाँ जी, रॉबर्ट फ्रॉस्ट सबने बता दिया, सबको पता है डस्ट ऑफ स्नो के जो पोएट है <clears throat> वो कौन है? रॉबर्ट फ्रॉस्ट। ये रही आपकी कविता। क्या है इस कविता में? सर सर ये ये पोएम खोल के भी दिखा दो ना, अच्छी सी खोल के दिखा दो, हमें दिख नहीं रही, हमें दिख नहीं रही सर, सर हमें दिख नहीं रही। अरे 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 कहाँ चला गया, कहाँ चला गया dust of snow? Dust of snow ढूंढेंगे हम। हाँ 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 हाँ, बस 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 आ गए सर। थोड़ा बड़ा करके दिखा दो ना आपको, आप बड़ा करके दिखाओ, ये ये हमें दिख जाएगा। हाँ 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 हाँ, ये रही डस्ट ऑफ स्नो। बच्चों पोएम को पढ़ने का तरीका हम क्या करने वाले हैं, हम ना स्टैंजा को देखेंगे, स्टैंजा को समझेंगे, और स्टैंजा को अगर हम समझ लेंगे फिर एग्जाम में हमसे कुछ भी पूछ ले फिर डर थोड़ी लगेगा। भाई लॉजिकल बात है, अगर इस स्टैंजा का मतलब हमें समझ में आ गया english के अंदर ही, कि english के कुछ वर्ड भी पता चल जाए हमें, फिर तो हमसे इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ जाए, हमें रटने की कोई जरूरत है ही नहीं। ठीक है बच्चों, आओ तो इस स्टैंजा को समझते हैं। डस्ट ऑफ स्नो किसने लिखी? रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब ने लिखी। अच्छा, इनका नाम तुम भूल नहीं सकते, क्यों नहीं भूल सकते? अगली जो पोएम है ना फायर एंड आइस, वो भी इन्होंने लिखी है। और पोएम बड़ी छोटी सी है, हाँ ये यहां से शुरू हो गया यहीं पे खत्म है, हाँ क्योंकि इन्होंने इसका सारा बदला क्लास ट्वेल्थ में ले लिया है। रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब की ट्वेल्थ क्लास में भी पोएम है जिसका नाम है रोड साइड स्टैंड, वो बहुत बड़ी पोएम है भाई। ट्वेल्थ वाले ना ऐसे माफी मांगते हैं, अरे भाई रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब क्यों लिखी तुमने। अच्छा, जिन जिन लोगों को नहीं मालूम, मेरी आवाज ऐसी नहीं है, मेरा गला बैठा हुआ है, गला बैठ गया, पढ़ा पढ़ा के गला बैठ चुका अब आके, और मुझे लग रहा है इस सेशन के एंड तक शायद और बुरी हालत होने वाली है। तुम साथ देते रहना, देखो तुम साथ देते रहना, फिर मैं चलता रहूंगा, ठीक है। तो dust of snow Robert Frost ने लिखी है, कुछ नहीं है इसके अंदर। क्लास टेंथ वालों सुनो मेरे प्यारे प्यारे मेरे ओए, ओए, मेरा बच्चा सुन, कुछ भी नहीं है इसके अंदर, कुछ भी नहीं है, एक पैराग्राफ है, नाम की पोयम है। तरीके देखा जाए एक स्टेंजा ही तो है, क्या है इसके अंदर, क्या है इसके अंदर, पढ़ के देख लेते हैं, पढ़ के देख लेते हैं। पहले इसका थीम बता दूं, थीम बता दूं किसके ऊपर है ये ना, इस चीज के ऊपर है कि हमारी लाइफ में छोटी छोटी चीजें भी हमारा मूड चेंज कर सकती हैं अगर हमें उनकी रेलेवेंस का पता चल जाए।
मतलब मान लो मेरा मूड खराब है, I had a like for example I had a bad day, मेरा बुरा दिन था, लेकिन कुछ ऐसी चीज हो गई जो बहुत ही छोटी थी, लिटिल थी, लेकिन उससे भी मेरी लाइफ में, मेरे मूड में चेंज आ सकता है। इसको दिखा रही है पोएम हमारी कौन सी, द डस्ट ऑफ स्नो। जैसे अगर मैं इसको लिखना चाहूं तो मैं, मैं डस्ट ऑफ स्नो के बारे में क्या लिख सकता हूं, डस्ट ऑफ स्नो की थीम को मैं क्या समझ सकता हूं, इसका मोटा मोटा मैं क्या लिख सकता, लिख सकता हूं कि इसकी थीम है little things, little things, little things in our life, life can, can little things, क्या, क्या, क्या समझ में आया कि जो लिटिल थिंग्स है, छोटी चीजें हमारी लाइफ में can, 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 can change our mood, है ना। ये तो कि जो छोटी चीजें हमारी लाइफ में वो हमारा मूड चेंज कर सकती हैं। Little things our life can change our mood, ये, ये इसका थीम है। इसमें और कुछ ज्यादा है नहीं, इसमें और कुछ ज्यादा है नहीं मेरे बच्चों, है ना? सही कह रहा हूं ना मेरे बच्चों? हाँ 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 सर सही कह रहे हो आप, हाँ वेरी गुड। अब इसको पढ़ के देख लेते हैं क्या है इसके अंदर। देखो हिंदी जो, जो बिल्कुल english है ना, जो english में लिखा हुआ है उसका मीनिंग निकाल के समझने की कोशिश करते हैं। बीच बीच में मैं हेल्प कर दूंगा। देखो मैं तुम्हें उठा रहा हूं, तुम्हें उठा रहा हूं मैं, हाथ पकड़ के देखो मैं तुम्हें उठा रहा हूं। मेरा एक एक बच्चा जिसको english से डर लग रहा है, पोएम के नाम से हवा खराब हो रही है, बहुत डर लग रहा है, क्या होगा, वो भी सुनो मेरी सब, मेरी बात सुनो, आराम से देखो, बहुत बेसिक बेसिक आना मेरे बच्चा, देखना खुद पढ़ेंगे हम, हमें नई टीचर की जरूरत होगी, हम खुद देख लेंगे। The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. अब यहां हेमलॉक ट्री की बात हुई है, यहां पे कुछ ऐसे वर्ड है जो शायद मेरे बच्चों को नहीं समझ में आ रहे होंगे, कुछ ऐसे वर्ड है जिन्हें समझने में मेरे बच्चों को दिक्कत आ रही होगी, तो उन वर्ड को ना, उन वर्ड को हम पहले ही देख लेते हैं। कहाँ है वो वर्ड सर, कहाँ है वो वर्ड? हाँ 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 सर, हाँ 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 दिखाओ ना सर, हमें, हमें दिखा दो, कहाँ गए? अभी रुक जाओ दिखा देता हूँ, मैंने पहले से आपके लिए लिखे हुए हैं। हाँ हाँ मैंने लिखे हुए मेरे बच्चों, ये रहे, थोड़ा बड़ा कर दो सर। हेमलॉक ट्री बच्चों एक पेड़ है, ट्री के नाम से पता चल रहा है कैसा पेड़ है, पॉइजनस, जिसको जहरीला पेड़ माना जाता है, जो जहरीला पेड़ है। क्रो तो आप जानते ही हो, क्रो का मतलब क्या होता है, क्रो का मतलब क्या होता है, क्रो एक कौवा होता है, छत पे काला कौवा बैठा काय काय करता रहता। ये दोनों वर्ड तो हमें क्लियर ही हो गए हैं ना। हाँ हाँ, फिर क्या थी हमारी पोएम, क्या थी हमारी पोएम, अरे कहाँ चली गई पोएम, अरे अरे फिर खो गई, फिर खो गई। हम्म, अरे सर हमें पोएम, अरे पोएम ढूंढवाओ ना मेरे से, कहां पर थी, अरे कहां थी ये रही, हाँ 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 हाँ। तो बच्चों यहां पे क्या है, मैं अपने हाथ में क्या किताब ले लूं? हाँ किताब ले लो सर, आपको फिर सामने देख पाओगे आराम से, हमें ऐसे दिखते रहोगे, वरना ऐसे हमें दिक्कत होगी, ठीक है। हम्म, चलो भाई, यहाँ क्या कह रहा है ये, द वे, द वे, जिस तरह से क्रो ने मेरे ऊपर क्या बर्फ या जो डस्ट होती है, क्या डस्ट मेरे ऊपर जैसे डाली, डस्ट ऑफ स्नो, वो स्नो मतलब स्नो मतलब बर्फ, ऐसे ऐसे क्रो ऐसे उड़ के गया और जो पेड़ पर बैठा हुआ था, किस पे, हेमलॉक ट्री पे बैठा हुआ था, जो पोइट था वो नीचे खड़ा हुआ था, नीचे खड़ा हुआ था ना, उससे क्या हुआ, उससे जैसे धूल गिरी ना, उससे पोइट का ध्यान ऐसे ऊपर गया और उसकी वजह से उसको क्या फील हुआ, क्या फील हुआ, the way a crow shook down on me, ऐसे शुक डाउन किया नीचे, the dust of snow from a hemlock tree, एक हेमलॉक ट्री था, जहरीला पेड़ था, और उस पे से उसने उसके ऊपर डस्ट फेंकी, यानी धूल कह सकते हो या बर्फ कह सकते हो, इन शॉर्ट वो फेंकी। फिर क्या हुआ, has given my heart a change of mood, has given my heart a change of mood, मेरा जो दिल था या मेरा जो मूड था उससे उसका क्या हो गया, चेंज हो गया, and saved some part of a day I had rued, और उससे क्या बच गया, मैं सोच रहा था आधे दिन से, तो मैं यही सोच रहा था कि आज का मेरा दिन बेकार है, मैं रो रहा था, परेशान था, लेकिन इस वजह से मेरा जो दिन था वो बन गया। किस, कितनी सी हरकत हुई कि एक क्रो था, उसने उसके ऊपर डस्ट ऑफ स्नो फेंक दी थी, इतना ही तो था ना, मोटा मोटा ये सबको समझ में आ रहा है ना, इसमें तो बहुत ज्यादा पोइट बनने की जरूरत थोड़ी, मिर्जा गालिब बनने की जरूरत थोड़ी इतना समझने के लिए, है ना, ये तो लिटरल मीनिंग था इसका। अब पोइट कहना क्या चाहता है वो देखते हैं। अब पोइट कहना क्या चाहता है वो देखते हैं, क्या कहना चाह रहा है पोइट। बच्चों जो पोइट कहना चाह रहे हैं ना रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब, वो बहुत बड़े पोइट है, पहली बात बता दूँ, रॉबर्ट फ्रॉस्ट बहुत बड़े, आपकी पूरी बुक में अगर सबसे बड़ा कोई पोइट है वो रॉबर्ट फ्रॉस्ट ही हो, मैं मानता हूँ रॉबर्ट फ्रॉस्ट ही हैं, क्योंकि वो बहुत ग्रेट एक, अ, क्या कहते हैं लिटरेचर के अंदर उनका बड़ा नाम है, बड़ा, बड़ी शोहरत है, ठीक है, उनको बहुत लोग पढ़ते हैं। आओ देखते हैं ना बच्चों, अरे अरे ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, कैसे हो गया, चलो ये आपको सबको नजर आ रहा है, स्टैंडिंग अंडर और passing through a hemlock tree, a crow dusted snow upon him. अब बच्चों, बच्चों ये लाइंस मैंने क्यों लिखी हैं आपके लिए, क्यों लिखी है मेरे प्यारे बच्चों, मेरे शेरों, मेरे शेरनियों, ताकि ये वर्ड्स, ये लाइंस आप एग्जाम में लिख के आओ। हिंदी में तो आपको समझ में आ गई ना सबको, हिंदी में तो पूरी पोएम जो डस्ट ऑफ स्नो के दो ही तो स्टैंजा थे, क्लियर हो गए ना कि भाई वो क्रो बैठा हुआ था, उसने गिरा दिया तो उसका मूड चेंज हो गया। अब पोएट ये कहना चाहता है कि, आ, छोटी-छोटी चीजें जो लाइफ में होती है उससे भी मूड बदल जाता है, हमें रोते रहना नहीं चाहिए, जो इनसिग्निफिकेंट और लिटिल थिंग्स है वो भी हमारी लाइफ में एक बड़ा रोल प्ले करते हैं हमारे खुश होने में, है ना, ये कहना चाहता है। लेकिन जो हिंदी की बात थी, english में कैसे लिखोगे, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा मेरे बालक। ये देखो, स्टैंडिंग अंडर और passing through a hemlock tree, जो जहरीला ट्री है हेमलॉक ट्री, जो कि मनहूस माना जाता है, हेमलॉक ट्री और क्रो दोनों को क्या माना जाता है, मनहूस, अपशगुन, या फिर जिसे कहते हैं नेगेटिव सिंबल होता है ये हमेशा, ठीक है, याद रखना। तो मनहूस चीजें जो नेगेटिव मानी जाती है वो चीजें वो भी क्या दे रही हैं, पॉजिटिव वाइब्स दे रही हैं, वो भी मूड अच्छा कर रही हैं। ये इसी तरह से कि एग्जाम का सोच के बच्चों के हाथ पैर कांपते हैं कि सर english का पेपर है, डर लग रहा है। लेकिन जब तुम मेरे पास आते हो, जब तुम मेरे पास आते हो, मैं भी हंसता रहता हूं, तुम भी हँसते रहते हो, और पता है, पता है हमारी प्रिपरेशन भी हो जाती है, ये इसी तरह से तो है। हाँ हाँ हाँ, फिर क्या होता है? That change his mood from sad to happy. Poet क्या हो जाता है? सैड से हैप्पी हो जाता है, है ना। हाँ हाँ, हेमलॉक ट्री को क्या माना जाता है? पॉइजनस माना जाता है। और इन दोनों ही चीजों को, क्रो को किसका सिंबल माना जाता है? डूम का, निराशा का, है ना। दोनों को क्या माना जा रहा है? अनऑस्पिशियस। क्या है? अनऑस्पिशियस। तो इस पोएम के अंदर क्या दिखाई गई है? एक आयरनी दिखाई गई है। आयरनी मतलब नेगेटिव चीजों से पॉजिटिव चीजों को दिखाया गया है कि कैसे नेगेटिव चीजें ब्रिंग करती हैं, लेके आती हैं पॉजिटिव चीजें, है ना। मूड चेंज करिए, मतलब नेगेटिव चीजें माने जाने वाली। Other half of the day gets saved, जो अदर हाफ जो था हमारा दिन का, इस वजह से क्या हो जाता है? बच जाता है। ऐसे ही हमारी लाइफ के ऊपर भी रख सकते हैं कि our life can be change if we look, uh, things around us. अगर हम अपने आसपास की जो लिटिल थिंग्स हैं उनको देखें तो उससे हमारी जो लाइफ है वो अच्छी हो सकती है। हमें बस अपने आसपास छोटी-छोटे लिटिल लिटिल जो खुशियां होती हैं उनको देखने की जरूरत है। This is all about the poem dust of snow. ये जो पो-, ये जो क्या कहते हैं, हेमलॉक ट्री है और क्रो है। एक छोटी सी बात और, हेमलॉक ट्री और क्रो दोनों का अनऑस्पिशियस मांग रखा है, लेकिन ये इस पोएम के जरिए क्या है? ये कैरियर है हैप्पीनेस का। ये वो करियर अलग होता है, ये कैरियर मतलब जो लेके ढो के ला रही हैं। किसको ला रही हैं? ये हैप्पीनेस को ला रही हैं। इसीलिए पोएम के अंदर क्या दिखाई गई है? आयरनी दिखाई गई है। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है मेरे बच्चों कि what is the irony in the poem dust of snow. क्या लिखोगे? क्या लिखोगे सर? लिख देंगे ना कि डस्ट ऑफ स्नो में क्या है कि जो हेमलॉक ट्री है and crow, hemlock tree and crow are shown as the carrier of happiness, and we know that कि जो हेमलॉक ट्री शोज या symbolizes poisonous and crow shows doom. ऐसे करके लिख देंगे। क्या कर नहीं सकते? हाँ सर कर लेंगे। क्या इसके क्वेश्चन देखो क्लियर हो गई dust of snow Robert Frost की? क्या मैं क्वेश्चन देख सकता हूं मेरे बच्चे? हाँ सर देख सकते हो क्वेश्चन, आप क्वेश्चन दे सकते हो सर। सर सर हमें सब समझ में आ रहा है। जो साथी अभी अभी जुड़े हैं उन सभी से एक बार दोबारा से कहना चाहता हूं कि अभी आज हम इस सेशन में class 10 की सारी पोएम का वन शॉट रिवीजन कर रहे हैं, जिसमें हम कुछ भी रटने वाले नहीं हैं। जो चीजें याद रखने की उन्हें यहीं पर रिवाइज करेंगे, क्वेश्चन भी एंड टू एंड करते हुए चलेंगे, कमेंट में आप आंसर करते हुए चलना, स्पेलिंग भी सही हो जाएगी बच्चों। हर बच्चा, मेरा हर बच्चा अभी के अभी कॉमेंट करना ना। देखो आज यहां कॉमेंट में आंसर लिखोगे ना, कल एग्जाम में भी ना दो दिन बाद वही चीजें लिख पाओगे, आपको कॉन्फिडेंस आएगा। इस सेशन के बाद तुम्हारा जो कॉन्फिडेंस होगा ना वो टॉप पर होगा। और मैं ना, मैं आप मेरी आदत जानते हो, मैं ना खोखले मोटिवेशन नहीं देता, मैं अपने बच्चे को तैयार करता हूं, रेडी करता हूं कि वो इस तरह की dust of snow Robert Frost के लेवल की पोएम जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब ने लिखी है, बेटा तुम वो, वो पढ़ रहे हो, तुम रॉबर्ट फ्रॉस्ट। पता है किसी से पूछना क्रो किस चीज को दिखाता है, किसी को नहीं पता होगा क्रो का मतलब क्या होता है। तुम बताओगे क्रो डूम को दिखाता है। जो हेमलॉक ट्री किस चीज का सिंबल है? पॉइजनस, ये भी अनऑस्पिशियस होता है। ये तुम्हें पता है बातें, बाकियों को नहीं पता, नहीं पता। सोचो कितने इंटेलिजेंट हो तुम मेरे बच्चों। मैं तुम्हें उठाना चाहता हूं, तुम्हारे को पैरों पे खड़ा कर रहा हूं मेरे बच्चों। आओ जरा क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी से। हाँ हाँ सर क्वेश्चन भी कराओ, हमें बड़ा अच्छा लगेगा जब आप क्वेश्चन कराओगे, हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा सर जब आप क्वेश्चन कराओगे।
हाँ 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 सर करा रहा हूँ। मैंने कुछ क्वेश्चन निकाल रखे हैं मेरे बच्चों आपके लिए। इनके ना एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन जो होंगे वो तो आसान से ही होंगे, वो तो तुम कर लोगे। मैं उसमें टाइम बहुत ज्यादा वेस्ट करने के मूड में नहीं हूँ। एक्सट्रैक्ट बेस्ड आप देख लेना, कहाँ देखोगे, क्वेश्चन बैंक दे दूंगा, उसमें उसके आंसर्स भी होंगे, तो तुम्हारा काम आसान हो जाएगा। गलती करो, यहां गलती करो, देखो एग्जाम से पहले जितनी गलती करो माफ होती है, लेकिन एग्जाम में गलती नहीं करेंगे हम, है ना। जरूरी नहीं मेरे बच्चे सुनो, मेरे, मेरे कुछ बालक ऐसे हैं जिनकी नहीं english अच्छी, तो क्या कोई गुनाह हो गया, कोई पाप कर दिया क्या? नहीं, कोई बात नहीं, नहीं अच्छी अब कर लेंगे अच्छी। तो जितनी गलती करनी है ना अभी कर लो, लेकिन कमेंट में लिखो गलती करो, गलती ही एग्जाम में याद आएगी कि तब मैंने इसका आंसर गलत दिया था और इसका सही आंसर ये था। कोई इंटेलिजेंट नहीं होता, कोई टॉपर नहीं होता, इंटेलिजेंट वही जिसने मेहनत करी, टॉपर वही जिसने मेहनत करी। ठीक है, आ जाओ मेरे बच्चों, आ रहा है मजा आ रहा है, आगे बढ़ जाए, समझ में आ रहा है सब कुछ? हाँ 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 हाँ, आयरनी समझ में आ गई। पोएटिक डिवाइस भी करा देता हूं इसके, कोई दिक्कत नहीं, मैंने लिख रखे हैं, पोएटिक डिवाइस भी कराता हूं। हाँ बच्चों जरा क्वेश्चन देखें क्या? हाँ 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 सर क्वेश्चन करा दो हमें, सर क्वेश्चन करा दो हमें। अच्छा बच्चों, एक चीज और इसके अंदर मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसमें कहीं ना कहीं नेचर की तरफ भी तो इशारा किया गया कि अगर हम नेचर के क्लोज रहेंगे, if we close to the nature, है ना, अगर हम नेचर के क्लोज जाते हैं तो हमें हैप्पीनेस मिलती है, क्योंकि जो क्रो हुआ, जो ट्री हुआ, वो क्या है, वो नेचर ही तो है, वो नेचुरल चीजें ही तो हैं। So if you want to, uh, if you want to be happy in your life, then you should go close to the nature. You should go close to the nature. क्या ये सेंटेंस बना नहीं पाएगा मेरा बच्चा? मेरे बच्चे सब सेंटेंस बनाओ, आंसर बनाओ। कैसे कैसे लिखोगे आंसर? वर्ड पकड़ो, सब्जेक्ट पकड़ो, सबसे पहले सब्जेक्ट उठाओ और बनाते जाओ। चलो बच्चों, एक क्वेश्चन है इसके अंदर, comment on the underlying message of the poem dust of snow. Dust of snow में क्या बताया, क्या सेंट्रल आइडिया, वो हमने पढ़ लिया कि जो स्मॉल एक्ट होते हैं लाइफ में वो भी बिग रोल प्ले करते हैं, या जो छोटी छोटी चीजें होती है, little things in our life can, uh, uplift our mood, can change our mood, can bring us happiness. कुछ भी सही हो सकता है इनमें से, दोनों तीनों में से। सर क्या इसका एक ही करेक्ट आंसर होगा? नहीं बच्चों, पोएम का सिर्फ एक करेक्ट आंसर नहीं होता। अगर आपने इसका आंसर सही लिखा है, रिलेटिव लिखा हुआ आंसर है, सही माना जाएगा, कोई काट नहीं सकता। एक से ज्यादा आंसर भी हो सकते हैं। एक क्वेश्चन है, इसमें नेगेटिव सिंबल कौन कौन से बता रखे हैं, जल्दी से कमेंट में मुझे बताओ आप लोग। नेगेटिव सिंबल के क्या क्या है इसके अंदर, इस पोएम के अंदर? मैं कमेंट पढ़ रहा हूं, बताओ जल्दी नेगेटिव सिंबल क्या क्या है। हाँ नेगेटिव सिंबल बताओ जल्दी क्या क्या है फौरन से। हाँ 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 जल्दी बताओ। क्रो डूम दिखा रहा है, ठीक है, और, और hemlock tree, correct answer, correct answer, बहुत बढ़िया।
हेमलॉक ट्री क्या सिंबलाइज करता है? हेमलॉक ट्री क्या सिंबलाइज करता है बताना। हेमलॉक ट्री एग्जाम में क्वेश्चन आया, बताओ मेरे बच्चों क्या कि हेमलॉक ट्री क्या सिंबलाइज करता है और हेमलॉक ट्री का ही इस्तेमाल क्यों किया है, तो क्या लिखोगे बच्चों? क्या english में नहीं लिख पाओगे? क्या नहीं लिख पाओगे कि हेमलॉक ट्री सिंबलाइजेस पॉइजनस और अनऑस्पिशियस और negative, the poet wants to say? क्या नहीं लिख पा रहा मेरा बच्चा? नहीं लिख पाएगा बाबू। देखियो ना क्या लिखोगे, the poets want to say that even negative things, negative things can bring happiness. दो नंबर का अगर क्वेश्चन आ जाए तो क्या नहीं लिख पाएगा मेरा बच्चा? हाँ लिख पाएगा, हाँ लिख पाएगा, थोड़ा थोड़ा कर रहे हैं, हाँ लिख पाएंगे। और क्वेश्चन देखो बच्चों, और क्वेश्चन देखें। हाँ हाँ सर दिखाओ ना, और क्वेश्चन दिखाओ ना। मेनली तो देखो बच्चों बार बार ना इसमें हेमलॉक ट्री और क्रो के ऊपर ही क्वेश्चन है कि क्रो और हेमलॉक ट्री क्या रिप्रेजेंट करते हैं, जॉय को कर रहे हैं या सौरो को रिप्रेजेंट कर रहे हैं? तो जॉय को ही तो कर रहे हैं, सौरो को थोड़ी कर रहे हैं, डिस्पाइट के ये नेगेटिव है। इज इट क्लियर? किसी को कोई डाउट तो नहीं है ना किसी भी तरह का इस बारे में? नहीं मेरे बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है किसी को किसी तरह का इसमें तो कोई डाउट आ नहीं रहा है। चलो क्या मैं आगे बढ़ने की कोशिश करूं? हाँ, एक इसमें क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी का ही है, what is dust of snow और what does the poet say has change his mood, how has the poet's mood change. इसमें पूरी कहानी आ जाएगी कि क्या है dust of snow. Dust of snow क्या है? डस्ट ऑफ स्नो जब पार्टिकल्स हैं स्नो के, है ना, जो कि क्रो क्या कर देता है, शुक कर देता है, शुक कर देता है, शुक कर देता है, शुक वर्ड यूज हुआ है ना, हाँ, शेक शुक शेकन, है ना। और, अ, पोएट का मूड कैसे चेंज हो जाता है, क्योंकि वो, वो पोएट का मूड चेंज हो जाता है कैसे कि जब वो उस पर गिरता है तो वो उससे उसको अच्छा फील होता है, मतलब उसका मूड अपलिफ्टमेंट का काम करता है जो शेक ऑफ स्नो होता है। अच्छा, इसमें क्या और एक वर्ड हमने बार-बार पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि जो नेच-, नेचर होता है वो हमें, हमारे लिए, हमें नेगेटिव चीजों से आप पार लाने में मदद करता है। If we are feeling negative and if we go close to the nature then we feel happy and positive. तो नेचुरल चीजें और जो नेचर होती है क्या लाती है, ब्रिंग्स। इसमें इंपॉर्टेंट वर्ड बार बार पता है क्या है बच्चों, मेरे बच्चों इसके अंदर ये जो वर्ड है ना, ये जो कैरियर वर्ड है या ब्रिंग हैप्पीनेस वर्ड है, पॉजिटिव वर्ड है, ये इंपॉर्टेंट है। क्या एग्जाम में लिख पाओगे? कॉन्फिडेंस आ रहा है? क्या मैं नेक्स्ट poem की तरफ बढ़ जाऊं मेरे बच्चा, मेरा बच्चा नेगेटिव नेक्स्ट poem की तरफ बढ़ जाऊं?
हाँ हाँ मेरा बच्चा, कोई डाउट आ रहा है तो अभी के अभी पूछो। मेरी एनिवर्सरी नहीं है, तुम लोग मुझे विश करना बंद कर दो। मेरी एनिवर्सरी नहीं है, मेरी शादी नहीं हुई तो एनिवर्सरी कैसे होगी? तुम मेरा दिल दुखाना चाहते हो कि सर आपका तो बिया ही नहीं हुआ और आपका बिया नहीं हो पा रहा है और इस वजह से आप मेरा मजाक उड़ा रहे हो। मैं सब समझ रहा हूं, मैं सब समझ रहा हूं। पोएटिक डिवाइस रह गए थे, बहुत अच्छा मेरे बच्चे ने याद दिलाया कि सर इसमें पोएटिक डिवाइस क्या होते हैं वो बता दो। सर पोएटिक डिवाइस क्या होते हैं? देखो कुछ पोएटिक डिवाइस के लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है, अमेंडा वाली वीडियो के अंदर मैंने सारे पोएटिक डिवाइस आपको समझा रखे हैं, तो मैं वो रिपीट करके टाइम तो वेस्ट नहीं करूंगा, लेकिन साथ के साथ ना बताता चलूंगा, थोड़ा थोड़ा आइडिया देता रहूंगा। तो जब तक हमारा सेशन खत्म होगा ना, हमें सारे पोएटिक डिवाइस भी क्लियर हो चुके होंगे। एलिट्रेशन एक होता है, एलिट्रेशन मतलब पता है क्या होता है? ध्यान से देखो, एलिट्रेशन जैसे ये हैज है, हा हा की आवाज आ रही है ना, हा और हा दोनों में हा हा की आवाज आ रही है ना, हैज गिवन माय हार्ट। तो जहां एक ऐसा कॉन्सोनेंट हो, क्या कहा मैंने बच्चे, ऐसा कॉन्सोनेंट हो जिसका सेम साउंड बार बार यूज हो, वो क्या होते हैं? एलिट्रेशन होते हैं। हा हा सेव्ड सम पार्ट, तो सासा, इसमें दोनों में सासा की आवाज आई, हा हा की आवाज आई, सासा की आवाज आई, प प की आवाज आई, चाचा की आवाज आई, वो सब क्या होंगे? किसी भी पोयम के, किसी भी पोयम के वो क्या कहलाएंगे? एलिट्रेशन। क्या कहलाएंगे? एलिट्रेशन। एग्जाम में पूछा जाएगा, write the poetic device of this stanza, इस स्टेंजा के पोएटिक डिवाइस बता दो, एलिट्रेशन बता दो, तो बता पाओगे? हाँ, इसमें symbolism, क्या सिंबल, कोई सिंबल यूज किए गए हैं किसी चीज को दिखाने के लिए? हाँ, क्रो, डस्ट ऑफ स्नो और हेमलॉक ट्री क्या है? सिंबल ही है। क्या है? symbolism इसके ये हो गए। राइम स्कीम बच्चों को बहुतों को नहीं पता कि क्या होती है। सर ये ए बी अब्बा अब्बा डब्बा जब्बा ये होता क्या है? अब्बा डब्बा जब्बा। राइम स्कीम पता है बच्चों क्या होती है? मैं बताता हूं मेरे बच्चे को राइम स्कीम क्या होती है। बहुत सारे बच्चों को राइम स्कीम नहीं पता होती, राइम स्कीम नहीं पता होती। राइम स्कीम बता दो सर, बता दो सर। सर कहाँ गया, सर कहाँ गया हमारा, हमारी पोएम कहाँ गई? ये रही बच्चों, जैसे पोएम है, राइम स्कीम क्या होती है? ऐसे होती है, देखो, अले अले अले, हाँ यहां पर ही आ जाते हैं हम, लो हम यहीं पर आ गए। जैसे ये, ये पोएम है, राइम स्कीम को याद करना ना, को, कोई रटने वाली चीज नहीं होती राइम स्कीम, रटने की जरूरत ही नहीं पड़ती। सुनो सुनो सारे बच्चे इधर देखो, आओ तुम्हें राइम स्कीम सिखाऊं, इधर आओ, इधर आओ, देखो देखो, गाना गाते हो ना तुम, कौन सा वाला गाना गाते हो, क्या कहते हैं, आ, कोई, कोई कौन सा गाना चल रहा है आजकल, कोई ट्रेंडिंग गाना बताओ, मैं गा के सुनाऊंगा, फिर तुम्हें राइम स्कीम सिखाऊंगा। बताओ ना कोई ट्रेंडिंग गाना बताओ ना, मैं गाना गाऊंगा ना तुम्हारे लिए, मैं गाऊंगा ना, बताओ कौन सा गाना गाऊं तुम्हारे लिए? आ, मोए मोए मोए, अबे मोए मोए आगे तो कुछ होए, मोए मोए, कोई और गाना नहीं है क्या? टोन भी बता दूंगा बच्चे, टोन भी बता दूंगा, पहले राइम स्कीम आज मैं तुम्हें सिखाई देता हूं। अरे जाओ तुम तो मोए मोए कर रहे हो, नहीं नहीं मोए मोए कर रहे हो तुम। देखो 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 बच्चे, इस राइम स्कीम कैसे सीखते हैं? जैसे कोई गाना है फॉर एग्जाम्पल, मैं गाने सुनता भी तो नहीं ना ज़्यादा, आ, कौन सा गाना चल रहा है वो, हम्म, हाँ वो वो गाना है ना, क्या कहते हैं, अम, तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की यार। तो मिल जावा खिल जावा दोनों में आवा आवा आया ना, लेकिन जो तीसरी लाइन थी वो अलग हो गई, है इतनी आरज़ू। अब आवाज किसमें निकली, ऊ, है ना। तो राइम स्कीम में जावा जावा दोनों क्या हो गए, इसको हमने माना ए, और जैसे नीचे आरज़ू हुआ ऊ के बाद है उसको माना बी, ऐसे है ना। तो जैसे ये था the way a crow shook down on me the dust of snow, crow और स्नो, क्या ये दोनों मेरे बच्चे, क्या ये दोनों सेम साउंड नहीं कर रहे? हाँ सर, साउंड तो सेम कर रहे हैं। क्रो में भी यही था और स्नो में भी यही था। मी और ट्री क्या सेम साउंड नहीं कर रहे? हाँ सर, इसको नाम रख दिया बी और इसको भी नाम क्या रख दिया बी। क्या इसकी राइम स्कीम इस स्टैंजा की ए बी ए बी हो गई? ए बी ए बी हो गई क्या है? हाँ सर, लग तो रहा है लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा है, एक बार कुछ बताओ ना हमें। लग तो रहा है कुछ, थोड़ा बहुत तो हमें क्लियर हो रहा है, थोड़ा बहुत तो क्लियर हो रहा है हमें। कहाँ गया भाई? अरे चेंज क्यों नहीं हो रहा ये? चेंज नहीं हो रहा ये, हाँ? कुछ भी चेंज नहीं हो रहा क्या? अच्छा चेंज कहाँ से होगा सर? सर आपने गलत पे क्लिक किया हुआ था, चेंज नहीं होता ऐसे, चेंज ऐसे नहीं होता सर, आपका तरीका चेंज करने का अलग था। हाँ ये सही फाइल खोली हुई हमने? नहीं, ये था, हाँ हाँ इस पे तो थे हम, हम्म, इस पे ही थे, राइम स्कीम पे थे ना हम। हाँ आ जाओ जी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हम्म। हाँ तो हम पढ़ रहे थे राइम स्कीम सीख रहे हैं ना बच्चों। तो जहां जहां लय सेम होती है, क्या बच्चों, जहां लय सेम होती है तो उस सेम वाली लय को, हाँ सेम वाली लय को हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं हम उसको एक ए या बी नाम दे देते हैं। बच्चों क्या है इसकी rhyme scheme? A B A B. क्या है इसकी rhyme scheme? A B A B है ना। और हमने क्या राइम स्कीम बनाई थी, हमने क्या राइम स्कीम बनाई थी जरा बताना। हमने भी तो यही बनाई थी ए बी ए बी, है ना। हमने भी तो ए बी ए बी बनाई थी, वो मिट गया, वरना मैं तुम्हें दिखाता मेरा पुराना सबूत। मैं, मैं मुकरा नहीं अपनी बात से, वो तो ये हट गया। तो हमने भी तो क्रो को क्या माना था, ओ की आवाज ए माना, मी ये अलग थी, स्नो क्रो स्नो सेम आवाज थी, इनको हमने ए नाम दिया, जो जो सेम आवाज थी। ऐसे ही ऐसे ही मी, मी ई की आवाज आई, ट्री ये भी ई की आवाज आई, ट्री मी सी वी गी डी नी ली, जितनी भी ई में आवाज आएंगी उनको हम एक साउंड मानेंगे। ओ ओ ओ ओ जो भी ओ में साउंड आएंगे उनको एक साउंड मान लिया हमने, ये हमने खुद ए नाम दिया। क्या हम इसका एक्स वाई जेड नाम भी दे सकते थे मैथ की तरह? हाँ दे सकते थे, लेकिन देते नहीं है, ए बी से चलता है। तो जितने भी अलग अलग साउंड होंगे उनको हम ए बी सी डी तक भी दे सकते हैं, ज्यादातर ए बी तक ही होता है, ज्यादा बहुत हो गया तो सी तक पहुंचता है, है ना। तो इसको नाम हमने कैसे दिया, ए बी ए बी। इस तरह से ये स्टैंजे की राइम है, ले, ले है। क्या, क्या जिन बच्चों को नहीं पता था कि राइम स्कीम ऐसे, ऐसे सीखी जाती है, स्टैंजा को देख के पकड़ी जाती है, क्या रटने की जरूरत नहीं होती, ये बात आपको मालूम थी क्या? ये बात मालूम थी आपको कि इस तरह से बनती है राइम स्कीम?
क्या कुछ नया पता चला? मजा आया? मजा आ गया? राइम स्कीम का डर खत्म हुआ? ऐसे ही ना मैं तुम्हारे एलिट्रेशन तो क्लियर करा दिया चलते फिरते में, ऐसे तुम्हारा राइम स्कीम भी क्लियर करा दिया बिना रटे। भाई रटने की जरूरत थोड़ी है, ये तो फील करने की जरूरत है। क्या मैं आगे बढ़ जाऊं? हाँ सर आगे बढ़ जाओ, आप बहुत बढ़िया समझा रहे हो, हमें क्लियर हो रहा है। और आप लोगों ने 12,000 बच्चे अ, अभी देख रहे हो, 12,000 ही लाइक्स भी हैं। वंडरफुल भाई, इतना प्यार देने के लिए मेरे बच्चों थैंक यू। चलो और इसके सर वो करा दो, वो क्या सर आप भी रोहित शर्मा हो रहे हो, वो वो कर रहे हो, बताओ ना क्या कराओगे आप। अब सर इसका पोएटिक डिवाइस एक दो रह गए थे, वो भी हमें करा दो प्लीज। हम्म, अच्छा राइम स्कीम कंप्लीट हो गया, नेक्स्ट पोएम पे बढ़ रहे हैं हम। हमारी नेक्स्ट पोएम है फायर एंड आइस। ये भी रॉबर्ट फ्रॉस्ट, क्यों बात कर रहे हो? अरे हाँ रॉबर्ट फ्रॉस्ट की ये भी पोएम रॉबर्ट फ्रॉस्ट की। हाँ भाई साहब रॉबर्ट फ्रॉस्ट, सोचो कितने बड़े पोइट होंगे कि तुम्हारे सिलेबस में लगातार दोनों पोएम किन की हैं? रॉबर्ट फ्रॉस्ट की हैं, और दोनों छोटी छोटी हैं। इसकी भी बस इतनी सी पोएम है, इतू सी। सर इतू सी में क्या होता है, ये तो बहुत आसान है, इसमें तो कुछ भी नहीं करना हमें। हाँ बच्चे बहुत आसान है, इसका नाम है फायर एंड आइस पोएम। ठीक है, जैसे कि इसके नाम से पता चल रहा है, फायर मतलब आग, आइस मतलब ठंडक। हाँ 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 हाँ, बहुत आसान पोएम है। देखो आज ना तुम मजे लो, कुछ भी रटवा रहा हूं मैं तुम्हें, रटवाया मैंने तुम्हें? नहीं नहीं नहीं, हमने क्रो के बारे में पढ़ा। काय काय क्रो कैसा है? नेगेटिव। आज तेरे घर में बुरा होगा, कौआ है, कौआ बैठ रहा है, नेगेटिव है। अब नहीं, ये ऐसा मानते हैं ना। ऐसे हमने हेमलॉक ट्री की बात करी, अरे उसका पेड़, उसके पेड़ के नीचे मत जाइयो, वो तो बड़ा ही नेगेटिव होता है, मनहूस माना जाता है, अनऑस्पिशियस, अनऑस्पिशियस है, अनऑस्पिशियस है। ये तो हमने पढ़ा। स्नो गिरा, शुक हो गया, स्नो शुक हुआ किसके ऊपर, किसके ऊपर? On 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 writers, on poet, है ना, पोइट है ना, लेकिन उसको ब्रिंग्स हैप्पीनेस, वो कैरियर ऑफ हैप्पीनेस बन गया, यही तो था। अब आ गए फायर एंड आइस पे। फायर एंड आइस में क्या होगा, क्या हो जाएगा? कुछ भी नहीं होगा, मजाक चल रहा है बस। आओ दोस्तों फायर एंड आइस को भी जल्दी से खत्म करते हैं। देखो मैं नहीं कुछ कराऊंगा, मैं नहीं कराने वाला, तुम खुद कर लोगे, खुद करोगे। आपके अंदर इतनी इतनी ताकत है, इतना टैलेंट है तुम्हारे अंदर भरा हुआ, बस तुम्हें एक सही सिखाने वाले की जरूरत है। मेरी बात मान लो, अगर तुम्हें कोई सही सिखाने वाला मिल जाए ना जिंदगी में, तुमसे अच्छा कोई परफॉर्म नहीं कर सकता। मैं जानता हूं तुम्हारे दिल की बात यही है, तुम्हें आज तक सही सिखाने वाला नहीं मिला, अब मिला तो तुम खुश हो गए। आ जाओ आ जाओ, फायर एंड आइस पढ़ेंगे। आओ फायर एंड आइस, जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, आग और बर्फ। अब हम इसका स्टैंजा पढ़ लें, स्टैंजा से समझते हैं कि क्या है इसमें। मान लो एग्जाम में ये स्टैंजा रखा हुआ है, मुझे कुछ याद ना रहे, मुझे कुछ याद ना रहे, लेकिन इस स्टैंजा को पढ़ के, इसकी दो तीन लाइन पढ़ के क्या मैं समझ पाऊंगा? हाँ, अगर ऐसा हो गया ना सर, फिर तो कुछ रटना ही नहीं है, फिर तो मैं सब कुछ याद कर लूंगा। आ जाओ, क्या इस पोएम में? रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब की पोएम है, ये तो हमने देख ही लिया। Some say the world will end in fire, कुछ कहते हैं कि वर्ल्ड, अ, फायर से खत्म हो जाएगा, आग से खत्म हो जाएगा। सम से इन आइस, कुछ कहते हैं कि बर्फ से खत्म होगा। From what I have tasted of desire I hold with those who favour fire. जितना मुझे मैंने मह-, महसूस किया है, मेरा अंदाजा है, मुझे फील हुआ है, तो मुझे लगता है कि ये ना, अ, आइस से खत्म होगा, फायर से खत्म होगा। But if it had to perish, मैं उनके साथ खड़ा हूं। मतलब पोइट क्या कहना चाह रहा है, I hold with those who fire, ठीक है। हाँ, अभी मैं पढ़ा नहीं रहा तुम्हें, अभी तो मैं ऐसे मोटा मोटा ऊपर से मैं आइडिया दे रहा हूं कि क्या है ये पोएम, पढ़ के सुना रहा हूं, मैं पढ़ा थोड़ी रहा हूं। कुछ बोला मैंने, कुछ बोला, मैं तो आपके लिए नरेट कर रहा हूं बस। हाँ, और हिंदी मीनिंग निकाल के देख रहा हूं इसका। आ जाओ। But if it had to perish, perish का मतलब तबाह होना, पर पेरिश मतलब तबाह होना, बर्बाद होना, खत्म होना किसी चीज का। But if it had to perish twice, अगर दो बार इसको पेरिश होना पड़े, I think I know enough of hate, uh, uh, to say that for destruction ice is also great and would suffice. लेकिन अगर दो बार खत्म होना पड़े तो आइस भी कम नहीं है, अगर बर्फ से भी खत्म होने का मौका मिले तो बर्फ भी इसका सत्यानाश कर देगी इस दुनिया का, है ना, और इतनी काफी होगी कि बर्फ से भी खत्म हो जाएगा। तो मतलब, अ, जो पोइट है वो कह रहा है कि बर्फ से भी खत्म हो सकता है, आग से भी खत्म होता है। ये बर्फ और आग है क्या? अब सुनो, ये पोएम यही खत्म हो गई, ये पोएम यही खत्म हो गई। ये बर्फ और आइस क्या है मैं बताऊं मेरे बच्चों, ये बर्फ और आइस क्या है? ये जो फायर है ना, ये फायर वो फायर नहीं है, ये सिर्फ वो वाली फायर नहीं है, आग, ये वो नहीं है। ये एंगर को दिखा रही है, किसको? गुस्से को दिखा रही है। ये पैशन को दिखा रही है, जुनून को दिखा रही है। किसका जुनून? लोगों का, कंट्रीज का, इंसानों का। ये किसको दिखा रही है? डिजायर्स को दिखा रही है। किसको? डिजायर्स को। ये किसको दिखा रही है? जुल्म को दिखा रही है। किसको? ब्रुटैलिटी को। दिमाग में लाओ ना, कितने बम फेंके रशिया ने यूक्रेन पे, यूक्रेन ने रशिया पे, कितने बम फिलिस्तीन ने अफगानिस्तान पे, आ, आ, किस पे, आ, आ, फिलिस्तीन ने प-, प-, किस पे फेंके भाई? इजराइल पे। और इजराइल ने फिलिस्तीन पे, दोनों ने आपस में बम मारे ना एक दूसरे के। मरा कौन? ह्यूमैनिटी। ह्यूमैनिटी लोग मरे ना, तो क्या वो फायर नहीं थी? वो फायर तो थी, लेकिन उस फायर में क्या थे? डिजायर था, चाह थी, इच्छा थी एक दूसरे पे कब्जा करने की, ब्रुटैलिटी थी। ब्रुटैलिटी मतलब ब्रूटल होना, बहुत ज्यादा निर्दयी, जालिम, जुल्म था उसके अंदर, पैशन था, जुनून था कि आज छोड़ेंगे नहीं हम तुम्हें, बम मारो इस पे, छोड़ेंगे नहीं, ए, मारो तेरे, ऐसे ऐसे करके क्या तबाह हो जाती है पूरी दुनिया। एटम बॉम्ब हिरोशिमा पे जब और नागासाकी की, नागासाकी पे अमेरिका ने फेंका, तो क्यों फेंका था? ऐसे ही मजा आ रहा था, पटाखे मारने थे उन्हें, मजे ले रहे थे क्या वो? ना, मजे वजे नहीं थे, पैशन था कि हम जीतेंगे, डिजायर था, एंगर था, है ना। ऐसे ये जो आइस है ना मेरे बच्चों, ये आइस नहीं है, ये वो वाली बर्फ नहीं है, ये वो वाली बर्फ नहीं है।
ये एक वो वाली बर्फ तो आप समझ सकते हो कि जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो डाउन हो रहा है, अब सर्दी ज्यादा पड़ती है, बर्फ जम जाती है और सब पूरी दुनिया बर्फ से ढक जाएगी, सब मर जाएंगे, ये तो है ही। लेकिन यहाँ आइस का मतलब क्या है? यहाँ आइस का मतलब है हेट्रेड से। किससे? हेट्रेड से, या फिर जो शांत, जो जेलेसी होती है, जो मन में ग्रजेस होते हैं, जेलेसी जलन है, नफरत है जो दिल में, जिसे कोल्ड वॉर बोलते हैं ना, कि आ, मेरी और मेरे दोस्त की क्या चल रही है, कोल्ड वॉर चल रही है, मुंह पे तो नहीं लड़ रहे कि तमाचा तो नहीं मार रहे, लेकिन दिल में नफरत लिए बैठे हैं। बहुत रिश्तेदार फ्रेंड सब लोग नफरत लिए बैठे रहते हैं ना, उसी को दिखा रही है आइस, किसको? हेट्रेड को, जेलेसी को। क्या मेरे सभी बच्चों को ये बात क्लियर हो पाई कि फायर एंड आइस का असल मतलब क्या है? वैसे तो इसका मतलब फायर एंड आइस है ही। अच्छा सर एग्जाम में कैसे लिखेंगे वो तो, वो तो बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं एग्जाम के पॉइंट और एग्जाम के कीवर्ड तो अभी देख लेंगे। पोएम का मतलब समझ में आ गया ना कि दुनिया दोनों तरह से तबाह हो सकती है, नफरत से भी तबाह कर लो आसानी से, जेलेसी से भी तबाह कर लो, ये भी काफी है, ऐसे भी तबाह हो जाएगी। और दूसरा एंगर और पैशन और डिजायर ब्रूटैलिटी, वो वाली आग से भी तबाह हो जाएगी। ये दुनिया तबाह होने लायक है। यहां पे पोइट ये सारी बातें क्यों कर रहा है? यानी पोइट कह रहा है संभल जाओ, जितनी तुम नफरतें फैला रहे हो ना, ये जो दिल में बुग़्ज़ लेके घूम रहे हो ना तुम अपने दोस्त के लिए, ये जो मन में दुश्मनी है ना तुम्हारा तुम्हारे रिश्तेदार के लिए, अपने भाई के लिए, अपनी बहन के लिए, ये तबाह कर देगा तुम्हारी दुनिया। ये कहना चाह रहे पोएट। क्या क्लियर हो पाए? देख रहे हो पोएट की बातें कितनी मजे की होती है, देखो कहां कहां लेके जा रहा है यार, बात कर रहा है आग की, बात कर रहा है बर्फ की, और दिल में छुपी नफरत निकल के आ रही है। वाह भाई रॉबर्ट फ्रॉस्ट, वाह, तुमने तो हमारा दिल ही जीत लिया। रॉबर्ट फ्रॉस्ट जिंदाबाद। अगला, अगला नेता हमारा कैसा हो? रॉबर्ट फ्रॉस्ट जैसा हो भाई, बस ठीक है भाई। हम्म, चलो जी आगे बढ़ जाए क्या? आ, सर आगे बढ़ जाओ, आगे बढ़ जाओ सर, इसकी एक्सप्लेनेशन कराओ। इतना सबको क्लियर है ना? आइस का मतलब, आइस का मतलब हेट्रेड, आइस का मतलब पोएम में हेट्रेड, और फायर का मतलब पैशन, डिजायर, एंगर, है ना। आओ सर, सर जल्दी से काम कराओ, अब हमें, हमें, हमें इसका, हमें इसकी एक्सप्लेनेशन करा दो ताकि हम एग्जाम में लिख के आए। सर क्या हम एग्जाम में हिंदी में लिखेंगे? नहीं, english का पेपर है, english में लिखेंगे। english में क्या लिखेंगे सर? हमें कुछ वर्ड्स तो दे दो, हमें कुछ वर्ड्स तो दे दो सर। राइम स्कीम क्या हमें समझ में आ गई सर? क्या अब हम राइम स्कीम खुद बना सकते हैं? हाँ मेरा बच्चा, मैंने तुम्हें अपने पैरों पर खड़ा कर दिया, तुम अब तुम्हारे पैरों पर खड़े हो चुके हो। खड़े होके देखो, लिटरली खड़े मत हो जाना, पोएम पढ़ रहे हैं, खड़े होके देखो अपने पैरों पे, तुम्हें यकीन होगा कि हाँ मुझे पोएम समझ में आ रही है, अब मुझे राइम स्कीम पता है, अब मुझे एलिट्रेशन पता है, अभी मैं सिमिले और मेटाफर भी और symbolism भी आपको समझा दूंगा। आओ मेरे बच्चों, आओ मेरे बच्चों, फायर एंड आइस को देखते हैं। ये रही fire. The world will end in what poet wants to convey. Convey क्या करना चाहता है, क्या मैसेज देना चाहता है, कन्वे करना चाहता है पोएट कि जो वर्ल्ड है वो टू पॉसिबल वेज में खत्म होगा। The world will end, the world will end in two possible ways. The two possible ways क्या है?
एक तो इंक्रीजिंग ग्लोबल वार्मिंग, एक तो लिटरल मीनिंग है। आपको एक बात बता दूं, कोई भी जो पोयम होती है उसके दो मीनिंग होते हैं। कोई भी पोयम होती है उसके क्या होते हैं, दो मीनिंग होते हैं। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, फायर एंड आइस पढ़ रहे हैं ना, हाँ फायर एंड आइस। जो भी पोयम होती है बच्चों उसके ना दो मीनिंग होते हैं, दो मीनिंग होते हैं। एक तो होता है उसका लिटरल मीनिंग। लिटरल मीनिंग समझते हो आप में से बहुत सारे बच्चे ना english ऑनर्स, ऑनर्स करेंगे आगे चल के और english का बहुत ज़्यादा ज्ञान हासिल करेंगे, तो आपको तब इसकी समझ आएगी। तो मैं अभी से बता के चल रहा हूँ। लिटरल मीनिंग मतलब जैसा वर्ड है बिल्कुल उसका हिंदी मीनिंग निकाल लिया, वर्ड का मीनिंग निकाल लिया और उसका उसी तरह से मतलब निकाल लिया। जैसे फायर का मतलब आग, तो यहाँ पे आग की बात हो रही है। लेकिन एक इसका होता है मेटाफोरिकल मीनिंग, एक तरह से सिंबलाइज करने के लिए या रिप्रेजेंट क्या कर रहा है वो वर्ड। कि वर्ड तो वही होगा, वर्ड तो वही होगा, मान लो फायर ही है तो फायर ही है, लेकिन उसका जो सेंस होगा डिफरेंट होगा, वो किसी और के बारे में बात हो रही होगी, वो रिप्रेजेंट कुछ और कर रहा होगा। जैसे कि फायर जो लिटरल मीनिंग है पोएम में का हिसाब से देखा जाए तो उसका लिटरल मीनिंग तो आग है, ग्लोबल वार्मिंग की तरफ बात कर रहा है, आइस की तरफ बात कर रहा है, लेकिन वो वहां पे फायर और आइस से किस चीज के बारे में भी कह रहा है, लोगों की नफरत, उनके मन की जो गुस्सा है, जो, जो आपस में जलन है, हसद है, ईर्ष्या है, वो उसकी भी बात कर रहा है। तो एक पोयम के हमेशा याद रखना बच्चों, जब भी पोयम पढ़ रहे हो उसके दो मीनिंग होते हैं, एक मेटाफोरिकल मीनिंग और एक तुम्हारा लिटरल मीनिंग। अब बहुत सारे टीचर भी ऐसे होते हैं, मेरे, मेरे प्यारे प्यारे टीचर भी ऐसे होते हैं जो इस बात को या तो बच्चों तक कन्वे नहीं कर पाते या उन्हें खुद नहीं मालूम होता, बच्चे को सिर्फ वर्ड टू वर्ड सिखा देते हैं, जो कि तरीका गलत होता है मेरे बच्चे। ठीक है, मैं आपको गहराई की बात बता रहा हूं, क्या मैं आप तक पहुंच पा रहा हूं, क्या मेरी बात आप समझ पा रहे हो, समझ पा रहे हो? तो यहां पे फायर के एक मीनिंग तो क्या है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से प-, जो हमारी, अ, जो हमारी पृथ्वी है या अर्थ है वो खत्म होगी। और दूसरा मतलब क्या है, एंगर, क्रुएल्टी और ब्रूटैलिटी को दिखाता है। और क्या है, और क्या है, और huge drop in the temperature, जो टेम्परेचर में क्या poet wants to say that the world will end with ice by because the temperature is decreasing. Temperature क्या हो रहा है, टेम्परेचर बहुत ज्यादा लो हो रहा है, उसकी वजह से मरेगा। और मीनिंग वैसे क्या है, हेट्रेड है, जेलेसी है और इनडिफरेंसेस है, आपस में बहुत ज्यादा डिफरेंसेस है, ग्रजेस है लोगों को। इज इट क्लियर और नॉट? क्या मेरे बच्चों को सब समझ में आ गया, सब समझ में आ गया? क्या इसमें कोई त-, किसी भी तरह का डाउट तो नहीं रहा? हाँ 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 हाँ। अब आ जाओ, अब आ जाओ, इसकी एक्सप्लेनेशन थोड़ी सी और देखते हैं। पोइट फेवर क्या करता है, डिस्ट्रक्शन बाय फायर। वो कहता है फायर से जल्दी मरेंगे, फायर से जल्दी तबाही होगी। If earth was to end twice, ice would be as good as fire. और अगर अर्थ को दो बार, अ, तबाह करना हो तो आइस भी कम नहीं है। मतलब ये वही वाली बात होगी, तुम और तुम्हारे छोटा भाई लड़ रहे थे तो मम्मी ने कहा भाई तू तो कम है नहीं, लेकिन तू तो है ही, ये भी कम नहीं है, तेरा छोटा भाई भी बड़े मियां तो बड़े मियां, छोटे मियां सुभान अल्लाह, वो वाली बात है।
If we don't control emotions, we will be on the verge of self-destruction. बच्चों ये लाइन, ये लाइन एग्जाम में लिख के आओगे तुम, लिख के आओगे ना मेरे बच्चे एग्जाम में ये वर्ड लिखना क्या कि इफ वी, अगर हम डोंट कंट्रोल आवर इमोशंस, ये इमोशंस ही तो है, hatred, passion, anger, brutality, these all are our emotions, ये हमारे इमोशंस ही है ना। अगर हम इनको कंट्रोल नहीं करते, we will be on the verge of destruction, we will be on the verge of self destruction. In fact हम अपने खुद की तबाही के जिम्मेदार होंगे। वर्ज मतलब होता है किनारा, किनारा बेटा हम अपने किनारे पे होंगे तबाही के, जो हमने खुद तबाही की होगी। क्या ये बच्चे मेरी लाइन नहीं लिख के आएगा? क्या ये लाइन नहीं लिख के आओगे? बिल्कुल लिख के आएंगे सर। सर जल्दी से इसके कुछ क्वेश्चन करा दो, अब हम सब कुछ कर लेंगे। क्या था इस poem में, जरा दिमाग में घुमाओ ना मेरे बच्चे। फायर एंड आइस, फायर का मतलब क्या समझ में आ रहा है? क्या समझ में आ रहा है? हाँ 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 हाँ, फायर का मतलब एंगर होता है, ब्रुटैलिटी होती है। हाँ सर समझ में आ रहा है, पैशन होता है, डिजायर होता है। और ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? तो हम लिखेंगे ना एग्जाम में, fire represents, uh, fire, uh, represents anger, brutality, और आइज रिप्रेजेंट्स हेट्रेड। हाँ हाँ मेरे बच्चों, अरे, uh, फायर एंड आइस ये रहा, हाँ क्वेश्चन है। हाँ राइम स्कीम, अच्छा इसके पोएटिक डिवाइस, अरे एक साथ दिखा दूंगा। राइम स्कीम अब तुम बनाओगे, इसकी राइम स्कीम जरा बना के दिखाना कमेंट में। मेरे सब बच्चे इसकी राइम स्कीम बना के दिखाओ ना, मुझे पूरी उम्मीद है तुम इस चैप्टर, इस poem की फायर एंड आइस की राइम स्कीम सही बना सकते हो। थोड़ा हिंट दे दूं एक बार, एक बार और हिंट दे दूं कैसे बनेगी। सेम जो लय निकल रही है ना मुंह से, आ आ आ आ आ, ऐसे अगर लय निकल रही है उसको मान लो ए, और जो दूसरी लय निकल रही हो मान लो बा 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 बा, उसको मान लो बी, या फिर च च च च च, उसको मान लो बी, आपके ऊपर है, है ना। अगर इससे ज्यादा ले, ले है इस poem में तो उसको सी मान लेंगे, और ऐसे ए बी सी जैसे भी लाइन बाय लाइन वो राइम स्कीम है वो तुम मुझे बता दो। बताओ ना, दिखाओ ना अपने जलवे मेरे बच्चों, दिखाओ दिखाओ मेरे चीतो, दिखाओ, तुम्हारे अंदर पूरा दम है मेरे सभी बच्चों। थैंक यू सो मच भाई। 15,000 लाइक्स बच्चों ने कर दिए, यानी उन्हें मेरी मेहनत अच्छी लग रही है, वो यहां आके खुश है। भाई तुम्हें ना देखो, एक गाना था मुझे बड़ा दिल को लगता है, वो गाना भी इस फिल्म का आया था कि कुछ होने नहीं दूंगा, वो है ना वो गाना, हाँ, मैं जब तक जिंदा तुझे कुछ होने नहीं दूंगा। ऐसा ही मेरा है बच्चों, अगर मैं जब तक जिंदा हूं मैं तुम्हें नहीं कुछ होने दूंगा। तुम टेंशन मत लो एग्जाम की, तुम्हारा पेपर बहुत अच्छा जाएगा। बस मेरा कहाँ मान लो, मेरा कहाँ मान ले मेरे बच्चे। हाँ क्वेश्चन है बच्चों, देखो इसके एमसीक्यूज आप लोग खुद कर लेना, मेरे को वक्त मिलेगा मैं करा दूं, क्योंकि एमसीक्यू अब आपको आसान लगेंगे, आसान लगेंगे।
अच्छा बच्चों अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए, अच्छा मैं राइम स्कीम चेक कर रहा हूं तुम लोगों की, ज्यादातर ने क्या लिखी है rhyme scheme? A B A B A, A B A B A, A B A B A, A B A B A. मैं क्या देख लूं, क्या पहले ही देख लूं या बनाऊं तुम्हारे साथ ही? लाओ तुम्हारे साथ ही बना लेता हूं, आओ तुम्हारे साथ ही पहले इसकी राइम स्कीम ही पकड़ लेता हूं। कहाँ चला जाता है बउआ, बार बार भाग जाता है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हाँ भाई, फायर पहला है, फायर, आयर, आयर की आवाज आई है ना, ये इसको तो पहले को ए मानना ही पड़ेगा, इसको ए मानना ही पड़ेगा। Fire, ire, desire, ire, fire, ire, ये आई आइस, ये क्या हुई आइस, इसको बी माना, ट्वाइस इसको बी माना, hate at C, ice, ice फिर से बी माना है। आ, और आगे बढ़ जाऊं, और आगे बढ़ जाऊं। अच्छा ऑल्सो ग्रेट ये अलग हो गया, इसको डी मान लो, सफाइस ये बी बन गया। इसकी मेनली ये बन रही है, चाहे तो डी को हटा सकते हो, लेकिन ये होना तो चाहिए। आओ देख लेते हैं, आओ देख लेते हैं, A B A A B C B ऐसे बनेगी, ऐसे बनेगी। आओ जरा देख लेते हैं क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। आओ देख लेते हैं मेरे बच्चे, आ जाओ। हम तो बिल्कुल सीख रहे हैं, हमें कुछ रटने की जरूरत नहीं है सर। हम क्यों रटेंगे, हमारे डियर सर हमें कभी नहीं रटवाते, वो हमेशा हमें हमारे पैरों पे खड़ा होना सिखाते हैं। राइम स्कीम है इसकी ए बी ए बी ए, और हमने क्या लिखी थी बच्चों, मेरे तो याद ही नहीं रही। ए बी ए बी ए जितनी कितनी लाइन की, एक दो तीन चार पांच लाइन की तो यही बनी। क्या हमारी भी यही थी? हाँ ए बी ए बी यही बच्चे लिख रहे हैं। हाँ ये इसकी राइम स्कीम हो जाएगी मेरे बच्चों। थैंक यू सो मच। हाँ चलो तो सीख गए ना हम लोग। हाँ सर हम सीख गए, कोई दिक्कत नहीं। सर अब कुछ क्वेश्चन के आंसर आप मुझे बताओ और ये वाली हमारी पोएम भी खत्म हो जाएगी। हाँ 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 सर क्वेश्चन पूछो ना आप हमसे। क्वेश्चन एग्जाम में आया था, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन लिखा आ जाए क्या पॉइंट लिखोगे, मुझे पॉइंट चाहिए, यहीं पर कमेंट करके लिख के बताओ। english में वो पॉइंट लिखो, एक वर्ड मत लिखना, दो तीन वर्ड के पॉइंट लिखो। क्या? To say that for destruction ice is also great for the poet. अब तोड़ तोड़ के पढ़ा करो, तोड़ तोड़ के समझा करो, दो दो वर्ड, दो दो वर्ड समझा करो और उसका मीनिंग निकालो क्या पूछ रहा है कि भाई, अ, डिस्ट्रक्शन के लिए आइस भी ग्रेट है पोइट के लिए। I what does ice stand for, यहां आइस किस चीज के लिए स्टैंड कर रही है। How is it sufficient to bring destruction, और ये डिस्ट्रक्शन के लिए कितनी सफिशिएंट है।
क्या चीज रॉन्ग है बच्चों, तुम्हें क्या रॉन्ग लगा? नहीं, जो मैंने आपको बताई थी, मैंने जो आपको बताई थी उसकी तो राइम स्कीम यही रहेगी ना। फायर एंड आइस की जो मैंने आपको करके दिखाया था वही आंसर रहेगा, वो वहां से हट गया होगा तो वो देख लेना, ठीक है। हम्म। अब तो सिंपल है, इसमें इतना कंफ्यूज क्यों हो रहे हो? राइम स्कीम बड़ी सिंपल होती है, इसमें क्या ही है, कुछ भी नहीं, ठीक है। अरे अब राइम स्कीम से आगे भी आ जाओ, ये राइम स्कीम ही देखते रहोगे। हाँ जल्दी बताओ, आइस डिस्ट्रक्शन के लिए काफी होगी, उसके लिए आइस को कैसे डिस्ट्रक्शन के लिए काफी होगी, क्या आंसर लिख के आओगे बताओ जल्दी से। हाँ, आइस किसको दिखा रही है? हेट्रेड, जेलिसी और इंडिफरेंस को दिखा रही है। Very good, very good, very good. अच्छा एक क्वेश्चन है, मान लो 6 नंबर में क्वेश्चन है ये कि the world is a dangerous place to live but because, but because of the people who are evil, not because, uh, of the people who are evil, but because of the people who don't do anything about it. Albert Einstein ने ऐसा कहा है। कमेंट करो इस रेफरेंस की, इस रेफरेंस में, इस थीम के रेफरेंस से कर पाओगे पूरी एक्सप्लेनेशन? चलो अच्छा एक क्वेश्चन है जो मैं आपके लिए करना चाहता हूं। मुझे एक बात बताओ, क्या इस क्वेश्चन को करने में हमें बहुत ज्यादा दिक्कत आएगी? क्या मेरे बच्चों को एक क्वेश्चन करने में बहुत ज्यादा दिक्कत आएगी? क्वेश्चन है कि इमेजिन अ कॉन्वर्सेशन, एक कॉन्वर्सेशन है लेंचो, जो लेटर टू गॉड वाला लेंचो है ना, और जो पोइट है फायर एंड आइस के रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब, इनके बीच में। What would the poet advise Lencho regarding the end of the world? Write an imaginary conversation between the two in 100 to 120 words. एक कॉन्वर्सेशन लिखनी है मेरे बच्चों, Competency-based Questions है कि कॉन्वर्सेशन लिखनी किसके बीच में? लेंचो और किसके? पोइट के। पोइट कौन? Robert Frost. क्या, क्या आप वो कॉन्वर्सेशन लिख पाओगे एंड ऑफ द वर्ल्ड के बारे में? तो यार लेंचो क्या कह रहा था, याद है फर्स्ट फ्लाइट? फर्स्ट फ्लाइट में लेंचो क्या कहता था? The world is a big rat trap and the luxurious things are a bait.
Is it clear है ना? वो यही बात है तो कहेगा ना लेंचो, और पोइट क्या कहेगा? The world will end with fire and ice, है ना, कि जो वर्ल्ड है वो कैसे एंड होगा? फायर और आइस से एंड होगा। है मेरे बच्चों, ऐसा ही होगा ना? हाँ, तो क्या क्वेश्चन कर नहीं पाएंगे? क्या हम कॉन्वर्सेशन लिख नहीं पाएंगे? हाँ, क्या सर इसमें कुछ भी लिख सकते हैं इससे रिलेटेड? हाँ, बस कॉन्वर्सेशन लिखना कि पोइट क्या कह रहा है और उस पर लेंचो क्या जवाब दे रहा है। वो रेड ट्रैप की बातें करेगा कि वर्ल्ड बिग रेड ट्रैप है, बेट्स की बातें करेगा, और जो हमारा पोइट है वो किसकी बातें करेगा? वो आइस और फायर की बात करेगा, हेट्रेड की बातें करेगा, जेलेसी करेगा। वो कहेगा I think no not with, या I agree with you Lencho, ऐसे करके बात। हाँ हाँ, ऐसे ही लिखना, I agree with you Lencho, this world is a big rat trap, but I think hatred is also very dangerous. और फिर वो कहेगा yes you are right my friend, ऐसे करके बातें। हाँ, क्या ये करने के हमें फिर ऐसे तीन चार पॉइंट हम लिखेंगे, पांच नंबर या छह नंबर मिल जाएंगे? हाँ मिल जाएंगे मेरे बच्चों, मिल जाएंगे। सर आगे बढ़ जाओ, हमारी नेक्स्ट पोयम की तरफ बढ़ जाओ सर। नेक्स्ट पोयम है हमारी, नेक्स्ट पोयम है हमारी, आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट पोयम है हमारी, कौन सी है हमारी next poem? A tiger in the zoo, a tiger in the zoo. आओ बच्चों टाइगर इन द जू की तरफ बढ़ते हैं जल्दी से। हाँ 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 बच्चों आ जाओ, टाइगर इन द जू पे आ गए हम लोग। एक बार फिर से जो लोग अभी अभी जुड़े ने बता दूं, हम लोग आज पोएम का वन शॉट रिवीजन कर रहे हैं। जिसको भी, जिसको भी नहीं ये मालूम है बात कि हम लोग यहाँ रिवीजन कर रहे हैं, वो जल्दी से इस लाइव सेशन को उन बच्चों तक भी पहुंचा दे। चलो tiger in the zoo poem पे आ चुके हैं बच्चों। बहुत आसान सी पोएम है। मैं क्या थोड़ा सा पानी पी सकता हूं अगर आपकी इजाजत हो तो? थोड़ा सा पानी पीते हैं और फिर शुरू करते हैं। कोई डाउट आ रहा है तो पूछ लो, कोई डाउट आ रहा है तो पूछ लो। पोएटिक डिवाइस इसके कराए नहीं थे क्या मैंने, फायर एंड आइस के? ग्रामर का लाइव सेशन कल है। चलो, फेक हेयर, मेरे नकली बाल नहीं हैं। तुम लोगों से मैंने कितनी बार बताया कि मेरे बाल नकली नहीं हैं। टोन ऑफ द पोएट आज एक साथ करा दूंगा, चिंता ना करो, लास्ट में एक साथ बता दूंगा टोन कैसे करनी है। हम्म, आओ मैं बढ़ रहा हूं टाइगर इन द जू की तरफ। मेरे बच्चों टाइगर इन द जू इस पोएम की तरफ बढ़ रहा हूं। जैसे कि इसके नाम से पता चल रहा है, क्या शुरू करें टाइगर इन द जू? किसने लिखी है? लेस्ली नॉरिस। लेस्ली नॉरिस ने लिखी है। इतना सबको क्लियर है? इतना सबको क्लियर है मेरे बच्चों? टाइगर इन द जू हमारी तीसरी पोएम मेरे बच्चों, टाइगर इन द जू पे हम आ गए। क्या कुछ भी रटवा रहा हूं मैं आपको? नहीं सर, आप कुछ भी रटवा नहीं रहे, बल्कि आप तो हमें स्टैंजा वाइज पढ़ना और समझना सिखा रहे हैं। हाँ जी सर, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, टाइगर इन द जू देखते हैं जल्दी से।
आ जाओ।
कल की टाइमिंग बता दो।
कल की टाइमिंग शाम पांच बजे की रखेंगे, थोड़ा सा मतलब आज मैं ज्यादा लेट हो गया था, वरना अरे लेट मैं बता तो रहा हूं, मेरा गला ही नहीं काम कर रहा, आप समझ सकते हो लेट होने की क्या वजह हो सकती है। सो, uh, मैं I try to be fit, मैं कोशिश करता हूं खुद को फिट रखने की ताकि आपका एग्जाम अच्छे से करा पाऊं, ठीक है। तो टाइगर इन द जू मेरे बच्चे शुरू कर रहे हैं। लेस्ली नॉरिस कौन है इसके पोइट, और इसके नाम से आपको क्या समझ में आ रहा है? टाइगर इन द जू के नाम से, टाइगर इन द जू के नाम से आपको क्या समझ में आ रहा है मेरे बच्चों, जरा बताना। हाँ, एक टाइगर जू के अंदर है, यानी इसमें किसकी बात हो रही होगी मेरे बच्चों? इसमें किसकी बात हो रही होगी? इसमें एक टाइगर की बात हो रही होगी, इसमें एक टाइगर की बात हो रही होगी, <clears throat> इसमें एक <clears throat> हम्म आ जाओ। इसके पोएटिक, अरे भाई पोएटिक डिवाइस करा दूं फायर एंड आइस के। तुम लोग, तुम लोग मेरे नहीं मानोगे नहीं ना, तुम लोग, तुम लोग, तुम ना, तुम, तुम, तुम अच्छे बालक नहीं हो, तुम ना मेरे से लड़ते हो। हाँ, तुम, तुम मेरे से लड़ते हो, तुम मेरे से लड़ते हो। कहाँ है भाई पोएम फायर एंड आइस के? अरे इसकी राइम स्कीम जो मैंने कराई थी ना वो फाइनल है। आई थिंक इसमें एक ही, एक आधे की तो दिक्कत है शायद। हाँ, फायर एंड आइस की तो राइम स्कीम लिखी हुई है जो हमने अभी करके देखी थी, दोबारा बता दूं। लाओ मैं तुम्हें फायर एंड, बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो रहे थे, फायर एंड आइस की राइम स्कीम बता देता हूं ना। देखो फायर ए, देखो मैं जो बता रहा हूं वो करेक्ट है, वो मैं यहां लिख दूं क्या? मैं इसकी राइम स्कीम दोबारा लिख दूं क्या? यहाँ पे कुछ मिस्टेक बाय मिस्टेक कुछ लिखा गया होगा, वरना इसकी rhyme scheme fire and ice की राइम स्कीम बता देता हूं। फायर एंड आइस की राइम स्कीम बता देता हूं मैं तुम्हें, चिंता क्यों कर रहे हो, तुम्हें, तुम्हें कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। देखो फायर आया, ए आया, ठीक है, उसके बाद आइस आया, बी आया, फिर डिजायर आया, ए आया, फिर फायर आया, ए आया, ट्वाइस आया, बी आया, फिर हेट आया, सी आया, आइस आया, ए आया, और लास्ट में अगर ग्रेट को छोड़ देते सफाइस आया, सफाइस, सफाइस, सफाइस क्या है फिर बी है ना, हाँ सफाइस बी है, मतलब इतना, इतना लंबा भी नहीं लिखना होता, पूरा पूरा थोड़ी होता है। ये होगी इसके आया है जो क्या कहते हैं राइम स्कीम होगी, ठीक है, और इसके पोएटिक डिवाइस और करा देता हूं, ठीक है। खत्म, कंफ्यूजन खत्म हो गई मेरे बच्चों की, है मेरा बाबू परेशान हो रहे थे, हैं। चलो हाँ अब अब क्लियर हो गया। आओ चलो इसके वो बता देता हूँ, राइम स्कीम तो, अ, क्या कहते हैं क्लियर कराई थी। एलिट्रेशन फायर एंड आइस में कौन कौन से बार बार एक ही सेम साउंड हुआ है, स स व व, फेवर फायर फ फा हो गया। symbolism कौन कौन है इसमें, फायर को दिखाया गया है और आइस को दिखाया गया है। इमेजरी फायर एंड आइस, क्या एक ही वर्ड मेरे बच्चों, क्या एक ही वर्ड एक से ज्यादा पोएटिक डिवाइस हो सकता है? क्या मुझे आंसर बताओ कमेंट में, क्या एक ही वर्ड एक से ज्यादा पोएटिक डिवाइस भी बन सकता है? मान लो फायर एक symbolism भी है और फायर इमेजरी भी हो सकती है, क्या होगा इसका जवाब? जवाब होगा हाँ हो सकता है, एक से ज्यादा भी हो सकता है, दो से ज्यादा भी हो सकता है। मेटाफर भी यही है फायर एंड आइस, और राइम स्कीम तो ये वाली गलत है, ये I don't know कि कैसे यहाँ पे लिख दिया गया, वरना ये इसकी राइम स्कीम नहीं है। जरा एक बार, आ, जो मैंने बताई है वो फाइनल होगी, हो सकता है किसी और की राइम स्कीम हम लोग कर रहे हो और वो पेज यहाँ पे आया हो, वो उसकी राइम स्कीम यहाँ लिख दी गई हो by mistake, human error, human error. आगे बढ़ जाएं बच्चों, हाँ a tiger in the zoo पे आ जाओ sir, a tiger in the zoo पे आ जाओ, जल्दी से टाइगर इन द जू करा दो। जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि एक टाइगर है कहां, जो जू में रहता है, उसकी बात कर रहे हैं। पोएम क्या कर रहा है, देखो लिखा भी है पोएम में, पोइट कौन है इसकी, पोइट कौन है, पोइट कौन है भाई, पोइट का नाम कहां चला गया, अभी तो पोइट थी हमारी, ये रही हमारी लेस्ली नॉरिस। कौन है कमेंट में लिखो ना एक बार, अपने हाथ से निकाल दो ना, याद रह जाएगा। पोइट का नाम लिखना सर क्या मैंडेटरी होता है पोएम के आंसर्स में? हाँ बच्चों, पोइट में अगर नाम लिख के आओगे एग्जाम में तो आपका इंप्रेशन अच्छा जाएगा, याद कर लेना पोइट्स के नेम। लेस्ली नॉरिस, अभी मैं हाथों हाथ ही करा देता हूं। अभी हमने दो पढ़ी पोएम, रॉबर्ट फ्रॉस्ट की दोनों थी। लेस्ली नॉरिस तो मैडम अब आई है, लेस्ली नॉरिस तो अब आई है, एक एड्रियन रिच भी है हमारी, और कौन है सर, और, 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 और साथ के साथ बताता रहता हूँ सर, मैं सर क्या रटूं, मैं रटना, रटना पड़ेगा? नहीं रटना नहीं पड़ेगा, बात तो बात तो मैं याद कर लेंगे हम, ठीक है बच्चों। तो लेस्ली नॉरिस के टाइगर इन द जू, इसमें क्या बताया गया जरा आप ही तो पढ़ के देखो। हाँ सबने लेस्ली नॉरिस लिख दिया, वंडरफुल वंडरफुल। और इसी बात पे मुझे 20,000 लाइक्स भी दिखने वाले हैं, बहुत जल्दी 20,000 लाइक होने वाले हैं, आप लोगों ने बहुत प्यार दे रहे हो, वंडरफुल, thanks a lot बच्चा, thanks a lot. आ जाओ आ जाओ, मेरे सभी बच्चे इधर देखेंगे क्या है टाइगर इन द जू, बिना रटे हम करने वाले हैं, बिना रटे। क्या है इसमें? This poem contrast tiger in the zoo with the tiger. अच्छा सर ऐसे क्यों पढ़ के बता रहा हो आप, आप ही हमें बता दो ना क्या है इसके अंदर। इसमें बच्चों एक टाइगर की कहानी है जो कहां है, जू में। अब जो शेर होता है, जो शेर होता है वो जू में रहता है, कहां रहता है? जंगल में रहता है वैसे तो, लेकिन अब वही जंगल का शेर जो जंगल का टाइगर है उसे अगर जू में रख दिया जाए तो उसको कैसा लगेगा, उसकी हालत कैसी होगी? उसकी हालत एक, एक, एक शेर जैसी तो रहेगी नहीं ना, वो तो कैद में हो गया। ये किसके बारे में है ये वाली poem? इंस्लेवमेंट के बारे में है, जो कैद किया जाता है, जो गुलाम बना लिया जाता है, पेट बना लिया जाता है जंगल के खुले जानवरों को, उनकी फ्रीडम को सप्रेस किया जाता है, इंस्लेव किया जाता है। इंस्लेव वर्ड यूज बार-बार कर रहा हूं। फिर उनकी क्या कंडीशन होती है, सिचुएशन होती है। This is all about a tiger in the zoo. Sir जल्दी से पढ़ के हमें इसको सिखा दो। हाँ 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 बच्चों कराता हूं।
हाँ, जो जो चीजें आपको नहीं समझ में आएंगी बता दूंगा। ही स्टॉक, स्टॉक मतलब टहलना, इन हिज विविड क्या कहते हैं stripes, the few steps of his cage on pads of velvet quiet in his quiet rage. Rage का मतलब जो दहाड़ता है, जैसे आवाज करता है ना, ये, ये उसके बारे में कि वो क्या करता है, स्टॉक करता है। विविड स्ट्राइप उसका बताया गया है, जो स्ट्राइप है उसके धारियां है सफेद कलर की, है ना, वो the few steps of his cage, और अपने केज में, अपने पिंजड़े में ऐसे ऐसे बस वो यूं टहलता रहता है। और उसके, और उसके पैड्स, उसके जो वो है, जो पंजे हैं वो कैसे हैं, वो वेलवेट, क्वाइट वेलवेट की तरह है, है ना, क्वाइट है, वो शांत है, वो मतलब शिकार नहीं कर रहा है। He should be lurking in shadow, lurking मतलब छिप जाना, घात लगा के बैठना। उसको तो क्या होना चाहिए, उसको तो घात लगा के बैठना चाहिए ना शेडो में, वहां पे छाए में, स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास, जो लंबी लंबी घासें हैं वहां उसको दौड़ना चाहिए, स्लाइड करना चाहिए। नियर द वाटर होल, जो पानी वहां का, पानी के कोना है, जो, जो छेद है, मतलब नदी का किनारा है, इसका कहने का मतलब ये है। वेयर प्लम डियर पास, जहां पे हिरन आते हैं, इसको तो वहां होना चाहिए। ये कहां पिंजड़े में ऐसे ऐसे टहल रहा है, है ना। He should be snarling around houses at the jungle's edge, baring his white fangs, his claws. Fangs का मतलब होता है दांत, क्लॉज हो गया पंजा। Terrorising the village, terrorising the village, ठीक है। He should be snarling around houses, उसको क्या घरों के इधर आसपास ऐसे ऐसे सूंघते हुए निकलना चाहिए, जंगल्स के किनारे पे होना चाहिए, और उसके जो बड़े बड़े दांत हैं उनको बाहर निकालते हुए जो, जो विलेजर्स हैं, जो गांव के लोग हैं, उनको डराना चाहिए। ये तो शेर को ऐसा होना चाहिए। ये क्या कर रहा है यहाँ पे, ये यहाँ पे क्या कर रहा है, है ना। हाँ, कहाँ गई हमारी, हाँ, आ, अच्छा, ये, एक सेकेंड,
बच्चा वो थोड़ा ब्लर दिख रहा है तो कहते हैं बुक ले लेंगे साथ।
बुक ले लूं क्या?
हाँ कहते हैं बुक ले लेंगे साथ में।
अच्छा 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 बच्चों, अगर आपको ब्लर दिख रहा है तो आप अपने पास बुक रख लो ना, जैसे ये वाली आपकी बुक है फर्स्ट फ्लाइट की, ये रख लो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। हाँ हाँ, तो उसको क्या करना है भाई, वो क्या कर रहा है, वो उन पैड से क्या कहते हैं, वो तो वहां पे गुस्से में है, पिंजड़े में है, वहां पे पैड पे, पैड पे वहां पे घूम रहा है, जो उसके क्या कहते हैं केज है, जबकि उसको तो कहा होना चाहिए, उसको तो गांव के आसपास लोगों को डराना चाहिए। But he is locked in a concrete cell, his strength behind bars, stalking the length of his cage, ignoring visitors. लेकिन वो क्या है, कंक्रीट सेल के अंदर लॉक है, उसकी स्ट्रेंथ जो है वो कहां पर है, सलाखों के पीछे बंद है। वो stalking the length of his cage, ignoring visitors, और वो सबको नजरअंदाज कर रहा है। तो इसमें किसके बारे में बता रहा है, अब मुझे बताओ ना, मोटा मोटा क्या आइडिया हुआ कि एक, एक टाइगर है जो कि कहां पर है, वो कहां पर है, वो अपनी केज के अंदर है, वेलवेट का वहां पे वो क्या है, ए, ए, क्या कहते हैं, एक वो डला हुआ है उसके लिए कपड़ा, वो केज के अंदर, वो वहां पे ऐसे ऐसे घूम रहा है, इन हिज क्वाइट रेज, और वो गुस्से में है। He should be lurking in shadow. फिर बता रहा है उसे कहां होना चाहिए, उसे गांव में होना चाहिए, हिरनों का घात लगा के अपने शिकार के लिए बैठना चाहिए, लेकिन वो क्या है, वो चुपचाप है एक, और वो अपनी केज के अंदर, अपने केज के अंदर, अपने पिंजड़े के अंदर बंद है। इसमें ये तो कह रहा है, हाँ जी ये कह रहा है। अब क्या है नीचे देखते हैं कि he hears the last voice at night, the patrolling cars and stares with his, उसमें तो चेंज हो जाएगी ना लाइटिंग, हाँ
फिर दिक्कत देगी बाद में।
बाद में दिक्कत है।
डीबी देर में वो हो रही है।
अच्छा ठीक है। हाँ, he hears the last voice at night, the patrolling cars and stares with his brilliant eyes at the brilliant stars. इसमें कह रहा है, इसमें क्या कह रहा है स्टेंजा में कि वो लास्ट वॉइस कौन सी सुनता है, जो पेट्रोलिंग कार्स होती हैं, जो वहां से गाड़ियां गुजरती हैं जू के, जू के आसपास, और क्या होगा, गाड़ियां ही तो होंगी और क्या होगा, उनकी आवाज उसको सुनाई देती है और वो अपनी चमचमाती हुई आंखों से जो कि तारों जैसी है उनको देखता है। And stares with his brilliant eyes at the brilliant stars. किसको देखता है? स्टार्स को देखता है अपनी चमचमाती हुई आंखों से। ये उसकी जिंदगी के बारे में बताया गया है। चलो, क्या बच्चों हम इसके क्वेश्चन करें क्या? हाँ, क्या इसमें क्वेश्चन नहीं, अभी इसकी एक्सप्लेनेशन देख लेते ना। हाँ हाँ बच्चों, मैंने तो आपको स्टेंजा वाइज एक्सप्लेनेशन करके दिखा दी। अब एग्जाम में क्या लिखोगे वो सुनो। अब एग्जाम में कैसे लिखोगे, समझ में आई टाइगर इन द जू की कहानी सबको क्लियर है, स्टेंजा वाइज भी क्लियर हो गई कि किस किस चीज के बारे में क्या कहा गया है। ब्रिलियंट स्टार्स, ब्रिलियंट आईज को कहा गया, यानी वो स्पार्कलिंग है, चमकदार आंखों के लिए स्टार्स का इस्तेमाल किया गया है। इज इट क्लियर और नॉट बच्चों? हाँ सर, इतना क्लियर हो गया है हमें। हाँ, अब इसको थोड़ा सा और समझते हैं, आओ अब इसको एक्सप्लेन करता हूं अच्छे से। इंस्लेवमेंट ऑफ एनिमल्स, ये जो हमारी पोएम है वो किसके ऊपर है? जो एनिमल्स का इंस्लेवमेंट होता है उनको क्या बना लिया जाता है? गुलाम बनाया जाता है। बच्चों एग्जाम में वर्ड कौन सा लिखोगे? इंस्लेवमेंट वर्ड लिख के आओगे। Selfish humans, it is about selfish humans for their monetary benefits, for their monetary benefits जो एनिमल्स है, they, they what they do, क्या करते हैं वो? वो इंस्लेवमेंट करते हैं। They do enslavement of animals for their monetary benefits. हाँ लिख सकते हैं क्या? हाँ, they deprive them. कौन? ह्यूमंस। ह्यूमंस क्या करते हैं? डिप्राइव करते हैं बच्चों। डिप्राइव का मतलब क्या होता है कि उसको वंचित रखते हैं, महरूम रखते हैं किससे? From their natural habitats. Habitats जो रहने की जगह, जो उनकी रहने की जगह है, जो नेचुरल, जो कुदरती जहां उनको होना चाहिए वहां से उनको ले आते हैं, उनसे उनको वंचित रखते हैं। Pathetic life of animals in the zoo. और इसमें क्या बताया गया कि एनिमल्स की जो पथेटिक, जो तरस खाने लायक जिंदगी होती है, उसके बारे में ये हमें बताता है। ये वाली पोएम बताती है। चलो, A caged tiger having beautiful stripes, velvet like soft paws, है ना। अब केज टाइगर है जिसकी ब्यूटीफुल स्ट्राइप्स है, उसके ऊपर जो धारियां बनी हुई है, और क्या है, और क्या है, वेलवेट लाइक, बिल्कुल शनील के जैसे उसके सॉफ्ट पॉज है, ठीक है। वो केज में बंद है ना, उसके बारे में बात हो रही है। Not happy being confined, confined मतलब बच्चों कैद हुआ हुआ, उसको अच्छा नहीं लग रहा, क्या अच्छा लग रहा, क्या अच्छा नहीं लग रहा होगा उसको, कैद हुआ हुआ ना, उसको अच्छा नहीं लग रहा होगा। इन फॉरेस्ट, अगर वो फॉरेस्ट में होता तो कहां होता, कहां होता, he would be hiding under shadow of thick trees, behind long grass, near a water stream, waiting for his prey. ये बात तो हमने पढ़ी थी ना कि अगर वो उसे कहां होना चाहिए था कि फॉरेस्ट में होता तो अपने प्रे का, अपने हिरनों का इंतजार करता खाने के लिए, विलेज के लोगों को डराता, विलेज के लोगों को डराता, घासों में होता। ये तो सारी बातें पढ़ी थी, वो यहां पे लिखा हुआ है। Moving around the house of village, scaring villagers with by with big white teeth and sharp claws. क्या इतना क्लियर है? किसी को कोई डाउट कि वो अपने बड़े बड़े दांतों से उसको तो विलेजर्स को वो डराता, अगर वो फॉरेस्ट में होता तो क्या क्या करता? अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए, एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा है मेरे बच्चे, मेरे बच्चे एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा है कि अगर टाइगर जू में ना होता, फॉरेस्ट में होता तो वो क्या करता, तो क्या करता पोएट क्या कहता है? तो ये सारी बातें नहीं लिख सकते क्या हम, क्या हम इसको लर्न नहीं करेंगे? मेरे बच्चे लर्न करना, इन लाइंस को लर्न करो, इस पोएम से जो भी क्वेश्चन आएगा आप आसानी से बना पाओगे। बस इस पोएम को, ये, ये जो पॉइंट्स है इनको लर्न कर लो। करोगे लर्न? करोगे? क्या मैं आगे बढ़ जाऊं? हाँ सर, हाँ सर, समझ में आ रहा है, आगे बढ़ जाइए आप, आप इसकी राइम स्कीम वगैरह में बता दो। अब क्या हुआ, अब क-, टाइगर की करंट सिचुएशन कैसी है? इस current situation locked in a concrete cage, एक कंक्रीट के केज के अंदर वहां पे वो लॉक्ड है, अनेबल टू किल और scare people, made an object of display, ignoring visitors. उसकी हालत क्या है? अगर क्वेश्चन आए एग्जाम में, ये एग्जाम की बातें हैं बच्चों, मैं कुछ भी यहाँ इररिलेवेंट बोल ही नहीं रहा, मैं फालतू आपको पढ़ाता ही नहीं हूं जो एग्जाम में ना आए, सिर्फ वही बात है, सारी पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये सारी पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है। क्या कि उसकी करंट सिचुएशन कैसी है, वो लॉक्ड है कंक्रीट केज में, वो अनेबल टू किल, वो किसी को किल नहीं कर सकता, विलेजर्स को डरा नहीं सकता। किसको किल करता वो? किसको? डियर को, अपने प्रे को किल करता, but he is unable to do that, है ना, he is scared, he can not scare people in fact, and he has made, he has He has, he has become an object of display. वो क्या बन गया? एक ऑब्जेक्ट ऑफ डिस्प्ले बन गया है, and he is ignoring visitor. This is the current situation of a tiger. Next क्या है? रात को क्या होता है? He is alone, alone होता है, hearing voice of patrolling cars, vehicles of police, looking at the stars, और वो स्टार्स को देख रहा होता है। ये उसकी करंट सिचुएशन है। ये सारी लाइंस क्या उसकी करंट सिचुएशन में नहीं बता सकते। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है तो टाइगर इन द जू से, क्या आप ये नहीं कर पाओगे? नहीं कर पाओगे मेरे बच्चों? कर पाओगे ना? बिल्कुल, मुझे पूरी उम्मीद है तुमसे, तुम बहुत अच्छा पेपर करके आओगे और ये सारे सही जवाब दोगे। पोएटिक डिवाइस देख लेते हैं, एलिट्रेशन। अब क्या एलिट्रेशन समझाना पड़ेगा, क्या होता है? सेम सेम आवाज कौन कौन सी है? स्टॉक, सा सा, स्टॉक्स और स्ट्राइप्स, कंक्रीट सेल, इसमें कंक्रीट सेल में से गलत है, सासा की आवाज नहीं है, ये वाला रहने देना। स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स, बाबा की आवाज आ गई। रेपिटेशन कौन कौन से वर्ड का हो रहा है? क्वाइट और क्वाइट का बार बार हुआ है, ब्रिलियंट और ब्रिलियंट, ऐसे वर्ड जो बार बार रिपीट हो रहे हैं किसी भी पोएम के अंदर, वो क्या कहलाते हैं? रेपिटेशन। मेटाफर कौन सा इस्तेमाल हुआ है? पैड्स ऑफ वेलवेट मेटाफर इस्तेमाल हुआ है। राइम स्कीम इसकी ए बी सी बी। ठीक है बच्चों, तो यहां हमारी खत्म होती है a tiger in the zoo poem. मुझे उम्मीद है आप लोगों को बड़ा पस-, बड़ा, बड़ी पसंद आई होगी। अरे दिल ही दिल भेज रहे हो, हैप्पी एनिवर्सरी सर। अरे मेरी एनिवर्सरी नहीं है, तुम्हें कितनी बार बताऊं, क्यों मेरे जख्म को ताजा करते रहते हो तुम, तुम्हें क्या मिलता है? जैसे टाइगर इन द जू की हालत हो गई, वो अपने टाइगर केज में अलोन है, ऐसे ही मैं तुम्हारे लिए यहां पे अलोन हूं, हैं? मैं क्या करता रहता, जैसे वो टाइगर, वो टाइगर क्या करता रहता है, वो पेट्रोलिंग कार्स को ऐसे अपनी ब्राइट स्टार्स आंखों से, अपनी स्पार्कलिंग आईज से स्टार्स को देखता रहता है। वही मेरी हालत कर दी तुमने, हैं? बिल्कुल टाइगर इन द जू मेरा बना दिया ना तुमने, है ना? है तो वो भी मेरी तरह, मैं भी उसकी तरह सुंदर हूं, उसके भी, उसके भी स्ट्राइप्स हैं, ब्यूटीफुल स्ट्राइप्स है उसकी बॉडी पे, वेलवेट लाइक उसके पैड्स हैं, है ना? वो भी रेक करता है, उसे भी गुस्सा आता है, मेरे को भी गुस्सा आता है। हम दोनों की हालत बिल्कुल टाइगर इन द जू और मेरी हालत तुमने सेम कर दी ना, कोई बात नहीं। कहां है मेरा क्रो, कहां है मेरा हेमलॉक ट्री, कहां है मेरा क्रो, कहां है वो अनऑस्पिशियस चीजें जो मेरी लाइफ में भी कैरियर और हैप्पीनेस बनेंगी? कहां है हेमलॉक ट्री? रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब कहां छुपे हो तुम? रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब आ जाओ, मुझे बचा लो, मेरे को क्रो लाके दो, हेमलॉक ट्री लाके दो, वो भी तो मेरे ऊपर शुक कर दे डस्ट ऑफ स्नो है। फायर एंड आइस ऐसे ही नहीं होगा, सही लिखा था रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब ने, बिल्कुल सही लिखा था। ये दुनिया, ये दुनिया आइस से, आइस भी कम नहीं है। तुम लोगों के मन में जो मेरे लिए जो जेलेसी है मैं सब समझ रहा हूं। तुम्हारे मन में ना वो आइस है, वो जेलेसी है, वो ग्रजेस है, जिसकी वजह से तुम खुश हो रहे हो, है ना। तुम मुझे दुख दे के खुश हो रहे हो ना, दुख दे के खुश हो रहे हो, मैं समझ रहा हूं। रॉबर्ट फ्रॉस्ट गलत नहीं थे जब उन्होंने फायर के बारे में कहा था, आइस के बारे में कहा था, उन्होंने गलत नहीं थे। रॉबर्ट फ्रॉस्ट बहुत अच्छी symbolism यूज किया था उन्होंने, बहुत अच्छा symbolism था फायर और आइस का। हाँ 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 हाँ, फायर को दिखाया था ना उन्होंने, हाँ ब्रुटैलिटी के लिए सही दिखाया था, सही दिखाया था। टाइगर इन द जू बना रहे हो ना तुम मेरा, अब इसका मैं क्वेश्चन करा देता हूं, कोई बात नहीं, मैं रुकूंगा नहीं, मेरा हौसला डिगेगा नहीं। आ मेरे बच्चे, आजा मेरे बालक, ये एक तरफा मोहब्बत है मेरी तुम्हारे से, तुम मेरे को कितना ही दुख दे लो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें हमेशा प्यार करूंगा। और बोले इसी बात पे ताली हो जाए। चलो आओ इसके क्वेश्चन करा दूं मेरे बच्चों, टाइगर इन द जू के क्वेश्चन देखते हैं। हाँ जरा मुझे जवाब तो देना मेरे बच्चे, सब लोग इधर जवाब देंगे, कमेंट में लिखते चले जाएंगे। मेटाफर समझ में नहीं आता, अरे मैं करा दूंगा इसको, चिंता ना करो तुम, अभी सिर्फ poem पे फोकस करो ना थोड़ा। अरे मेटाफर जो किसी की किसी से कंपैरिजन कराई जाती है, मेटाफर होते हैं, इसमें क्या था? हम्म हाँ अब अमांडा पे जल्दी जल्दी कर रहे हैं हम लोग तो, मैं तो खुद ही आपका टाइम ज्यादा नहीं ले रहा, मैं तो देखो एक घंटे के अंदर भाई हमने कितनी poem खत्म कर डाली, तीन poem खत्म कर डाली। वाह सर क्या बढ़िया, आप सब कुछ बता भी रहे हो और सब कुछ पढ़ा भी रहे हो, टाइम भी कम ले रहे हो, मजा आ गया, मजा आ गया। रॉबर्ट फ्रॉस्ट साहब आप बहुत अच्छे आदमी हो। A tiger in the zoo. इसमें तो आपके एनसीईआरटी के क्वेश्चन तो मुझे कुछ खास लग नहीं रहे, मुझे दिख नहीं रहे, मैं इसके आपके एक्स्ट्रा क्वेश्चन ट्राई करता हूं। टाइगर इन द जू के क्वेश्चन मैं आपके अलग से देख लेता हूं, इसमें तो मुझे नजर नहीं आए। मेरे बच्चों क्या ये आपको क्लियर हुआ कि ये लाइन अभी नहीं याद कर सकते आप? अभी के अभी लर्न कर लो ना, अभी के अभी ये वाली वो लाइन लर्न कर लो ना मेरे बच्चों, आ जाओ ना, आ जाओ आ जाओ आ जाओ।
आ जाओ, ये लाइंस अभी के अभी लर्न कर लो ना। ये, ये टाइगर की पहले करंट सिचुएशन लर्न करो। देखो एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा करंट सिचुएशन टाइगर की कैसी है, या इससे रिलेटेड कुछ भी पूछे, क्या लिख नहीं सकते? लिख सकते हो ना? हाँ हाँ लिख सकते हैं भाई, हमें डर नहीं लगता सर। अब आपको हमने, आपने हमें सब कुछ करा दिया। अच्छा एक क्वेश्चन आया था, क्या मुझे इसका जवाब दे सकते हो? Love for freedom is the natural instinct of every living being, comment करो। और 6 नंबर का सवाल था कि फ्रीडम के लिए जो प्यार होता है वो सबका नेचुरल इंस्टिंक्ट होता है, हर कोई ऐसा चाहता है, ये तो मतलब निकल रहा है। कमेंट करो इस पोएम से लेके how to tell, uh, tiger in the zoo से, क्या नहीं लिख सकते? हाँ सर लिख सकते। क्या लिखोगे जरा बनाओ, बनाओ कमेंट में लिखो सब लोग। इसका आंसर 6 नंबर में अगर लिखना हो तो क्या क्या पॉइंट्स लिखोगे? दिमाग में पता क्या सोचो, इसकी समरी क्या थी, मेन मेन लाइन सर ने क्या बताई थी, क्या कीवर्ड्स थे इसके अंदर, सर ने बताया तो था, स्टैंजा पूरे पूरे एक्सप्लेन करके बताया था कि, कि, कि जब वो केज होता है तो क्या होता है, उसकी फ्रीडम को सप्रेस कर लिया जाता है, इंस्लेवमेंट से क्या होता है, वो फ्री नहीं रहता, उसकी जो नेचुरल इंस्टिंक्ट होती है वो भी छिन जाती है उससे। कि जैसे फॉर एग्जाम्पल जो tiger in the zoo poem थी उसके अंदर क्या बताया गया था, ये tiger is supposed to be, is supposed to be sitting at the edge of the, uh, at the edge of the river, uh, uh, और क्या looking for his prey, but he is not doing that, he is not killing his prey because he is confined, he is confined in a cage. क्या ये कहानी नहीं लिखोगे? नहीं लिख सकते ये कहानी, है ना? वो जो टाइगर है, क्या टाइगर खुश है, हैप्पी है क्या? क्या टाइगर केज में रह के हैप्पी है? No, he is not happy. आप क्या कमेंट करो सब बच्चे मेरे, जो जो समझ में आ रहे लिखो, गलती तो लिख दोगे ना, क्या बिगड़ जाएगा, मैं सही कर दूंगा, लेकिन हौसला दिखाओ, क्या पता सही समझ में आ रहा हो, आप बहुत अच्छे अच्छा लिखो और मेरी तारीफ बटोर लो, मुझसे तारीफ बटोर लो। नो नो क्या कह रहे हैं? हाँ, we are no one to take the freedom, very good, सही लिखा एक पॉइंट बहुत अच्छा था। हाँ और क्या, जल्दी सब लिखो, सब लिखो, क्या लिख सकते हो कि हर किसी को आजादी का अधिकार है, इस पोएम के रेफरेंस में क्या लिखोगे फिर आंसर में? मैं कुछ नहीं खा रहा, तुम लोग मेरे को खाने नहीं देते हो, मैं कुछ नहीं खा रहा, ठीक है बच्चा। हाँ और, और क्वेश्चन का बताओ, इसमें से ज्यादा क्वेश्चन में से पूछे ना गए। बच्चों एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन चलो। इंपॉर्टेंट poems भी मैं आपको बता दूँगा, सेशन के लास्ट में इंपॉर्टेंट poems भी बना, बता दूँगा। इसमें 1 2 3 4 5 सिक्स्थ और सिक्स्थ के बाद है सेवेंथ एट्थ, और यहाँ पे क्वेश्चन मुझे नज़र नहीं आ रहा है। अच्छा सेवन्थ ये था। अच्छा क्वेश्चन बताना, how does the poem point out the cruelty towards animal in captivity? किसके अंदर कैप्टिविटी मतलब किसी को बंदी बना लेना, उसके ऊपर एनिमल क्रुएल्टी के ऊपर है, बता नहीं सकते हाँ कि इंस्लेवमेंट है सेल्फिश ह्यूमन की वजह से, लिख नहीं सकते इसका। और क्या लिख दोगे? एक और क्वेश्चन है, क्या do you think the tiger in the poem lost natural instinct due to captivity? क्या वो अपने नेचुरल इंस्टिंक्ट भूल गया है, शिकार करना, लोगों को डराना? हाँ उसको आदत हो गई है केज में रहना कैप्टिवेशन की वजह से। और बच्चों इसके क्वेश्चन हम लास्ट में देख लेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट पोएम की तरफ। ठीक है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ सभी बच्चे आ जाओ, चलो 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 भाई 21,000 लाइक्स हो गए, thanks a lot, thank you इतना सारा प्यार देने के लिए। अगर ये सेशन आपको अच्छा लग रहा हो और आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक के बटन को नीला पीला हरा लाल कर देना। आपके लाइक्स मुझे प्यार और हिम्मत देते हैं। मैं चला आगे, आगे बढ़ते रहो बच्चों। हम चले how to tell wild animals पे, सबसे प्लेन सबसे सीधी साधी पोयम जिसको करने में कुछ ज्यादा हमें नहीं लगता। और मैंने आपको इस तरह से लिखवा दी है कि ये पोएम ना आपको बड़ी आसान लगेगी। अब इसमें कुछ भी नहीं करना, ह्यूमरस पोएम है। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं सर पोएम की टोन कैसे पता करें, उसका क्या तरीका है, वो बता देना। इस सेशन के लास्ट में वो भी बता दूँगा, इंपॉर्टेंट poems भी बता दूँगा, पूरी तैयारी करा दूँगा। आप बस मेरा इतना सा काम करना, पता है आप क्या करो, जो जो मैं पोएम आज खत्म करा रहा हूं ना, मैं सारी पोएम आपकी खत्म करा देता हूं, सारी पोएम मैं आपकी आज ना सब खत्म करा ही दूँगा। अब आपको क्या करना है, मैंने तो खत्म करा दी, आप ना अपनी एक रफ कॉपी में ना सभी पोएम की जो कॉमन लाइंस, कॉमन कह रहा हूं आई मीन टू से, जो इंपॉर्टेंट लाइंस जो आपको एग्जाम में लिखनी है वो लिख कर देख लेना रफली जल्दी जल्दी से। और मैक्सिमम क्वेश्चन जितने भी मिल जाए आपको सॉल्व्ड, मैक्सिमम जितने कर सको क्वेश्चन जो सॉल्व हो, जिनके आंसर भी आपके पास अवेलेबल है, कोई आपके पास सिंपल पेपर पड़ा है, कोई आपके पास प्रीवियस, प्रीवियस क्वेश्चन है, गूगल से आप सर्च करके देख सकते हो, बहुत सारे क्वेश्चन गूगल पे पड़े मिल जाते हैं, है ना। वो मैक्सिमम जितने कर सकते हो सिर्फ देख लेना, क्या करना, देख लेना। इससे कोई छोटा मोटा पॉइंट जो आपको नहीं याद रहा वो भी याद आ जाएगा, वो भी आपको आंसर पता चल जाएगा। बेस्ट स्ट्रेटेजी बता रहा हूं, तरीका। बच्चों मैं शुरू करने जा रहा हूं how to tell wild animals, how to tell wild animals मैं शुरू करने जा रहा हूं। जो भी बच्चे अभी अभी जुड़े हैं, मैं उन लोगों से एक बार फिर से बच्चों रिक्वेस्ट करूंगा कि इधर देखें, अभी हमने तीन पोएम कर ली है, आराम से देखो, टेंशन मत लो। जिसकी पोएम छूट गई है ना, अभी जो तीन पोएम हमने खत्म की है, तो आपकी पोएम, आ, ये लाइव सेशन ना पोस्ट हो जाएगा, चैनल पे ही मिल जाएगा, तो वहां से भी देखा जा सकता है, बाद में भी देखा जा सकता है लाइव के टैब पे, बट, बट अभी जो करा रहा हूं उस पर फोकस करते हैं। So let's start our next poem, that is, that is, that is how to tell wild animals, कि कौन सा वाइल्ड एनिमल कौन सा है, उसकी पहचान कैसे करें, ये बता दो। उसके ऊपर हमारी ये पोयम है, बहुत प्यारी सी पोयम है, कुछ भी नहीं है। किसने लिखी है? कैरोलिन वेल्स ने लिखी है। क्यों ही लिखी थी यार, क्यों लिखी थी? क्या ये जंगल, मुझे पता है, मुझे ऐसा लगता है ये जो कैरोलिन वेल्स अंकल थे ना, ये अंकल थे कि आंट, ये जो थे ना कैरोलिन वेल्स, ये, अ, ये जरूर ना जू में काम करते होंगे, हंड्रेड परसेंट ये जू में काम करते होंगे, वरना ये पोएम लिखने का कोई मतलब बनता नहीं था। क्या मिला तुम्हें ये पोएम लिख के कैरोलिन वेल्स? क्या मिला तुम्हें ये पोएम लिख के? तुम ना लिखते ये पोएम, तुमने पोएम थोड़ी लिखी है। हाँ, कैरोलिन वेल्स आंटी थी, नाम इनका अंकलों वाला है। ये, ये जरूर जू में काम करती होंगी, मैं बता रहा हूँ, वरना ऐसी कोई पोएम लिखती नहीं। ठीक है, आओ बच्चों शुरू करते हैं। हाँ <clears throat> हाँ शुरू करते हैं हम। मैं थोड़ा सा क्या पानी पी लूं? पानी पी लूं बच्चों? हाँ पी लीजिए सर, पी लीजिए। हम्म, देखो तुम लोग फिर बदमाशी पे उतर आए हो, मेरे को फिर बर्थडे विश करने लगे। मैं कितनी बार बताऊं तुम्हें कि मेरा बर्थडे नहीं है, नहीं है मेरा बर्थडे, लेकिन तुम नहीं मान रहे, तुम नहीं मान रहे, और ये अच्छी बात। <coughs> सॉरी सॉरी, चलो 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 शुरू करते हैं। हाँ, टाइगर इन द जू हो गया हमारा। अब आ रहे हमारे next poem how to tell wild animals पे। How to tell wild animals. आपके सपोर्ट मटेरियल के भी क्वेश्चन मैं बीच बीच में डिस्कस करता रहूंगा। फिर से तुम शुरू हो गए एएसएमआर का। एक बार, एक मिनट, तुम्हें पानी का भी एएसएमआर हो गया क्या? मैं पानी भी ना पीऊं? है कैसे जालिम हो रहे हो ना तुम लोग, कैसे जालिम हो रहे हो। सब, सब ऊपर वाला सब देख रहा है, ऊपर वाला सब देख रहा है। मैं तुमसे वन साइडेड लव कर रहा हूं, मैं तुमसे वन साइडेड लव कर रहा हूं, और तुम मेरे साथ क्या कर रहे हो? तुम मेरे साथ क्या कर रहे हो? तुम मुझे पानी भी नहीं पीने देना चाहते ना। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं बच्चों, कोई बात नहीं। एक तरफा मोहब्बत की ताकत ही अलग होती है। कहा है ना किसी बहुत बड़े कवि ने कि एक तरफा प्यार की ताकत अलग होती है, ये रिश्तों का मोहताज नहीं होता। बिल्कुल वैसा ही। आओ चलो how to tell wild animals पे आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ मेरे बच्चे आ जाओ। अरे क्लास ट्वेल्थ वालों, अच्छा तुम तो टेंथ में हो, अरे चलो आओ शुरू करते हैं, शुरू करते हैं हमारी पोयम। बच्चों ये पोयम नहीं है, मजाक है, कैरोलिन वेल्स ने लिखी है आंटी ने, और मुझे लगता है जू में काम करती थी ये, और कोई बात नहीं है, ये जू में काम करती होंगी ज़रूर। अरे कोई है नहीं क्या, मुझे पानी दे देते यार। हाँ चलो चलो चलो, कहाँ गया हमारा कलम, कहाँ है हमारा कलम? कल तो मुझे सच में तुम लोग ना मेरा कहना नहीं मान रहे थे, कल मैंने इसलिए हथियार उठा लिया था। आज, आज मैं, मैं आज भी कुछ ज़रूर कुछ लेके तो आया हूँ मैं तुम लोगों के लिए, आज भी मैं कुछ लेके तो आया हूँ। अरे कहाँ रख दिया मैंने? अरे आप लोगों को याद है मैंने पेन कहाँ रखा था? ज़रा बता दो यार, कहाँ रख के भूल गया मैं, कहाँ रखा यार? यह मेरी अक्सर आदत है, मैं पेन रख के भूल जाता, पता कहाँ है? नहीं जेब में भी नहीं है। अरे इस पे बंद हो गया, एक मिनट ये देखना, पेन रख के भूल गया यार मैं, कहाँ रखा मैंने, कहाँ रखा मैंने? तुम लोगों को कुछ याद है क्या? हैप्पी एनिवर्सरी, मेरी एनिवर्सरी नहीं है, मुझे पेन नहीं मिल रहा अभी और तुम लोग एनिवर्सरी विश कर रहे हो, जालिम हो रहे हो। मिल गया, मिल गया, ये रहा, ये रखा, ये रखा, रखा, मिल गया। हाँ हाँ हाँ, चलो आओ बच्चों शुरू करते हैं। बच्चों तो जैसे कि मैंने कहा कि ये जो, ये जो poem है ना, ये poem नहीं मजाक है आप लोगों के साथ, इसमें सिर्फ ये बताया है कि टाइगर, लेपर्ड, ये सब जो होते हैं, ये सब जो होते हैं, इनमें इनको पहचान कैसे करोगे, इनकी, इनकी पहचान कैसे करोगे, इस poem में ये बताया। बताओ ये कोई बात है? ऐसी कोई poem होती है? ऐसी कोई poem होती है जिसमें आप सिर्फ पहचान करना बता रहे हो? आपको तो बिल्कुल बच्चा समझ रहे हैं ये लोग, आपको तो बिल्कुल बच्चा समझ रहे हैं। तो मैंने क्या करा, मैंने ना इस poem को ना पढ़ा ही नहीं, पढ़, इसके स्टैंजा को पढ़ने का कोई फायदा नहीं है, आप ना इसको सिर्फ याद कर लोगे ना ऐसे ही तो ही सही है। भाई एशियन लायन कैसा होता है पहले उसके बारे में बताया, देख लेते कैसा होता है। डल होता है, येलोइश कलर का होता है, ब्राउन कलर्ड स्किन होती है उसकी। अगर वो रोर करता है, नहीं कैसे शे, शे, लायन कैसे दौड़ता है यार, ऐसे तो बिल्ली दौड़ती है। अब ठीक है ना यार, ठीक है, मैं कोशिश कर रहा हूं ना, मैं कर रहा हूं ना मैं कोशिश, ठीक है। हाँ ऐसे अगर करता है वायलेंटली ऐसे ऐसे, तो समझ जाओ कि क्या फ्राइटेज टू डेथ, तुम्हें अगर वो, वो करेगा, वो तुम्हें डराता है तो इतना डराता है कि तुम मर सकते हो, तुम्हें डरा डरा के वो मार देगा तुम्हें, उसके उस, क्या कहते हैं, तुम्हें ना, तुम्हें, तुम्हें वो खाने की भी जरूरत नहीं है, If he roars at you as you are dying, you'll know it is the Asian lion. तो ये एशियन लायन के बारे में, ये रही फोटो एशियन लायन की, एशियन लायन के बारे में बता दिया, जो हमारे एशिया का जो शेर होता है, बब्बर शेर जिसे हम कहते हैं, जिसके ऐसे ऐसे बाल होते हैं वो, ठीक है। अब दूसरा किसका बता रहा है? दूसरा बता रहा है ये इसके बारे में, कौन है ये? टाइगर। टाइगर के बारे में जो बताया ना मैंने पहले लिख दिया। टाइगर कैसा होगा? माइटी वाइल्ड बीस्ट है, ब्लैक स्ट्राइप्स है and yellow skin, to identify him to be eaten by him. अब देखो फिर मजाक हो रहा है। इस टोन की जो पो-, इस पोएम की जो टोन है वो ह्यूमरस है। कौन सी है? ह्यूमरस है, जिसमें ह्यूमर है, मजाक है। क्या है? मजाक है, ठीक है। मजाक में क्या कह रहा है कि भाई टाइगर को कैसे पहचानोगे कि बंगाल टाइगर है, तो उसको पहचानने के लिए क्या देखना, माइटी बड़ा वाइल्ड बीस्ट है, एकदम जंगली जानवर है, बड़ा जानवर है, ब्लैक स्ट्राइप्स है, येलो स्किन के ऊपर काली धारी है। और क्या है, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए ना तुम्हें उससे खलवाना पड़ेगा खुद को, मतलब वो तुम्हें देखते ही तुम पे झपट पड़ेगा, ठीक है। तो एशियन लायन में फर्क है, वहां वो रोर करेगा तो तुम्हें मौत तक पहुंचा देगा। इसमें फर्क है कि इसके ब्लैक स्ट्राइप्स है, है ना, ब्लैक स्ट्राइप्स है किसके? बंगाल टाइगर के। तो अगर इसमें आइडेंटिफाई करने में कंपैरिजन है, बता नहीं सकते क्या? अरे ये तो बच्चों वाली चीज है सर, क्या बात कर रहे हो। लेपर्ड में क्या फर्क है, तेंदुए में क्या फर्क है? तेंदुआ कैसा होता है? डिस्टिंक्टिव बॉडी है, सेवरल डार्क कलर्ड स्पॉट्स है, उसके ऐसे ऐसे धब्बे होते हैं ना तेंदुए के, तो वो तेंदुए के बारे में बता रहा है। Pattern of spots look peppered, attack again and again. और जो पैटर्न है स्पॉट्स का वो पेपर्ड है और ये अगेन अगेन बार बार अटैक करता है, नहीं बहुत ज्यादा अटैकिंग है। कौन? लेपर्ड। समझ में आ रहा है? तो तीन देखे हमने, एक तो एश-, एशियन लायन देखा, एक बंगाल बंगाली टाइगर देखा, और तीसरा कौन देखा? कौन देखा? कौन देखा? लेपर्ड देखा। समझ में आया बच्चों? शेर देखा, तेंदुआ देखा, और, और क्या देखा? और बंगाली शेर देखा, है ना, बब्बर शेर देखा, शेर देखा और तेंदुआ देखा। अब आ जाते हैं बेयर पे। बेयर, बेयर क्या करता है, अब उसके बारे में पढ़ रहे हैं हम। आ जाओ आ जाओ बच्चों, अब उसके बारे में पढ़ते हैं कि बेयर कैसा होता है। बेयर के बारे में पढ़ लेते हैं। <clears throat> चलो बेयर के बारे में देख लेते हैं। हाँ हाँ, ग्रामर का वन शॉट रिवीजन कल होगा, आ जाओ। बेयर कैसा होता है, जिसे कहते हैं भालू, है ना, वो कैसा होता है? Strolling in courtyard a beast comes and hugs tightly, not your caress to understand. अब ऐसे टहलते हुए अगर कोई तुम्हें बहुत बड़ा जानवर सा मिल जाए, वो तुम्हें ऐसे यूं हग कर ले टाइटली, तो समझ लेना कि वो कौन है, बेयर है। अब वो कैरेस के मतलब कस के जो केस करता है, मतलब या जिसे कहते हैं ना लिपट जाता है तुमसे, तो समझ जाना उसकी पहचान ही कि वो तुमसे लिपट जाएगा और तुम्हें मार देगा ना, ठीक है। तो कौन होता है? बेयर होता है। और हाइना एंड क्रोकोडाइल, लकड़बग्गा और क्रोकोडाइल, वो कैसे होते हैं, उनकी क्या पहचान बताई गई है? लाफ करे हाइना और स्माइल करे वाइल ईटिंग प्रे, अपने जो प्रे है, अपने जो शिकार को खाते हुए जो हंसते हैं, वो क्या होंगे? हाइना और क्रोकोडाइल होंगे। वीप्स, वो कौन होंगे सर? हाइना होगा।
वीप्स वाइल ईटिंग, वो अपने प्रे को क्रोकोडाइल, मतलब जो हंस रहा होगा हाइना और जो रो रहा होगा वो क्रोकोडाइल। क्या इतना क्लियर हो गया बच्चों को? सभी बच्चों को क्लियर है ये? मेरा एक बच्चा कह रहा है मैंने आपका एक घंटे इंतजार किया, तुमने एक घंटे इंतजार किया और मैं तो तुम्हारा हर वक्त इंतजार करता हूं कि मेरा बच्चा आ जाए, मैं उसको अच्छे से अच्छी अच्छी बातें बता दूं, प्यार मैं तुमसे इतना करता हूं, तुम्हारे इंतजार में ही तो मैं यहाँ पे जब से पूरे साल इंतजार किया मैंने तुम्हारा कि मेरे बच्चे के एग्जाम आए और मैं तैयार बैठा रहा हूं, परेशान हूं तो मैं उसकी मदद कर दूं। क्या बात कर रहे हो, अगर तुमने ही मोहब्बत नहीं की, मैंने भी तुमसे मोहब्बत की है मेरे बच्चे। पोइट के नाम याद रख लेना बच्चों, मेंशन करके आ जाना एग्जाम में। हाँ हाँ चलो आगे बढ़ जाए। हाँ है ना क्रोकोडाइल। मेरा आशीर्वाद तो मेरी पढ़ाई से है बच्चों। बच्चे कह रहे सर मुझे अपना आशीर्वाद दे दो। मेरा आशीर्वाद सिर्फ दुआओं का ऐसा खोखला नहीं होगा, मेरा आशीर्वाद तो ये चैप्टर्स होंगे, ये poems होगी। आ जाओ, अगला है कमीलियन बच्चा। उसको कैसे पहचानोगे? उसको कैसे? स्मॉल लाइक अ लिजर्ड, एक छिपकली जैसा होगा, डजंट हैव ईयर्स और विंग्स, उसके ना पंख होंगे ना उसके कान होंगे। कमफ्लाजिंग इटसेल्फ, और अपना रंग बदलता रहेगा, changes its colours, not easy to spot on a tree, और, अ, पेड़ पे चढ़ के नजर भी नहीं आएगा। तो वो कौन सा कहलाएगा? वो कमीलियन कहलाएगा, जिसे हम क्या बोलते हैं? जो रंग बदलने वाला क्या होता है जल्दी बताओ ना, जो रंग बदलता है वो कौन होता है? जो रंग बदलता है वो कौन होता है? आप मुझे बताओ जल्दी से, जल्दी बताओ, जो रंग बदलता है कौन होता है? स्पेलिंग के साथ बताओ ना। खत्म हो गई क्या? बस यही थी क्या poem ये? हाँ, अरे अरे सर ये मजाक था क्या? सर ये मजाक था क्या? हाँ सीरियसली सर, इस poem को पढ़ने में तो बड़ा मजा आया, कुछ भी नहीं था। हाँ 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 भाई, कमोफ्लाज करता है अपना, अपना, अपना क्या कहते हैं, छल करता है, धोखा देके गायब हो जाता है, चेंज कर लेता है ना कलर, और इजी को पेड़ पे दिखाई नहीं देता। कमीलियन होता है। सर इसमें क्वेश्चन क्या आएगा? क्वेश्चन क्या आएगा? थोड़ा सा दिमाग लगाओ, थोड़ा सा इधर देखो सब लोग, सब लोग मुझे देखो, कमान, एक मिनट एक मिनट, सब मुझे देखो, मुझे देखो, मेरी आवाज आ रही है सबको, दिख रहा हूँ? चलो चलो चलो, अब मुझे देखो, एक मिनट एक मिनट, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो। How to tell wild animals है कि कौन सा वाइल्ड एनिमल्स कैसा है, यही है ना इसमें, इसमें ज्यादा कुछ नहीं ना। अब इसमें हमने पहचाने देख ली ना, बंगाल टाइगर कैसा होता है, लायन कैसा होता है, और लेपर्ड कैसा होता है, तीनों के पहचाने देख ली, है ना, स्किन उनकी बॉडी वगैरह की देख ली। और क्या देखा हमने, और क्या हमने देखा, क्रोकोडाइल को देखा, हाइना को देखा, वो क्या करते हैं, जो हंस के खाए वो हाइना, जो रो के खाए वो क्रोकोडाइल, है ना। फिर हमने कमीलियन को देखा, कमोफ्लाज करता है। कमोफ्लाज वर्ड इंपॉर्टेंट है कि नहीं, चेंजेस इट्स कलर्स इंपॉर्टेंट है कि नहीं। कमोफ्लाज मतलब छल करना, धोखा देना, है ना। क्या ये वाले अगर फीचर्स होंगे पहचान नहीं पाओगे, पहचान नहीं पाओगे, बिल्कुल पहचान लेंगे सर, इसमें क्या है, कुछ भी नहीं, प्लेन है। क्या इसके क्वेश्चन कर सकते हैं? हाँ सर, पोएटिक डिवाइस बता देना, आओ बता देता हूं। एलिट्रेशन बार बार क्या यूज हुआ है, रोमिंग राउंड, रा रा, और योर यार्ड याया। रेपिटेशन बार बार किसका हुआ है, लैप है, लैप का बार बार हुआ है, वेरी वेरी ऐसे वर्ड जो बार बार रिपीट हुए वो ये रहे। आयरनी क्या है इसके अंदर, a noble wild beast greets you, एक बड़ा वाइल्ड बीस्ट ग्रीट करता है आपको, आइए आइए, ये आयरनी है, कोई इतना बड़ा जानवर किसी का स्वागत थोड़ी करेगा। He will give you just one more caress, वो आपको एक और कैरेस देगा, मतलब आपको हग कर लेगा। Rhyme scheme A B A B C C, ये इसकी राइम स्कीम है। राइम स्कीम तो आप खुद भी बना लोगे और ये सारी चीजें भी अब आप खुद कर सकते हो। आयरनी ढूंढना, आयरनी मतलब एक ऐसा काम जो एक दूसरे के अपने आप में कंट्रास्ट हो, उल्टा होता है, बात कुछ हो रही हो और मीनिंग कुछ और निकल रहा हो और कंपैरिजन कुछ और हो रही हो। भाई कोई बड़ा नोबल बीस्ट आपको वेलकम थोड़ी करेगा, है ना, आपका दुश्मन आपको मिठाई थोड़ी खिलाएगा, ये क्या है, आयरनी है, है ना। एक मान लो एक, एक कोई फकीर है, कोई बैगर है, उसके पास करोड़ों रुपए, ये आयरनी तो है, है ना। चलो, क्या मेरे बच्चों, क्या मेरे बच्चों इसकी क्वेश्चंस की तरफ बढ़ जाए हम? हाँ सर, क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाओ, ये तो हमें बिल्कुल क्लियर हो गई है। सर एक बार प्रैक्टिस कराओ ना कमेंट में लिख के और कुछ क्वेश्चन से। हाँ मेरे बच्चे, मैं आपको प्रैक्टिस करा देता हूं। क्या बात कर दी मेरे बालक आपने, आ जाओ, बहुत बढ़िया बच्चों। 25,000 लाइक्स होने को हैं और मेरे बच्चों ने इतनी जल्दी इतने लाइक दिए, इतना प्यार दिया, मेरा तो दिल बाग बाग हो गया। हाँ, इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिली जाएगी। इसमें क्या है, हाँ। बच्चों क्वेश्चन है, how does the poet suggest that you identify the lion and the tiger. आप लायन और टाइगर को कैसे पहचानोगे? तो सीधा सा लिखना, ये जो पॉइंट्स है ना ये याद कर लेना, दो चार बार पढ़ लोगे बिना देखे लिख लेना, एक बार याद हो जाएंगे, याद हो जाएंगे। ये रहे, तो इसमें लिख देना एशियन लायन को टाइगर के में क्या डल येलो आईज होंगी उसकी, ब्राउन कलर इसकी नहीं, क्या सॉरी, रोर्स लाउडली करेगा, वायलेंटली करेगा, फ्राइटेंस टू डेथ है, ये किसकी पहचान है इसकी। बंगाल टाइगर की क्या पहचान है, to identify him to be eaten by him, ये इसकी पहचान हो गई। इसमें कई कई क्वेश्चन ऐसे बनते हैं कि इसमें जैसे लाइन वर्ड है और लायन वर्ड है, दोनों क्या करेक्टली स्पेलिंग, लाइन बोलना चाह रहा था लेकिन लाइन लिखा, जी नहीं लगाया, है ना। ऐसे लेफ्ट को लेफ्ट लिखना तो लेफ्ट लगा दिया, क्या ये करेक्टली स्पेल है? नहीं, लेकिन ये स्टैंजा की राइम स्कीम बनाने के लिए किया गया, तो ये बात आप बता देना। और क्वेश्चन देखो, क्वेश्चंस और देखता हूं, how to tell wild animals के। टाइगर इन द जू, देखो जानवरों वाली poems थी दोनों, टाइगर इन द जू और वाइल्ड एनिमल दोनों जानवरों के ऊपर थी। आप इसके क्वेश्चन में जल्दी जल्दी आंसर बताते जाओ। एमसीक्यूज देख लेना इसके, एमसीक्यूज क्वेश्चन बैंक आपको मैं दे दूंगा cbse का, वैसे वेबसाइट पे भी मिल जाएगा आपको cbse की, वो जरूर कर लेना। एक लेपर्ड कैसे बिहेव करता है जब वो किसी को देखता है, कैसे बिहेव करता है लेपर्ड? लेपर्ड कैसे बिहेव करता है? अटैक, क्या कहते हैं, अटैक अगेन एंड अगेन। ठीक, मुझे आप थोड़े थोड़े क्वेश्चन के आंसर बताते जाओगे। हाँ हाँ, अटैक अगेन एंड अगेन करता है, वो एकदम से लीप करता है, उसकी तरफ झपट पड़ता है और नहीं, और छोड़ता नहीं है अपने शिकार को। How can you identify an Asian lion या एशियन लायन जिसे बोलते हैं, और बंगाल टाइगर कैसे आइडेंटिफाई करोगे? दोनों के आइडेंटिफाई, बंगाल टाइगर कैसा माइटी वाइल्ड, आप मुझे बताओ कमेंट में, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, एशियन लायन और बंगाल टाइगर को कैसे आइडेंटिफाई करोगे? एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ भी है, आपके भी एग्जाम में आ सकता है, लिखो ना जरा कमेंट में क्या क्या मेरे बच्चे अभी के अभी प्रैक्टिस कर लो, अभी के अभी प्रैक्टिस कर लो। हाँ, कैसे आइडेंटिफाई करोगे बताना जरा। इसमें एक, एक चीज है, ए, एक क्वेश्चन है, which creatures would it be most challenging to distinguish between. ऐसे कौन से क्रीचर्स होते हैं जिनके बीच में फर्क करना मुश्किल होता है? तो क्रोकोडाइल और हाइना के बीच में फर्क करना मुश्किल होता है, आ, और उनको दोनों की पहचान क्या बताई गई कि जो हंस के खाए वो हाइना लकड़बग्गा, और जो, और जो, और जो रोके खाए वो कौन होगा? क्रोकोडाइल होगा। क्या मेरे सभी बच्चों को ये चीज समझ में आई? और क्या कह रही है? ठीक है, हाँ, और, और क्या जो भी चीजें छोटी मोटी रह जाती है ना, मैं क्वेश्चन के जरिए आप लोगों को बता देता हूं। Why are the hyena and the crocodile so peculiar? Peculiar का मतलब अनोखे क्यों है? वो हमें पता है कि एक हंस के खाता है और एक रोके खाता है। मेरे बच्चे ये याद करोगे ना, ये याद करोगे ना, एग्जाम में लिख के आओगे ना, ये इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, ये इस पूरी poem का सार है। क्या मैं आगे बढ़ जाऊं मेरा बच्चा, मैं आगे बढ़ जाऊं क्या? क्वेश्चन है। अच्छा, इस poem की टोन क्या है? ह्यूमरस है, मतलब इसमें हंसी मजाक ज्यादा किया गया है। इसके अंदर और क्या कही गई है? आयरनी बहुत कही गई है। आयरनी मतलब कि भाई भालू आपको गले लगा लेगा, शेर आपके अटक झटक पड़ेगा, वो आपको मतलब जिंदा, आपको उसे पहचानने के लिए आपको उसके द्वारा खाना पड़ेगा। ये सारे क्या है? ये ह्यूमर है।
तो how does the use of humorous elements in the poem contribute to its genre, के कंट्रीब्यूट क्या, मतलब इससे कुल मिला के ये कह रहा है कि ह्यूमर से कैसे पोएम बहुत अच्छी बनी है। तो भाई लिख देना कि हाँ भाई ये ह्यूमर था, यहाँ पे ऐसे ऐसे ह्यूमर यूज किया था जिससे पोएम को क्या बना दिया, इंटरेस्टिंग बना दिया, नॉलेजेबल बना दिया और, आ, इसको ब्यूटीफुल बना दिया, और पोएटिक डिवाइस बहुत अच्छे से यूज किए गए हैं। ये सारी बातें इसमें लिख देना, आंसर मिल, पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। सिग्निफिकेंस क्या है कि बियर हगिंग करेगा वेरी वेरी हार्ड पोएम में, उसका मतलब वो उसको हग करके मतलब मार देगा, उसकी जान ले लेगा, वो उसकी जान ले लेगा। एक क्वेश्चन है, what lesson can be inferred. Inferred मतलब होता है समझ में अपना निचोड़ निकालना, आप अपना ओपिनियन बनाना। पोएम से क्या निचोड़ निकालते हो आप कि इंपॉर्टेंस क्या है अंडरस्टैंडिंग और रिस्पेक्टिंग वाइल्ड लाइफ की। हाँ भाई सबके अपने अपने इनकी खासियतें हैं, फीचर्स हैं। All the animals have their different features, different traits and they are beautiful in their own view, in, uh, क्या कहते हैं, इन their own way, अपने ही तरीके में डिफरेंट है, ब्यूटीफुल है, है ना। एंड that make, और क्या होता है इससे, and that makes the wild life, uh, more interesting and, uh, क्या कहते हैं, फुल ऑफ, uh, फुल ऑफ एंथुजियाज्म या एक्साइटमेंट, है ना, कि इनकी वजह से जो वाइल्ड लाइफ है, जो जंगली दुनिया है, वो कैसी बनती है, खूबसूरत बनती है, रोचक बनती है। ये लिख सकते हो ना मेरे बच्चों, लिख पाओगे ना? अच्छा एक क्वेश्चन है, जरा इसका आंसर करके बताना। मैं इतना टाइम क्यों लगा रहा हूं आपके सारे क्वेश्चन कराने में, मैं चाहता हूं मेरे सभी बच्चे किसी भी तरह से पीछे ना हटें। भाई 25,000 लाइक्स हो चुके हैं, लगभग होने वाले हैं, बहुत अच्छा। मेरा फर्ज बनता है आपको ये चीज मेंशन करने का, भाई लाइक कर रहे हो, थैंक यू सो मच। बिना कहे मेरे बच्चे लाइक करते हैं। क्वेश्चन आ गया, मान लो भाई ये टाइगर इन द जू जो हमने पढ़ा था, a tiger in the zoo, a tiger in the zoo वाली जो पोयम है जो हमने पढ़ी थी, versus how to tell wild animals, ये दोनों है, ये दो पोयम है। How to tell wild any. अच्छा बच्चों मैं मुंह जबानी आंसर बताता हूं, लिख के नहीं बताता। आपने नोटिस किया, मैं जो, जो भी आपको आंसर क्वेश्चन के यहां बताता हूं ऐसे मुंह से बताता हूं, ये वाला पॉइंट लिख देना, ये ऐसे करना। मैं ऐसा क्यों करता हूं? मैं यहां भी तो करा सकता हूं, बोर्ड पे भी तो करा सकता हूं। ऐसा मैं क्यों नहीं करता? क्योंकि मैं क्या करता हूं, आपका टाइम सेव करता हूं। एग्जाम में आंसर कौन लिखेगा? एग्जाम में आंसर कौन लिखेगा? एग्जाम में आंसर आप लिखोगे, मेरे को नहीं लिखना। आप लिख के देखो, कमेंट में लिख के बताओ, ताकि आपकी मेमोरी में रहे मेरे बच्चे। ये क्या तरीका है? ये बेस्ट टीचिंग मेथड है कि अपने स्टूडेंट को जिसको आप सिखा रहे हो उसको इस लायक बनाओ, उसको इस काबिल बनाओ कि वो नॉलेज तो है, नॉलेज तो सबको होती है, नॉलेज के नंबर जीरो, याद रखना मेरी बात, नॉलेज का जीरो नंबर मिलता है। नंबर पता है किसके मिलते हैं? नॉलेज को एक्सप्रेस करने के।
नॉलेज को एक्सप्रेस करने के नंबर होते हैं। इंडियन आइडल में बहुत अच्छे अच्छे सिंगर जाते हैं, प्रेशर में आके नहीं गाना गा पाते, उनका सिलेक्शन नहीं होता। क्रिकेट के अंदर तुम्हें क्या लगता है, क्या विराट कोहली जैसा कोई क्रिकेटर भारत में और कोई नहीं रहा होगा जब विराट कोहली टीम में आए थे? नहीं, उनसे थोड़े कम सही, लेकिन टैलेंटेड तो बहुत लोग आए ना, ऐसा थोड़ी है। लेकिन क्या होता है जब इंटरनेशनल लेवल पे वो प्रेशर होता है, वहां वो डिलीवर नहीं कर पाते, वहां नहीं खेल पाते। तो तुम्हें भी मेरे बच्चे, तुम्हारा मैच है फाइनल 26 तारीख को, जहां तुम्हें खेलना है, पिच तुम्हारे लिए होगी, वो क्वेश्चन पेपर नाम की जो पिच होगी उस पर तुम्हें खेलना है, तुम्हें परफॉर्म करना है। मैं बाहर से देखूंगा, ऐसे करके देखूंगा, मैं यहां बैट लेके कितने लंबे छक्के मार लूं, कोई फायदा है? कोई फायदा नहीं है ना। मेरे सिक्स मारने से क्या है, सिक्स नंबर के छह नंबर के जो आंसर है वो तुम, तुम लेके आओ ना, तुम छक्के मारो ना या प्रैक्टिस मैच में, तो ताकि तुम वहां पिच पे अच्छा खेल सको। क्या मेरी सोच गलत है? अगर मैं ऐसा कर रहा हूं तो गलत है, है बताओ? क्या मैं अपने बच्चों को खेलने लायक बना रहा हूं, उनको, उनको सेल्फ इंडिपेंडेंट बना रहा हूं, क्या ये गलत है? है मेरे बच्चों, है ना? तो बच्चों खेलना तुम्हें है, ये तुम लिख के देखो। मेरा क्या है, मैं तो दस घंटे खड़ा हो जाऊंगा यहाँ पे, मैं दस घंटे भी आपको क्वेश्चन कराता रहूंगा, आप भी खुश रहोगे, मेरे को क्या है। लेकिन इसमें नुकसान पता है किसका है? आपका। आठ आठ घंटे यहां मैं खड़ा रहूं और सिर्फ बोलता रहूं, बोलता रहूं, आप सुनते रहो, सुनते रहो। नॉलेज यहां से कोई फायदा नहीं है। आप खुद अपने हाथ से लिख लिख के प्रैक्टिस करो, कमेंट कर कर के प्रैक्टिस करो, उसका फायदा है, क्योंकि एग्जाम में वही लिखोगे। चलो मेरे बच्चों, अच्छा अच्छा ये सारी बातें ना तुम्हें अगर इनका, आप बच्चों को लग रहा होगा सर पोएम के उसमें पढ़ाओ ना, आगे बढ़ाओ, ये बात क्यों बता रहे हो? पता है क्यों बता रहा हूँ, क्यों बता रहा हूँ? ट्वेल्थ क्लास वालों से पूछो, मेरी एक एक बात उनको याद आ रही है। जिसने फॉलो किया उस वो तो खुश है ही, उसका तो बहुत अच्छा पेपर चला गया, कमाल कर दिया, धमाल कर दिया उसने। जाके कमेंट देख लो ना, कम्युनिटी पे मैंने पोस्ट डाला हुआ है, जाके देख लो, वहां पे कम से कम दो ढाई हजार कमेंट हुए हुए हैं। जाके बच्चों का देखो ना एक्सपीरियंस। जिन्होंने मेरी बात नहीं मानी ना, खून के आंसू रो रहे हैं वो लोग, खून के आंसू रो रहे हैं, क्योंकि नॉलेज उनको थी, एक्सप्रेस नहीं कर पाए। क्यों? आठ घंटे तो आप बस दूसरे को सुन रहे हो, बस फायदा क्या? आपने अपने हाथ से कितना लिख के देखा वो बताओ। टाइम मैनेजमेंट, आंसर लिखना, ये आर्ट होती है। आज बच्चों थोड़ी सी काम की बात थी, बता दिया मैंने। चलो अब इन दोनों के बीच क्या पूछा है, दोनों के बीच की कंपैरिजन करके बताओ। क्या नहीं लिख सकते मेरे बच्चे? क्या मेरा बच्चा नहीं लिख सकता? वो जो पॉइंट मैंने इसमें कराया नहीं लिख सकता क्या? है छोटे छोटे सेंटेंस बना के नहीं लिख सकता कि क्या किया गया है? और टाइगर इन द जू में क्या बताया गया है? Life of a tiger in the zoo. क्या ये बात नहीं लिखोगे? शुरुआत यहां से नहीं करोगे? हैं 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 and in poem, in poem how to tell wild animals, wild wild animals में क्या बताया गया है? क्या बताया गया है? क्या बताया गया है? फीचर्स या कैरेक्टर्स, है ना, of different wild animals in a very humorous way, humorous tone के अंदर बताया गया। क्या नहीं लिख सकते और फिर पूरा एक्सप्लेन नहीं कर सकते हो कि जो टाइगर इन द जू में है क्या क्या बताया गया कि एक टाइगर अकेला रहता है, अलोन है, वो सारी बातें नहीं लिखोगे कि वो गांव में नहीं है, he should be, he should be in the forest but he is not in the forest, he should be sitting at the edge of the river and, and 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 और क्या करना चाहिए उसको, और क्या करना चाहिए, looking for his prey but he is not doing so because he is confined, he is confined, he is confined. और क्या था, और क्या था, he this is the enslavement of animals by selfish humans, but but in in contrast, in opposite, opposite में क्या है, how to tell wild animals, उसमें हमें क्या स्टोरी बताई गई है, the lives, the lives of different wild animals, their different characters are shown in the poem how to tell wild animals very humorously, है ना ये, हाँ है ना, ये बताया गया ना कि दे, अ, क्या बताया गया, डिफरेंशिएशन बताया गया किस किस के बीच में, कि टाइगर में क्या फर्क है, डिफरेंशिएशन या डिफरेंस समझ पा रहे हो, डिफरेंस समझ पा रहे हो, डिफरेंस मतलब फर्क, डिफरेंस। इस तरह क्वेश्चन छह नंबर में कर पाओगे मेरे बच्चे, डर जाओगे क्या? नहीं सर डरते नहीं है, यहां से करेंगे, यहां से आता है पूरा, आता है पूरा का पूरा करेंगे सर, मैं नहीं डरती, मैं class 10th की बच्ची हूं, मैं नहीं डरती, मैं अपने सर से पढ़ के आई हूं। क्या मैं अपनी अगली पोएम की तरफ बढ़ जाऊं मेरे बच्चों, क्या इजाजत है मुझे, क्या इजाजत है मुझे? मेरा बच्चा आज मैं तुम लोगों की वजह से कुछ खा पी नहीं रहा, मैं तुम्हारी वजह से कुछ खा पी नहीं रहा, मैं तुम्हारी वजह से कुछ खा पी नहीं रहा, क्योंकि तुम लोग बुरा मानते हो। जब मैं कुछ पीता हूं तुम एएसएमआर कहते हो, एएसएमआर लिख के भेजते हो मुझे, हैं, एएसएमआर लिख के भेजते हो। छोड़ो छोड़ो, मैं नाराज हो गया, मुझे गुस्सा आ गया, तुम खा पी नहीं रहे, मैं, मैं नहीं पढ़ाऊंगा भाई, मैं नहीं पढ़ाऊंगा, मैं तो कैचम कैच खेलूंगा, मैं नहीं पढ़ाऊंगा, बस बस बहुत हो गया, तुम मेरे को बहुत परेशान कर रहे हो, तुम मुझे बहुत परेशान कर रहे हो, मैं अपनी बॉल से खेलूंगा, मैं अपनी बॉल से खेलूंगा, मैं अपनी बॉल से खेलूंगा, मैं अपनी बॉल से खेलूंगा। हाँ हाँ, अरे अरे बॉल कहां गई मेरी, अरे अरे चली जा रही है, कोई रोक लो उसको, अरे मेरी बॉल को रोक लो कोई, कोई मेरी बॉल को रोक लो, अरे कैसे जा रही है, अरे दूर चली गई, अरे मेरी बॉल थी ये तो, कहो मुझसे दूसरी बॉल ले दो,
दूसरी बोल
नहीं दूसरी नहीं चाहिए, वही बॉल चाहिए, वो मेरी थी, अपनी थी, नहीं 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 दूसरी नहीं, अब मत बोलना ये बात, दूसरी बॉल ले लो, वो बॉल मेरी थी, अपनी थी, वो चली गई खेलते खेलते, कब चली गई मुझे पता नहीं चला, मैं, मैंने लॉस कर दिया, अपनी बॉल को लॉस किया, तकलीफ हो रही है मुझे, बहुत प्यार था मेरे को, बहुत लव था अपनी बॉल से, चली गई।
कोई नहीं कोई नहीं दूसरी ले
पहली बार मुझे एहसास हुआ किसी चीज के खोने का, मेरी प्यारी बॉल चली गई, क्या करूं अब मैं? कोई मेरी हिम्मती बना दो, कोई कोई मुझे तसल्ली दे दो। नहीं दोगे क्या? ना तुम कहाँ दोगे, तुम तो ही जालिम, तुम तो मुझे खाना पीना भी नहीं करने देते, तुम तो, तुम तो, तुम मत कुछ बोलो, तुम तो बस ये कहते रहोगे आपके बाल नकली हैं, मेरी गहरी जो मेरी घनी घनी जुल्फों से ना तुम लोग तो सिर्फ, सिर्फ तुम सिर्फ जेलेसी करते हो, तुम्हारे मन में आइस है, fire and ice Robert Frost वाले आदमी हो तुम भाई। तुम रॉबर्ट फ्रॉस्ट के वो जो फायर एंड आइस था ना, आइस से पूरी दुनिया तबाह होगी, ऐसे ही तबाह होगी। तुम्हें जेलेसी है, तुम्हें ना जेलेसी है, आइस है तुम्हारे अंदर मेरे लिए, मेरे बालों को देख के जलते हो तुम, है ना। फायर एंड आइस वाला है तुम्हारा हिसाब किताब, है ना। हाँ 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 हाँ, मेरी बॉल खो गई, तुमने मेरे को तसल्ली नहीं दी। बच्चों जो पोएम पढ़ने वाले, बॉल पोएम पढ़ने वाले, हम लोग क्या पढ़ रहे? बॉल पोएम पढ़ने वाले। बॉल, बॉल क्यों पढ़ने वाले? मेरी बॉल तो खो गई ना, चलो बॉल खो गई मेरी, मेरी बॉल खो गई, मुझे तकलीफ हो रही है। ऐसे ही बॉल खोती है एक बच्चे की, बच्चे की बॉल खोती है, इसी के ऊपर पोएम है। क्या सच में बॉल खोती है क्या? क्या सच्ची में बॉल खो जाती है? नहीं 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 नहीं, बॉल का मतलब है जिंदगी की ऐसी चीजें, ऐसी चीजें जो हमारे, हमारे दिल के बड़े करीब होती हैं। क्या तुमने भी किसी को खोया मेरे दोस्त? क्या कोई तुम्हारा अपना भी तुम्हें छोड़ के चला गया? क्या कम उम्र में, एकदम इस नादान उम्र में भी तुम्हारा भी दिल टूटा है क्या? ऐसा कभी हुआ वैसे ईमान? अरे मेरा मतलब सिर्फ वही नहीं था, तुम तो बस प्यार इश्क और मोहब्बत पे आ जाते हो। अरे हो सकता है वीडियो गेम तुम्हारा खराब हो गया हो, तुम्हारा मोबाइल टूट गया हो, तुम्हारी साइकिल में पंचर हो गया हो, वो बिल्कुल टूट गई हो, एक्सीडेंट हो गया हो साइकिल का, वो तबाह हो गई हो, बिल्कुल खत्म हो गई हो, तुमसे दूर चली गई हो। हो सकता है तुम्हारा बहुत गहरा दोस्त था अंकित, अंकित शर्मा तुम्हारा दोस्त था मान लो, अंकित कहाँ गए तुम अंकित, और वो चला गया देहरादून शिफ्ट हो गया, तुम रहते हो बिहार, है ना, ऐसा भी तो हो सकता है ना, तुम रहते हो दिल्ली, वो लड़का बाहर पढ़ने चला गया उत्तरांचल, है ना, ऐसा भी तो होता है। तो क्या तुम, तुम मुझे बताओ, तुम लोग मुझे बताओ, तुम्हारी लाइफ में फर्स्ट टाइम ऐसा कब आया था जब तुमने अपनी कोई चीज खोई थी? हुआ तो होगा ना फर्स्ट टाइम। अ, मैं अपना बताऊं, मैंने अपनी लाइफ में फर्स्ट टाइम क्या खोया था? अ, मैंने एक पेट पाला था, वो, वो बेचारा मर गया था, तो मैंने फर्स्ट टाइम उसको खोया था। तो ऐसा होता है जब हमें लाइफ में पहली बार दुख का पता चलता है कि दुख क्या होता है, तो वही उसी के बारे में बात कर रहा है हमारा पोइट, उसी के बारे में हमारा पोइट बात कर रहा है मेरे बच्चों। हाँ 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 मेरे बच्चों, आ जाओ आ जाओ, जल्दी से देख लेते हैं इसको, आ जाओ जल्दी से देखते हैं। बॉल पोएम जॉन बेरीमैन ने लिखी और कमाल की पोएम है भाई, इसको तो याद करने की भी जरूरत नहीं है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, पहले इसकी पोएम को मैं दिखाई देता हूं, पढ़ के सुना देता हूं। स्टैंजा से देखते ही हम समझ जाएं, इस तरह से पढ़ रहे हैं हम लोग। अच्छा इसका स्टैंजा मैंने कराया नहीं था क्योंकि ये बहुत सिंपल सा था, वो उसकी एक्सप्लेनेशन से ही तुम्हें समझ में आ गया होगा। एक बार नजर मार लेना, नजर मार लेना मेरे बच्चों। बॉल पोएम, हाँ आ जाओ आ जाओ देखते हैं। हाँ, What is the boy now who has lost his ball? What is it to do? I saw it go merrily bouncing down the street and then merrily over there. Uh, it is in the water. वो उस बच्चे का क्या जिसकी अभी अभी बॉल खोई है, मैंने देखा है। कौन, किसने देखा है? पोइट ने देखा है कि वो बॉल ऐसे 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 ऐसे, अ, ऐसे ऐसे ठप्पा खा के ना ऐसे उछलती हुई खुशी खुशी। मैरिली का मतलब यहाँ क्या है? मैरिली का मतलब खुशी खुशी, खुशी खुशी बॉल चली गई, चली गई और बच्चा रो रहा है, पानी में चली गई। No use to say oh dear Oh, there are uh, no, no use to say, oh, there are other balls. An ultimate shaking grief fixes the boy as he stands rigid, trembling, staring down. Uh, कोई फायदा नहीं है कहने का कि अरे यार कोई नहीं, दूसरी बॉल्स भी तो है, मुझे भी तो कहा था ना इन्होंने भाई साहब ने कि दूसरी बॉल्स है, कोई नहीं दूसरी आ जाएंगी। नहीं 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 नहीं, कोई फायदा नहीं है। क्यों फायदा नहीं है भाई? क्योंकि, क्योंकि जो दूसरी बॉल्स है उन, वो, वो चीजें इमोशंस कनेक्ट है हमारी उस बॉल से, वो खत्म हो गई है। मैं अभी स्टेंजा वाइज समझा रहा हूँ, स्टेंजा वाइज इसलिए समझा रहा हूँ ताकि तुम्हारे सामने एग्जाम में अगर इस तरह का स्टेंजा आए तो तुम उसको समझ पाओ, ठीक है। एक्सप्लेनेशन अच्छे से अभी क्या एग्जाम में लिखना है वो अलग से बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसको देखते हैं। हाँ, यहाँ जो जो वर्ड है ना वो तुम्हें क्लियर कर रहा हूँ। मैरिली का मतलब क्या है? खुशी से। अगर एग्जाम में आ जाए कि मैरिली का यहाँ पे मीनिंग क्या है, हैप्पीनेस और सैडनेस, तो तुम तो लिख दोगे कि बॉल की स्टोरी थी, बॉल खोई थी, तो तुक्का मारता हूँ सैडनेस लिख दूंगा। है, यही चल रहा है तुम्हारे दिमाग में, यही चल रहा है ना। नहीं, मैरिली का मतलब यहाँ खुशी है, मैरी क्रिसमस बोलते हो ये वही है। हाँ, इसलिए तुम्हें बता रहा हूँ, तो इसलिए पैराग्राफ वाइज स्टैंजा वाइज सिखा देता हूँ मैं तुम्हें। हाँ, an ultimate shaking grief fixes the boy as he stands rigid, rigid खड़ा है एकदम से, ना हिल रहा ना डुल रहा, ट्रेम्बलिंग हो रहा है, स्टेयरिंग डाउन करते हुए। All his young days into the harbour where his ball went. I would not intrude in him. अब मैं इंट्रूड नहीं करूंगा, मतलब मैं उसमें दखल अंदाजी नहीं दूंगा, उसको मैं नहीं कहूंगा कि भाई नई बॉल आ जाएगी। A dime another ball is worthless. इसको टेन सेंट बोलते हैं, टेन सेंट मतलब जो अमेरिकन करेंसी है उसके वो है कि दस रुपए की तो थी, मैं ये भी तो कह सकता हूँ, मैं नहीं कहूँगा ऐसा। Now he senses first responsibility in a world of possessions. ये जिंदगी में इसकी पहली, पहली बार इस जिम्मेदारी का एहसास उठाएगा जहां पर हमारे जो पोजीशंस होते हैं, हमारी बिलोंगिंग्स होते हैं, हमारी जो चीज़ें होती हैं, हम उनको लूज कर देते हैं। फर्स्ट टाइम इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी का पता चल रहा है उस वाली। He senses first responsibility in a world of possessions, people will take balls, balls will be lost always. लोग तुम्हारी चीजें छीन लेंगे, जो बॉल्स होंगी वो हमेशा तुमसे दूर जाएंगी। बॉल्स यहाँ क्या है? चीजें, आपके इमोशनल चीजें, आप जिनसे प्यार करते हो वो, वो इंसान भी हो सकते हैं, चीजें भी हो सकते हैं। Balls will be lost always, little boy, and no one buys a ball back, और कोई भी बॉल को वापस नहीं लाता है। मनी इज एक्सटर्नल, मनी दूसरी चीज है। He is learning well behind his desperate eyes the epistemology of loss. Epistemology of loss एक, एक तरह की नॉलेज, इस नॉलेज का मतलब है यहाँ द नॉलेज ऑफ लॉस एक तरह का, इसको, इसको ऐसे पढ़ते हैं। How to stand up knowing what every man must one day know and most know, know many days how to stand up. और आज पे उसको पहली बार एहसास होगा जो सब लोगों को पता चलता है कि एक ना एक दिन उनको सच्चाई का सामना करना पड़ता है कि जो उनके बिलोंगिंग्स होते हैं, जो उनके बॉल्स होते हैं, वो खोने ही हैं, और उनको इसकी आदत डालनी है कि कोई चीज़ उनसे जब खो जाती है तो उनको कैसे स्टैंड रहना है, कैसे फर्म रहना है, कैसे खुद को संभालना है, स्ट्रांग रहना है, है कि नहीं। हम्म। नॉलेज ऑफ लॉस, लॉस क्या होता है, उस पहली बार तुम्हें उस चीज़ का एहसास करना है। So this is the first time, uh, the boy has lost something, something of, uh, his own, जो उसकी थी, द पोजीशंस, जो पोजीशंस थे जो उसके थे, जो बिलोंगिंग्स जो उसकी थी, वो उसने फर्स्ट टाइम लूज करी थी, तो उसको पहली बार एहसास हो रहा है। क्या ये स्टैंजा क्लियर है बच्चों? स्टैंजा देख के समझ में आ जाएगा। आओ अब एक एक बात का बारीकी से मतलब देख लेते हैं। आ जाओ आ जाओ मेरे बच्चों, जल्दी से आ जाते हैं बिना देरी के। बॉल पोयम जॉन बेरीमैन ने लिखी है, आप इसको पढ़ लेते हैं। हम्म।
अ लिटिल बॉय, ये तो देखो बता तो मैंने सारा ही दिया, लेकिन अब एक सिलसिलेवार तरीके से ये क्या है, ये लाइंस क्या है, जरा कमेंट में बताना, ये मैंने क्यों लिखा है आपके लिए। क्या मैंने बहुत लंबा चौड़ा लिखा है एक्सप्लेनेशन है? नहीं, लंबा चौड़ा एग्जाम के दो दिन बाद तुम याद करके नहीं लिख पाओगे, नहीं याद कर सकते इतना, आप छोटा बच्चा हो, मेरा मुन्ना मुन्ने बालक हो भाई आप। आपके लिए मैंने चार पांच लाइन छह लाइन सिर्फ मेन मेन मोटी मोटी क्यों लिखी है, जरा बताना कमेंट में। क्या करोगे इसका, क्या करोगे इन लाइंस का, क्या करोगे बताना जरा। हाँ, एग्जाम में लिख के आओगे याद करके मेरे बच्चों। आओ शुरू करें क्या? मेरा जरा गला थोड़ा सूख रहा है, क्या मैं पानी पी सकता हूं? हम्म। बच्चों तुम मेरा दिल दुखा के खुश क्यों होते हो? बॉल पोएम का हाल और मेरा हाल सेम है, मेरी बॉल खोई है। बच्चा पूछ रहा है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, देखते बच्चों। हाँ, a little boy playing with his ball, एक बच्चा है अपने बॉल से खेल रहा है, गॉट लॉस्ट, वो लॉस्ट हो जाती है, खो जाती है। Boy thinking how to retrieve the ball, कि वो बॉल को रिट्रीव कैसे किया जाए, उसको वापस कैसे लाया जाए। Poet had witness the ball, poet क्या, हम्म। हाँ तो मैं रुक गया था, मैं रुक गया था, परेशान मत हो, लेग हल्का फुल्का हुआ था, मैं खुद रुक गया था। हाँ तो क्या था, पोएट हैड विटनेस, पोएट ने विटनेस किया था, पोएट ने क्या था, वो वहां पे गवाह था, वो देखा था उसने कि बॉल स्ट्रीट से ऐसे जाती जाती कहां चली गई थी, पानी में चली गई थी, वाटर में चली गई थी। फिर क्या वो poet did not console him saying, console नहीं किया, कंसोल नहीं किया, कंसोल मतलब कंसोल करना, मेरी कोई चीज खो गई तुमने मुझे कंसोल नहीं किया, कंसोल मतलब किसी को हिम्मत बंधाना, सांत्वना देना। ये वर्ड एग्जाम में लिख के आओगे कि poet, poet did not console the boy, poet ने बॉय को कंसोल नहीं किया, ये कहते हुए कि other balls are available as he knows nothing can soothe him. Soothe him मतलब उसको खुश करना, nothing can make him happy, ऐसे भी लिख सकते हो, है ना, ऐसे भी लिख सकते हो, क्योंकि पोएट जानता था। पोएट ने, दोबारा से सुनो, पोएट इंपॉर्टेंट लाइन है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा क्या कि पोएट ने बॉय को कंसोल क्यों नहीं किया, why did the boy not, why did the poet not console the boy. तो आपका आंसर क्या होगा कि भाई the poet did not console the boy because he knew, वो जानता था कि other balls are available but that They will not console the, they will not soothe या they will not make him happy, वो उसका हैप्पी नहीं कर सकते हैं। That nothing can soothe him, ये वाली लाइन भी बिल्कुल सही है। सूद हिम क्यों लिखवाइए, थोड़ी मुश्किल लाइन क्यों लिखवाइए? जब ये सूद वर्ड लिख के आओगे तो इंप्रेशन अच्छा जाएगा, इंप्रेशन के नंबर है। मेरे बच्चा लिख के आएगा ना, लिख के आएगा ना, ये सूद वर्ड जरा कमेंट में सब लोग ये सूद वर्ड लिखो ना, याद रह जाएगा। जरा स्पेलिंग के साथ सही लिखो ना सारे, जितने बच्चे, अभी कितने बच्चे हैं अभी 12,000 प्लस ऑलमोस्ट 13,000 बच्चे हैं जुड़े हुए। क्या मैं 13,000 कमेंट्स नहीं देख सकता? सब लोग अपने कीपैड पे सूद, सूद लिखो, कीपैड पे लिखो सूद, कंसोल और सूद वर्ड लिखो, याद रहेगा। अभी याद करेंगे ना हम, अभी याद कर लेंगे यार, नहीं छोड़ेंगे बाद के लिए। अच्छा, boy standing helplessly, gloom, gloom, boy gloom है, ग्लूम उदास, ग्लूम, बॉय क्या है, ग्लूम है, thinking about the days when he used to play. Boy वहां पर ऐसे खड़ा हुआ है, ऐसे मेरी भी तो बॉल गई थी, मैं भी तो ऐसे खड़ा हुआ देख रहा था। बॉय क्या है, ग्लूम है, ग्लूम है, और क्या, thinking about the days when he used to play, कि बॉय उस बॉल के बारे में सोच रहा है जब वो उसके साथ खेलता था। यानी जब हम अपनी कोई चीज खो देते हैं तो हम क्या सोचते हैं कि जब वो चीज हमारे पास थी तो हम उसके साथ कितना खुश थे। अरे यार क्या पोएटिक लाइन है, क्या लाइन है, किसी फिल्म में होनी चाहिए थी ये लाइन, और ये लाइन मेरे मुंह से निकली है। हाँ, उस, उस, इस लाइन को भाई कहीं लिख दो, इसका कॉपीराइट करा लेता हूँ, पेटेंट करा लेता हूं मैं। क्या लाइन है कि मैं सोच रहा हूं कि जब वो चीज मेरे पास थी तो मैं उसके साथ कितना खुश था। ओ हो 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 हो, क्या, क्या कह दिया, क्या कह दिया। जब हम किसी चीज को खो देते हैं, खोने के बाद हमें उसकी कीमत का एहसास होता है। ओहो क्या लाइन आई एक और जबरदस्त बच्चे। तो बॉय क्या सोच रहा है, इट्स स्टैंडिंग हेल्पलेसली, वो हेल्पलेसली है, हेल्पलेसली क्या कर रहा है, ग्लूम है बच्चा, ग्लूम, मेरे बच्चा ग्लूम भी लिखो ना, याद रह जाएगा, हाथों से लिख के निकालो। ग्लूम, बॉय क्या है, बॉय क्या है, कंसोल नहीं किया पोइट ने उसको, बच्चा ग्लूम है, सूद नहीं कर सकता बच्चे को कोई, है ना। और उसके बाद boy standing helplessly, helplessly standing खड़ा हुआ है, thinking about the days when he used to play with the balls, जब वो अपनी बॉल के साथ खेला करता था, वो इन दिनों के बारे में सोच रहा है। क्या मेरे बच्चों को बॉल पोएम का मीनिंग नहीं पता? सर सब कुछ समझ में आ गया। या बॉल किसको दिखा रहा है? Past childhood days and memories, जो हमारे जो बच्चे के चाइल्डहुड के डेज थे उनकी मेमोरीज को दिखा रहा है, या हमारी बिलोंगिंग्स को दिखा रहा है। क्या चीज? बॉल, ठीक है। Time has come for the boy to learn responsibilities, toughest lesson of life, harsh realities of life. अब ये क्या है, टाइम आ गया है, वक्त आ गया है जब वो बॉय इस चीज का एहसास करे जो टफेस्ट लेसन है लाइफ का। टफेस्ट लेसन क्या है? That you tend to lose your things, you tend to lose your people, you tend to lose your belongings, your possessions, and that is the harsh, harsh reality of the life. Harsh मतलब जो कि दर्दनाक है, जो कि अच्छी नहीं लगती, but this is the reality, the and the harsh reality of the life. क्या है harsh realities of the life? के क्या है कि that one day we all will lose our loved things, one day we all will lose our loved things. आज आप डियर सर से पढ़ रहे हो, मजा आता है आपको, एक दिन ऐसा आएगा कुछ साल बीत जाएँगे और कुछ साल बाद हो सकता है अगर मैं यहाँ इस दुनिया में ना रहूँ फिर क्या करोगे। तो वन डे हम सबको जाना ही होता है, तो आप मुझे खो दोगे, है ना। ऐसा तो हो सकता है, सोच के देखो, सोच के देखो। ऐसे ही आपको किसी और चीज से प्यार हो सकता है, लेकिन वो चीज एक ना एक दिन आप उसको खो ही देते हो। खासतौर से यहाँ पे ना लोगों के बारे में कहीं ना कहीं जो पोइट है जिक्र कर रहा है, जो पोइट है वहाँ किसको कह रहा है, चीजों को तो इतना नहीं कह रहा, और चीजों के माध्यम से वो कहीं ना कहीं इंसानों के ही तरफ इशारा कर रहा है कि जो हमारी लव्ड थिंग्स होती है हम उन्हें खो देते हैं। जो हमारे पेट्स होते हैं या हमारे दोस्त होते हैं, रिश्तेदार होते हैं, वो खत्म हो जाते हैं, दूर चले जाते हैं, उनके बारे में बात कर रहा है, है ना। तो नहीं, मैंने अपना एग्जाम्पल इसलिए दे दिया, ज्यादा ना सेंटी मत हो, मुझे पता है तुम कोई ऐसा प्यार व्यार नहीं करते, तुम लोग ना बहुत चालू हो, बहुत बदमाश हो रहे हो तुम लोग। अपना एग्जाम्पल इसलिए दे दिया कि तुम्हें समझ में आ जाए बस, और कुछ नहीं। हाँ ठीक है, वरना तुम मेरा ख्याल रखते हो, कौन सा तुमने मेरे घर पे खाना भिजवा दिया, कौन सा स्विगी भिजवा दिया, जोमेटो करा दिया, तुमने एक बार भी कहा कि सर आज आपने एक बिस्किट नहीं खाया, एक बिस्किट नहीं खाया, आपका गला भी आज निकलने के लिए राजी नहीं, तुमने कौन सा मुझे जूस भिजवा दिए, कौन सा तुमने गरम गरम चाय मेरे लिए भिजवा दी, कुछ ना किया तुमने, रहने दो, झूठा प्यार मत दिखाओ, इधर आ जाओ, बॉल की तरफ आ जाओ, तुम सबके सब ना बॉल ही हो, तुम भी बॉल हो, हम भी बॉल हैं। बॉल क्या लव्ड थिंग्स है। अरे मेरे बॉलो क्यों टेंशन ले रहे हो, मजाक कर रहा हूँ। हाँ मेरे बोलो, हाँ मेरे बोलो, लव्ड थिंग्स, बॉल्स क्या लव्ड थिंग्स, मेमोरीज, मेमोरीज हमारी, हमारी लव्ड थिंग्स। तो क्या है, past childhood days and memories are the balls in the poems. और उसका मेटाफोरिकल मीनिंग क्या है, metaphorical meaning is the loved things need to, need to take care of our favourite things and move forward. तो ये क्या दिखा रहा है यहाँ पे कि मैच्योरिटी कब आती है किसी भी इंसान के अंदर, when he starts, when he starts to, uh, accept that one day he will lose his या हर लव्ड थिंग्स। जब वो अपनी जिंदगी में कुछ लूज कर देता है या एक्सेप्ट कर लेता है कि he will have to lose his favourite things in his life, that is the time when a person becomes matured. Is it clear? बच्चों मैं इतनी english क्यों बड़बड़ा रहा हूं, मैं english क्यों बोल रहा हूं आपके सामने? सर आप पहले तो ऐसा नहीं थे, आप english में क्यों बोल के दिखा रहे हो? क्योंकि बच्चों यही लाइंस, यही लाइंस आपको अपने भी दिमागों में चलानी है, ये आपको आंसर में लिखनी है। आपके पेपर अब इतने, इतने स्ट्रेट फॉरवर्ड पेपर नहीं है कि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लो और आप रट्टा मार के आंसर लिखो। मेरा हर बच्चा, हर बच्चा इतना समझदार इस सेशन के बाद होगा कि उसके मन में वर्ड्स होंगे, उसके माइंड में वर्ड्स होंगे, वो लिख के देखेगा रफ कॉपी पे और वो सारी लाइंस वो उस क्वेश्चन में लिख के आएगा जो उसने पहले नहीं देखा होगा, जो आपकी पोएम से बाहर के क्वेश्चन होंगे, जो किसी को भी नहीं पता कि कहां से आएँगे। उन क्वेश्चन को भी फिर आप अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओगे, क्योंकि आपको आता है ना क्या लिखना है। हार्श रियलिटी या क्या है लाइफ की, क्या है लाइफ की हार्श रियलिटी।
टफेस्ट लेसन क्या है कि के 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 वी ऑल, हम सबको लूज करनी पड़ती है अपनी love thing. Is it clear? क्या मैं आगे बढ़ जाऊं? मैंने बहुत समय दे दिया, मैंने बहुत समय दे दिया इस, इस वाली पोएम को। क्या इसके पोएटिक डिवाइस देख लें? हाँ मेरे बच्चों पोएटिक डिवाइस देख लेते हैं। इतने मुझे बताओ ना, मुझे क्वेश्चन का आंसर आप मुझे करो, आप मुझे करो, आप मुझे करो, आप मुझे करो कि other balls, other balls poet ने नहीं दी बच्चे को, क्यों नहीं दी? उसका आंसर लिखना english में, पेपर में आया हुआ है, आप पेपर में बैठे हो, क्या लिखोगे? पोइट ने अदर बॉल्स नहीं दी या अदर्स बॉल के लिए नहीं कहा बच्चे को, क्यों? क्यों? आप आंसर लिखो, क्या दो तीन पॉइंट बना के लिखोगे? मान लो चार नंबर का क्वेश्चन है, बताओ क्या लिखोगे? जल्दी से, जल्दी से सब बच्चे, हाँ मेरे सब बच्चा लिखेंगे, हाँ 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 मेरे बाबू लिखो लिखो, very good very good, going well, हाँ हाँ बहुत बढ़िया, लिखो लिखो सब लोग। क्यों नहीं दी उसने? क्या याद किया हमने? हाँ सूद वर्ड यूज किया, हाँ they can not soothe him, very good. और क्या होगा? मैं एलिट्रेशन कराता हूं भाई, बॉल बॉल बाबा की आवाज है, यहां भी बाबा की आवाज है, ये सब एलिट्रेशन है। symbolism किसका? बॉल, बॉल से बॉयज की चाइल्डहुड और मेमोरीज को दिखाया गया है, ठीक है। अच्छा बार सर आप बोल रहे हो बॉल का मतलब हमारी लव्ड थिंग्स होती हैं, और फिर यहाँ बॉयज चाइल्डहुड भी बोल रहे हो, दोनों का मतलब क्या हुआ? हाँ हाँ हाँ, लिटरल मीनिंग तो बॉयज का चाइल्डहुड और मेमोरीज है, है ना, लिटरल मीनिंग जो पोएट, पोएम के हिसाब से, जो कि हमें लिख के भी आनी है एग्जाम में। साथ ही एक इसका मेटाफोरिकल मीनिंग भी है जो हम सबकी लाइफ के लिए, इंसानों के लिए, उसका मतलब, बॉल का मतलब हमारी फेवरेट थिंग्स, हमारे बिलोंगिंग्स, हमारे पोजीशंस, जो हमारा है। हाँ, और इसमें रेपिटेशन कौन सा वर्ड बार बार रिपीट हो रहा है, तो स्टैंजा देखो, देख लो कौन सा वर्ड बार बार रिपीट हो रहा है। What word bar bar use हुआ है, बॉल बॉल वर्ड बार यूज हुआ है, नोइंग बार बार यूज हुआ है, नो और नोइंग। राइम स्कीम क्या है? फ्री वर्सेस की कोई लय नहीं है। ऐसी एक दो ही पोएम होती है, वैसे बहुत ज्यादा नहीं होती जिनकी कोई राइम ना हो, तो इसमें कोई राइम नहीं बनना ना, आजा लाजा छाजा, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है इसके अंदर, ठीक है। तो ये बॉल पोएम हमारी यहाँ पे खत्म हुई। सर इसके कुछ क्वेश्चन करा दो, इसके कुछ क्वेश्चन करा दो सर। हाँ मेरे बाबू मैं करा देता हूँ, मेरे प्यारे बच्चों मैं अब इसके क्वेश्चन कराता हूँ। आप, आप एक बार नजर मान लो इस पर, चीजें याद कर लो, फिर हम इसके क्वेश्चन करते हैं, बहुत जल्दी से इसके क्वेश्चन करते हैं। आओ आओ सब बच्चे इधर आ जाओ। हाँ जो साथी अभी जुड़े हैं मैं उन सभी से कहना चाहूंगा कि बच्चों हम बॉल पोएम जस्ट खत्म करके बैठे हैं, अब इसके बस क्वेश्चन देख रहे हैं, बस इसके क्वेश्चन देख रहे हैं। अगर आपको मजा आ रहा है, सेशन अच्छा लग रहा है, आपको अच्छा फील हो रहा है, तो अगर चाहो तो लाइक कर सकते हो सेशन को, अगर नहीं किया लाइक के बटन को छू दो और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो भाई, ताकि उनको भी पता चल जाए कि हम लाइव कर रहे हैं। बहुत सारे बच्चों को तो अभी पता भी नहीं कि मैं यहाँ पे लाइव पढ़ा रहा हूँ पोएम। तो अगर आप इसको लाइक कर दोगे ना, सेशन को लाइक करोगे तो उन तक भी पहुंच जाएगा। तो मैं अपने लिए ही नहीं कहता, मैं उन बच्चों के लिए भी कहता हूं जिनको नहीं मालूम है, तो आप दूसरे का भी फायदा कर सकते हो। हो सकता है आपके ऐसे करने से, पता है मुझे पूरी उम्मीद है, अगर आप ऐसा करोगे ना तो ऊपर वाला इसका फल आपको देगा। कर भला तो हो भला वाली बात है, आपके नंबर अच्छे आएंगे, आपके नंबर भी अच्छे आएंगे, उसके भी नंबर अच्छे आएंगे।
तो प्लीज उनका भी फायदा कर दो बेचारे बच्चे। देख मुझे मालूम बच्चा देख तो ले गई भाई, भाई डियर सर की पोएम की वन शॉट रिवीजन देखे बिना एग्जाम में नहीं जाएगा बच्चा, मैं भी जानता हूँ, लेकिन ये लाइव में ज़रा चीज़ ज़्यादा क्लियर हो जाती है, कमेंट्स वगैरह भी वो कर लेंगे, किसी को कोई डाउट होगा तो, है ना। हाँ हाँ भाई 28,000, मोर देन 28,000 लाइक हो सकते हैं, 30,000 करते हैं ना, आओ आज 50,000 पे एक छोड़ेंगे हम लोग। हाँ बस मुझे, मुझे ना अपना एक घंटा और दो, आधा, आधा पौना घंटा और दो और मैं खत्म करता हूँ इसको। बॉल पेन के क्वेश्चन के जवाब दो मेरे को। एक तो बार बार ये क्वेश्चन रिपीट होता है कि उसने I would not intrude on him, मैं इंट्रूड नहीं करूंगा, दखल नहीं दूंगा, ऐसा क्यों कहा था? Because he knew nothing can soothe him. क्या सही जवाब है कि नहीं? बिल्कुल सही। इसमें एक क्वेश्चन है, what does in the world of possessions mean? In the world of possession का मतलब क्या है कि ऐसे लोग जो जहां पे वर्ल्ड ऑफ पोजेशन, जहां सब लोग ना चीजों को चाहते हैं, वेल्थ को चाहते हैं, मनी को चाहते हैं, when where everyone wants wealth and money, जहां पोजीशंस का ही पूरा खेल चल रहा है ना, पोजीशन का मतलब कोई चीज हासिल करना। अच्छा एक क्वेश्चन है, what does the poet say the boy is learning from the loss of ball? Loss of ball से पोएट, इसने बच्चे ने क्या सीखा? अरे अब तो बता ही सकते हो तुम लोग, कमेंट में बताते हुए चलो आंसर, लेकिन कमेंट में बताते हुए चलो, मैं फिर नेक्स्ट पोएम पे आऊंगा। जल्दी से इसके क्वेश्चन देख रहे हैं हम लोग, बहुत तेजी से हम इसके क्वेश्चन देख रहे हैं, और मुझे मेरे बच्चों में पहले ही इतना एक्सप्लेन कर देता हूं english में भी कि मुझे उम्मीद है कि आपको ना क्वेश्चन करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, एमसीक्यू भी खा जाओगे इसके, बस एक बार नजर जरूर मार लेना, cbse का क्वेश्चन बैंक देख लेना, या कोई से भी आपके पास प्रीवियस पेपर वगैरह हो वहां से भी देख सकते हो। अच्छा जरा इन क्वेश्चन के आंसर बताओ मेरे को, तुम मुझे क्वेश्चन के आंसर बताते रहो। Why is it important for everyone to experience loss and to stand up after it? हम सबके लिए जरूरत क्यों है, जरूरी क्यों है कि हम लॉस का एक्सपीरियंस करें, स्टैंड अप करें? हाँ, क्योंकि one day we will all have to, uh, lose our loved things. हाँ, ये तो लिखोगे ना आंसर। मैं आपकी तरह सोच रहा हूं, मैं class 10 का स्टूडेंट हूं अगर, तो मैं क्या कैसी english बोल सकता हूं? तो मुझे अगर नहीं भी english आती कोई बात नहीं, ये लाइन तो बहुत आसान सी थी, सर ने याद कराई थी, इसमें क्या दिक्कत हो गई? हाँ सर इसमें तो कोई दिक्कत नहीं हुई, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं हुई हमें। हाँ सर इसका अगर एक्सट्रैक्ट बेस्ड आ जाए तो क्या हम कर पाएंगे? बिल्कुल मेरे बच्चे, बस एक छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है कि सपोर्ट मटेरियल उठा लेना आपका जो मिला होगा आपके स्कूल से, या फिर cbse का क्वेश्चन बैंक ऑनलाइन भी अवेलेबल है, उसको कर जरूर लेना। एमसीक्यू करोगे ना, वादा करो मुझसे, सब लोग, सब लोग थम्स अप भेज के मुझे बताओ, वादा कर, वादा करो मुझसे, वादा करो। टाइम नहीं है, टाइम पूरा पूरा है, पूरा ऐसे देखना नहीं ना, उसके आंसर दिखे हुए हैं, बस ऐसे ऑडिट कर लेना, नजर मार लेना, करेंगे मेरे बच्चे। Money is external.
Money is external, what does the poet mean by this expression? कि मनी एक्सटर्नल है पोएट का, इससे क्या एक्सप्रेशन है, क्या कहना चाह रहा है? भाई वो कहना चाह रहा है कि मनी तो बाहर की चीज है, जो हमारे इमोशंस, जो हमारी फीलिंग्स अटैच्ड होती हैं हमारी बिलोंगिंग से, हमारे पोजीशन से, उसका लॉस हमें ज्यादा हर्ट करता है। We get hurt because of the emotions attached with our loved ones and loved things, that's why money is external thing. चल रहा है, एक सेकेंड
चल रहा है।
यार, ये कैसे मिनी हार्ट अटैक देते रहते हैं यार ये लोग। हाँ चल रहा है, ठीक है ठीक है, हाँ बच्चे ठीक है, इसका आंसर लिख पाओगे? हाँ सर, इतना तो आपने हमें समझा दिया, अब तो हमें कॉन्फिडेंस आ रहा है। आ रहा है मेरे बच्चों कॉन्फिडेंस आ रहा है आप लोगों को? कॉन्फिडेंस आ रहा है मेरे सभी बच्चों को? कोई भी, कोई भी बच्चा ऐसा ना फील करे कि हाँ सर मुझे फील नहीं हो रहा। मनी एक्सटर्नल है, it can not buy us everything. बोलते हैं ना कि म-, पैसे से सब कुछ नहीं खरीदा जा सकता, वही वाली बात है। अगर क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि वो write the sum and substance of the poem, substance substance मतलब कि मोटा मोटा इसका क्या है, तो पूरी पोएम एक्सप्लेन कर देना कि इसमें क्या क्या है। मुझे उम्मीद है अब इसके क्वेश्चन आप और देख लोगे, कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन बैंक मैं भी लास्ट में देख लूंगा, कोई दिक्कत नहीं। अरे सिंगापुर राजस्थान कहाँ पहुंचा रहे हैं, आ जाओ आ जाओ जी, नेक्स्ट पोएम पे आ जाते हैं। हमारी नेक्स्ट पोएम है कौन सी कराने वाले हो सर, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो सर हमें। नेक्स्ट पोएम हमारी अमेंडा, अमेंडा कर लें। अरे मेरी फेवरेट पोएम अमेंडा कहाँ है मेरी अमेंडा? अले ले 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 रोबिन क्लाइन की पोएम हमारी अमेंडा, यही तो है ना अमेंडा। हाँ अमेंडा पढ़ने से पहले कुछ इन वर्ड्स के मीनिंग देख लो मेरे बच्चों, जो मैंने आपके लिए लिखे हुए हैं। अमेंडा के लिए इन वर्ड का मीनिंग जानना जरूरी है। अमेंडा इंपॉर्टेंट पोएम है मेरे बच्चे, इंपॉर्टेंट पोएम है, बार बार कह रहा हूं इंपॉर्टेंट पोएम है। सब लोग इधर देखो, कम ऑन, बस थोड़ी देर में खत्म कर रहे हैं, बस लाइव सेशन हो रही तुम्हारी पोएम्स, और ये इतना काफी है, इतना काफी है तुम्हारे पेपर में ना, इससे बाहर कहीं नहीं आने वाला। अरे मैं भी तो कुछ कह रहा हूं, बस कर लो, डरो मत, बस मेरा एक, एक कहना मान लो, जो कह रहा हूं बातें याद रख लो। अमेंडा शुरू कर रहे हैं, कुछ ये वर्ड है hunched, slouching, languid, emerald, blissfully, hushed, sulking, nag, इनके मीनिंग देख लो, इनके मीनिंग देख लो बस।
चलो शुरू कर रहे हैं हम लोग बच्चों अमेंडा। अमेंडा शुरू कर रहे हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। बच्चा कह रहा है कि सर डांस कर दो। मुझे एक बात बताओ तुम, मेरे नाचने से तुम्हारा पेपर अच्छा हो जाएगा तो मैं नाच लूंगा, मेरे नाचने के नंबर हैं क्या, ये बताओ। हैं अमेंडा शुरू करो। हैं हैं मेरी मेरी बॉल खो गई यहाँ पे, इतना नुकसान हो गया और तुम कह रहे हो मैं नाचूं। हैं अमेंडा आ जाओ। ये वर्ड है हमसे। अरे मेरा बर्थडे, जितने केक बेटा तुमने यहाँ बनाए ना मेरे को बर्थडे विश करने के लिए, सही बता रहा हूँ, इतनी मेहनत ना, इतनी मेहनत अगर तुम इस पोएम को याद करने में कर लो ना, तुम टॉप कर जाओ सही में। जितने केक तुमने बनाने में यहाँ टाइम लगा दिया, अरे इतने में तो सारे कीवर्ड्स इसमें आ जाते, कीवर्ड्स आ जाते, ऐसे भर भर के इतने बड़े बड़े केक तुमने कमेंट में लगाए, कमाल है भाई कमाल। शायरी हो जाए, मैं, मैं तुम लोग मुझे डांस करवा लो, मुझसे शायरियां करवा लो, है ना, और कुछ भी बचा वो भी करा लो भाई, है ना, ये सब करना, यही तो करना आए हम लोग, है ना। अरे सुधर जाओ, सुधर जाओ। हम्म, मुझे तो लग रहा है तुम नहीं सुधरोगे, तुम मुझे भी बिगाड़ दोगे अब, अब तो मुझे ऐसा लग रहा है। हाँ चलो थोड़ा शुरू करते हैं अमेंडा, आओ जल्दी से अमेंडा शुरू करते हैं। सर जल्दी अमेंडा शुरू कराओ, ये बच्चे तो ऐसे बोलते रहेंगे। ग्रामर भैया, ग्रामर, ग्रामर बच्चों वैसे भी मैंने वीडियो बहुत सारी बना रखी है, कल ग्रामर का वन शॉट रिवीजन है, बहुत सारे बच्चों को नहीं पता, बता देता हूँ, कल ग्रामर का वन शॉट रिवीजन है। हम्म, वो चल नहीं रहा है, क्यों?
पता नहीं।
ट्राई किया था?
मैंने इस पे लगा दिया इसलिए।
ट्राई करके देख लो,
दूसरे टाइप पे लगा दिया।
दूसरे ट्रैप पे ट्राई करके देख लो, उसमें कमेंट्स देखने में आसानी हो जाती है। चलो शुरू कर रहे हैं हम अमेंडा। हाँ एक बार फिर से जो लोग अभी, अच्छा एएसएमआर शुरू हो गया तुम्हारा, एएसएमआर शुरू हो गया। Tone of unseen passage, tone के बारे में अभी बता दूंगा लास्ट में, चिंता ना करो। हाँ एनसीईआरटी हमेशा इंपॉर्टेंट होता है। अरे तो पानी भी ना पीऊं है, तुम लोग चाहते हो मैं बिना प्यासे वैसे ही पढ़ाऊं। चलो अमेंडा शुरू करो, ये वर्ड याद हो गए, याद हो गए वर्ड, चलो अमेंडा शुरू कर रहे हैं। हम्म, आ जाओ, एक बार आपके लिए पढ़ देता हूं। हाँ भाई ये याद हो गया, लैंग्वेज सुस्त, स्लाउचिंग ऐसे झुक के रहना, हंच कुबड़ निकालना ऐसे करके, ब्लिसफुली और बहुत खुशी से, हश्ड मतलब चुप्पी, साइलेंस या सल्किंग मतलब उदास, और नैग मतलब तंग करना।
हम्म, आ जाओ अमेंडा, आ जाओ। क्या हो गया? हाँ वही तो सही है, ही अच्छा है ना ऐसे। हाँ चलो चलो मेरा बच्चा, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ मेरा बालक, आ जाओ। थोड़ी सी हिम्मत और दिखाओ, इधर आओ। <clears throat> आ जाओ आ जाओ। हाँ चलो शुरू कर रहे हैं अमेंडा। हाँ भाई थर्टी थाउजेंड लाइक्स होने वाले, थैंक्स अ लॉट, बहुत बढ़िया, इतना प्यार देने के लिए। फिर पेन रख के भूल गया मैं, कहाँ रख के भूल गया ये रहा, अच्छा भूल गया। हाँ जी चलो चलो, अमेंडा की कहानी क्या है? सर ग्रामर का सेशन वही पांच बजे शुरू करेंगे। हाँ चलो अमेंडा, चलो मैं अभी से रख रहा हूं। तो हमारी कौन कौन सी पोएम हो गई? मैं चार पोएम हो गई, फायर एंड आइस हो गई, डस्ट ऑफ स्नो हो गई, और बल्कि पांच पोएम हो गई ना हमारी, पांच रह गई बस, पांच पोएम हो गई, पांच रह गई, तो बस हम कंप्लीट करने वाले हैं। बड़ी आसान आसान सी पोएम, जो अच्छी पोएम थी वो तो हम कर चुके हैं, बस आसान आसान पोएम बची है वो कर लेते हैं। तो भाई हमने डस्ट ऑफ स्नो करी, फायर एंड आइस करी, अब अमेंडा पे हम लोग आ गए। अमेंडा जिसके इसके नाम से पता है, एक लड़की की कहानी है, एक छोटी बच्ची की, जिसकी मम्मी ना उस पर रोक टोक करती रहती है। तुम्हारी मम्मी भी तो तुम पे करती होंगी ना मेरी प्यारी प्यारी बच्ची हो, है है बच्चा बताना, लड़कियों लड़कियों मैं तुमसे पूछ रहा, लड़के तो ये है ही बदमाश, ये ना सुनते किसी की, ये नहीं सुनते, इनको कोई कितनी रोक टोक करे। तुम्हें लड़कियों मम्मी बोलती है ये बाल कैसे बना रखे हैं, नहीं ये बाल कैसे बना रखे, तेरे को दिख नहीं रहा कैसे बैठी है, अरे सुनती नहीं, ए बबली, ए बबली सुन ले, ऐसे नहीं कहती मम्मी, कहती है ना हाँ कैसे झुक के बैठी है, ऐसा कुबड़ निकाल के क्यों बैठी हुई है, बैठ जा बेटे ठीक से बैठ जा, ए पूजा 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 सुन, पूजा सुनो इधर सुनो, पूजा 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 ऐसे कैसे बैठे हो, है पूजा पूजा अपने तुमने अपना कमरा साफ किया पूजा? नहीं ना, तुमने अपने नेल काटे नहीं काटे ना पूजा? पूजा देखना कैसे नाखून बढ़ा रखे बेटा तुमने, चलो चलो पूजा, चॉकलेट क्यों खा रहे पूजा, तुम्हारे एक्ने निकल के आ जाएंगे पूजा, एक्ने निकल के आएंगे पूजा, चॉकलेट मत खाओ, गलत बात है, चॉकलेट गर्म होती है, नहीं खाने चाहिए, है ना। ऐसे ऐसे मम्मी बोलती है ना, वही कहानी अमेंडा की है। एक ऐसी बच्ची है, छोटी बच्ची है, एंड मोस्ट प्रोबेबली एक टीनेजर है, जिसकी मम्मी उस पर रोक टोक करती है, जिसको वो जो जो उसे बिल्कुल पसंद नहीं। तुम्हें पसंद है क्या रोक टोक? नहीं। नैग करती है, नैगिंग करती है, क्या करती है? नैग, हमने पढ़ा ना वर्ड नैगिंग करती है। कौन? अमेंडा की मम्मी। अमेंडा की मम्मी नैगिंग करती है जो अमेंडा को बिल्कुल पसंद नहीं है, है ना। तो इसी के ऊपर पूरी स्टोरी है, पूरी पोएम है। आओ देख ले, आओ देख लेते बच्चों। तो क्या ये एक स्मॉल चाइल्ड है, कौन? अमेंडा, ये जिसे अमांडा कहते हैं, है ना। Fed up school going girl, जो कि स्कूल गोइंग गर्ल है, जो कि फेड अप है, बहुत ज्यादा फेड अप हो चुकी है, ऊब चुकी है मम्मी की रोक टोक से, उसको सुकून चाहिए, वो वहां से भाग जाना चाहती है। वो एक एक ना एक आजाद जिंदगी जीना चाहती है। वांट्स फ्रीडम एंड पीस, क्या चाहती है? फ्रीडम एंड पीस चाहती है, क्लियर है? हाँ, wants to live life on her own terms, अपनी जिंदगी अपनी शर्तों पे, अपनी टर्म्स पे। She wants to live her life on her own terms. कौन कौन चाहती है ऐसी जिंदगी जीना? कौन है ये? अमेंडा है। अमेंडा कौन है? एक टीनेजर है। कौन है? एक टीनेजर है, एक स्मॉल चाइल्ड है। नो इंटरफेरेंस, उसको कोई इंटरफेरेंस नहीं चाहिए, किसी तरह का कोई भी उसको दखल नहीं चाहिए उसकी मम्मी का उसकी लाइफ में। Dreams to lead a life of a mermaid. Mermaid देखते हो, मछलियां जो होती हैं, जो खूबसूरत सी मछलियां होती है ना, वो मरमेड, मरमेड एक फिक्शन है, फिक्शनल कहानी मरमेड। तो क्या बनना चाहती है? जलपरी की तरह रहना चाहती है। और कैसे रहना चाहती है? Feels orphan has more freedom. Amanda इतनी परेशान है, इतनी फेड अप है अपनी मम्मी की रोक टोक से कि वो चाहती है कि जो ऑर्फन होते हैं, ऑर्फन ज्यादा अच्छे से रहते हैं, ऑर्फन के पास ज्यादा फ्रीडम होती है, आजादी होती है। Wishes to have a life in a tower like Rapunzel. अब रेपुंजल ना एक पुरानी कहानी है। रेपुंजल एक, एक ना एक लड़की होती है रेपुंजल नाम की, जो कि एक टावर के अंदर ऊपर जाके रहने लगती है और जहाँ बहुत शांति होती है, और ना फिर उसका, उसका जो शहजादा होता है वो उसको उसके पास आ जाता है, जो बात है, खैर वो अलग चीज़ है। तो वो कैसे रेपुंजल की तरह रहना चाहती है, जो पुरानी कहानी है रेपुंजल की, तो उसे भी एक रेपुंजल ही बनना है। रेपुंजल की तरह एक टावर के अंदर जो एक ऊंचा सा टावर है वहां जाके अलग से रहना है। ये कौन चाहती है, कौन है ये हमारी भाई, ये कौन है? ये है हमारी अमेंडा। क्या सब बच्चों को क्लियर हो गया? इसमें कोई डाउट तो नहीं है? नहीं सर, इसमें कोई डाउट नहीं है, हमें ये बिल्कुल क्लियर हो चुका है। अच्छा, ये पूरी स्टोरी थी? हाँ, ये पूरी स्टोरी थी। आओ चलो मैं अब इसको तुम्हें स्टैंजा वाइज सिखा देता हूं। ये समझ में यहां तो साफ साफ दिख रहा होगा ना तुम्हें, वहां नहीं दिख रहा था। आओ यहां दिखा देते हैं। आ, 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 आ। हाँ, वहां पे तुम्हें प्रॉब्लम आती है ना। ये बच्चों को सब सबको साफ दिख रहा है? हाँ, ये सबको साफ दिख रहा है, सबको साफ नजर आ रहा है ना? हाँ चलो चलो बच्चों, ये सबको साफ साफ नजर आ रहा है ना? मेड नहीं है वो, ममेड है। ममेड मतलब जलपरी। अमेंडा नहीं पूजा, ये बच्चे ने अच्छा लिखा है, अमेंडा नहीं पूजा को। <laughs> साफ साफ नजर आ रहा है ना? ठीक है। थर्टी थाउजेंड लाइक्स हो गए, बच्चे कह रहे हैं। हाँ बच्चों, थर्टी थाउजेंड लाइक्स हो गए, वंडरफुल। ये पूरी दुनिया देख रही है, पूरी दुनिया देख रही है कि आप लोग कितना प्यार करते हो हमसे, हम लोगों के प्यार की कहानी पूरी दुनिया सुन रही है। देखो ना, थर्टी थाउजेंड लाइक्स अभी हो गए और हम ना अभी रुकेंगे नहीं, हम ना फिफ्टी थाउजेंड लाइक्स करेंगे। मेरे जो बच्चे अभी जुड़े, जल्दी से क्या इसको लाइक करोगे सेशन को? जल्दी से लाइक कर दो। लाइक के बटन को एक सेकंड लगता है, ऐसे टक से लाइक हो जाता है और सब तक पहुंचेगी फिर ये कहानी। आओ मैं आपको अमेंडा सिखा देता हूं।
बच्चे पूछ रहे हैं आप वेल हो कि नहीं? अरे बस मेरे, मैं बस आवाज़ मेरी निकलते रहे बस, और कोई टेंशन नहीं है, आवाज़ नहीं निकल रही है, आवाज़ निकल जाए बस, ठीक है। आज जो बच्चों पढ़ते हैं, अब वैसे आपको सुनाई तो सही से आ रहा है ना, इतना भी बुरा तो नहीं बोल रहा ना मैं, <clears throat> पढ़ने में दिक्कत तो नहीं आ रही ना, ठीक है। आ जाओ, आ जाओ बच्चे देखते हैं। <laughs> हाँ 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 बच्चों मैं आहिस्ता चलता हूँ, स्लो स्लो पढ़ाता हूँ ताकि मेरे बच्चों को ऐसा ना लगे कि इतनी जल्दी सर क्या क्या याद करें। आ जाओ। Don't bite your nails Amanda, don't hunch your shoulders Amanda, stop that slouching and sit up straight Amanda. के ये मत करो अमेंडा, ये मत करो अमेंडा। और क्या, don't hunch your shoulders, don't hunch your, अपने शोल्डर्स को ऐसे झुका के मत रहो अमेंडा, ऐसे झुकी झुकी हो जाओगी। अपनी कमर को ऐसे कुबड़ निकाल के, ऐसे कुबड़ कुबड़ ऐसे निकलते हैं ना, कैसे निकलते कुबड़ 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 ऐसे निकलते हैं ना, हाँ, कमर कमर। अच्छा मेरे से कुबड़ निकालनी नहीं आती, वरना लो, लो, लोग ऐसे कुबड़ निकल जाते हैं ना बच्चों के। हाँ तो ऐसे कुबड़ निकाल के मत बैठो ना भाई, हम लोग फिटनेस फ्रीक हैं, हम तो, हम नहीं कुबड़ निकालते, हम तो एकदम बढ़िया से ऐसे ऐसे करके रह लेते हैं, ठीक है। चलो भाई, जिम जाने का सबसे अच्छा फ़ायदा होता है कि तुम कुबड़ नहीं निकालते हो, तुम एकदम स्ट्रेट ऐसे कमर को रख सकते हो, ठीक है। तो भाई stop that slouching and sit up straight Amanda, ऐसे सिट अप ऐसे सीधे सीधे बैठो ना अमेंडा। तो ये कौन कह रही है? उसकी मम्मी कह रही है। There is a languid emerald sea where the sole inhabitant inhabitant is me, a mermaid drifting blissfully, did you finish your homework Amanda. अब अमेंडा इसमें क्या है, ये पैराग्राफ में जब उसकी मम्मी उसको ऐसा कह रही है तो अमेंडा क्या सोच रही है कि एक ऐसी शांत जगह होनी चाहिए थी सी जहां पे मैं अकेली मैं होती, मैं एक मरमेड होती, मैं एक जलपरी होती और मैं ऐसे ऐसे वहां तैर रही होती। फिर मम्मा फिर बीच में टोक रही हैं, did you finish your homework Amanda, अपना होमवर्क किया अमेंडा तुमने? Did you tidy your room, अपना कमरा साफ किया? I thought I told you to clean your shoes. मुझे याद आ रहा है मैंने तो तुमसे जूते साफ करने के लिए भी कहा था, तुमने साफ किया। कौन बोल रहा है ये? ये सारी बातें मम्मी बोल रही है। क्यों बोल रही है मम्मी? बिकॉज मम्मी यहाँ पे क्या चाहती है, अमेंडा को, अमेंडा के लिए, अमेंडा को इंस्ट्रक्शंस दे रही है। वो अमेंडा के लिए ओवर प्रोटेक्टिव है, वो अमेंडा के लिए ओवर पॉजिटिव है, वो अमेंडा का क्या चाहती है, भला चाहती है ना, या she loves Amanda, she is mother of Amanda. आ जाओ। अब अमेंडा को जब वो इतनी सारी बातें कहती है तो अमेंडा क्या कह रही है, अमेंडा फिर क्या सोच रही है, I am an orphan roaming the street, I pat on soft dust with my hushed bare feet, the silence is golden, the freedom is sweet, don't eat that chocolate Amanda. आ, फिर वो कहती है कि काश मैं ना एक ऑर्फन होती और गली, गलियों में घूमती, गलियों में घूमती और नंगे पैर ऐसे घूमती चली जाती, वो ज़्यादा अच्छा था। और साइलेंस गोल्डन है, फ्रीडम स्वीट, और फिर क्या वो शांति होती मेरे लिए गोल्ड है, मतलब उसे साइलेंस इतनी अच्छी लग रही है कि उसके लिए गोल्डन है, इतनी परेशान हो गई है वो शोर से, मम्मी की रोक टोक से, नैगिंग से। फ्रीडम बहुत स्वीट है, मीठी है। Don't eat that chocolate Amanda, आप कह रही चॉकलेट मत खाओ। रिमेंबर यू एक्ने अमेंडा, तुम्हें याद है तुम्हारे दाने निकल गए थे, एक्ने निकल गए थे। Will you please look at me when I am speaking to you Amanda. अब अमेंडा देख ही नहीं रही उनकी तरफ, तो कह रही क्या तुम मेरी तरफ देखोगी, मेरी तरफ देखोगी, मैं तुमसे कुछ कह रही हूँ, ऐसे उसकी मम्मी बोल रही है। आई एम रेपेंजल, रेपेंजल आ गई वही लड़की जिसको जो टावर पे चली गई थी और अकेले रहने लगी थी वहां पे। टावर, वैसे टावर पे गई नहीं थी वो, गई नहीं थी। I have not a care, life in a tower is tranquil, tranquil and rare, I certainly never let down my bright hair. लेकिन उसको ना कैद कर दिया गया था, एक्चुअली वो खुद नहीं गई थी रेपुंजल, मैं आपको कहानी बता दूं, उसको ना कैद कर दिया गया था, तो वो अकेली थी। फिर ना उसने अपने बाल, उसके बाल तो इतने लंबे थे, उसने नीचे डाले थे, तो फिर उसको बचाने के लिए उसका जो भी शहजादा वगैरह था वो आया था। तो ऐसी पुरानी कहानी है, खैर हमें उसकी इतनी डेप्थ में नहीं जाना, बस इतना पता होना चाहिए। तो वो चाहती कि मैं रेपुंजल हो जाऊँ और मैं care, I have not a care, life in a tower is tranquil and rare. मुझे वहां से वापस आने का भी शौक नहीं है कि मेरे को वहां टावर में से कोई बचाए और मैं अपने बाल नीचे नहीं डालूंगी। यानी कहने का मतलब यह है कि मुझे वहां से फ्री भी होने का मन नहीं है, मैं कंफाइंड रह के खुश रहूंगी। Stop that sulking at once Amanda, you are always so moody Amanda. और ऐसे उदास होके मत बैठो, और तुम हमेशा बहुत मूडी हो Amanda. Anyone would think that I nagged at you Amanda. सबको लगेगा कि मैं तुम पे रोक टोक कर रही हूं। यहां एक आयरनी है, यहाँ एक आयरनी है। आयरनी क्या, मम्मी वाकई में रोक टोक कर रही है वैसे तो देखा जाए, लेकिन मम्मी लास्ट में क्या बोल रहे हैं कि सबको लगेगा, लगेगा क्या लिखा है, एनीवन वुड थिंक, जबकि थिंक क्या सच्चाई यही है। तो ये आयरनी है। तो ये पूरी कहानी मैंने पूरे स्टैंजा वाइज भी आपको समझा दी मेरे बच्चों। क्या आपको क्लियर हुआ? किसी को किसी भी तरह का डाउट तो नहीं है इसके अंदर? है मेरा बच्चा, मेरे बच्चों किसी को डाउट तो नहीं आ रहा इसमें? अमेंडा का है ये रही अमेंडा। किसी को किसी तरह का डाउट तो नहीं है? I hope किसी को किसी तरह का इसमें डाउट नहीं है। इसके पोएटिक डिवाइस देख लेते हैं जल्दी से, आओ इसके पोएटिक डिवाइस देखते हैं। ये याद करोगे ना मेरे बच्चों जो मैंने आपके लिए लिखवाई है लाइंस? बिल्कुल सर याद करेंगे। पोएटिक डिवाइस बता दो आप। एलिट्रेशन, बार बार repetition of the same word कौन सा हुआ है, सेम साउंड जो हुआ है, स्टॉप, स्लाउचिंग, सिट स्ट्रेट, साथ साथ की आवाज आई। रेपिटेशन, अमेंडा नाम बार बार लिया तो अमेंडा इसका रेपिटेशन हो गया। मेटाफर, कंपैरिजन विदाउट एज और लाइक, डायरेक्ट बोल दिया जाए कि तुम ये हो, तुम ये हो, तो इस कौन से स्टैंजा में, सेकंड, फोर्थ और सिक्स्थ स्टैंजा में आ, क्या कहते हैं, मेटाफर का इस्तेमाल किया गया। Allusion to make a reference from historical, mythological, cultural, ये एक इसमें अलग सी चीज थी, याद रख लेना। एल्यूजन का मतलब होता है ऐसा कोई रेफरेंस लाना जो कि मिथिकल पुरानी कहानियों का कोई रेफरेंस हो, यानी इसमें रेपुंजल की जो पुरानी कहानी है, मिथोलॉजिकल है, जो कि सिर्फ लोगों का एक विश्वास है, सच्चाई नहीं है, उसको बोलते हैं एल्यूजन। राइम स्कीम क्या है इसकी? A A B A stanza one three and five में है, और ट्रिपल ए टू फोर और सिक्स में। राइम, राइम स्कीम तो आप खुद भी बना सकते हो, बार बार अमेंडा अमेंडा आ रहा है वैसे तो, तो ए ज्यादा है, ठीक है। तो ये हमने पूरा इसका देख लिया बच्चों, इसके क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। आप नजर मार लो इसके, नजर मार लो जो मैंने इसकी वो कराई है समरी, एक समरी करा रखी है ना मैंने, इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट्स बता रखे हैं, ये, ये देख लो आराम से। अच्छा मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसकी ना मैंने, मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बना रखी है मेरे बच्चों। सेपरेट वीडियो कहाँ बना रखी है? अगर आपका मन हो, आपके पास टाइम हो, आपको लगे कि मुझे इसको एक बार और देखना है अच्छे से, तो आपको कुछ नहीं करना, अमेंडा ऐसे लिखना, अमेंडा बाय डियर सर, जो भी टॉपिक आपको ढूंढना हो ना ऐसे ढूंढा करो, अमेंडा बाय डियर सर, जो भी। ये वाली देखो वीडियो मैंने बना रखी, कितनी मुश्किल से 16 मिनट की 17 मिनट की वीडियो है, तो लगभग लाखों लोग देख चुके हैं। अगर आपको देखने का मन हो तो देख लेना। और इसी के अंदर मैंने आपको सारे वो भी सिखा रखे हैं, क्या बोलते हैं, आ, इसी वीडियो में बता रखे हैं पोएटिक डिवाइस भी, तो वो भी देख लेना, ठीक है। आ जाओ बच्चों आगे बढ़ जाते हैं, इसके क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, है ना, इसके क्वेश्चन देख लेते हैं। अमेंडा पोएम क्लियर है सबको? अच्छा अमेंडा पोएम में एक बार जरा कुछ चीज थोड़े से कंक्लूड कराऊं। हाँ हाँ सर कराओ ना, क्या कराना चाहते हो? अमेंडा में जो मेन क्वेश्चन बन सकता है एक्स्ट्रा, वो किस पे बन सकता है? मदर के ऊपर बन सकता है, पेरेंट्स के ऊपर बन सकता है ना, हाँ बन सकता है कि पेरेंट्स को क्या बच्चों को इंस्ट्रक्शन देने चाहिए, है क्या एक्स्ट्रा क्वेश्चन इस पे बना सकते हैं? हाँ हाँ, इंस्ट्रक्शन या बच्चों को नैगिंग करनी चाहिए, क्या उस पे नैगिंग कर रही थी? हाँ कर तो रही थी, है ना। इस तरह के क्वेश्चन करने चाहिए। She is trying to be protective, लेकिन वो उसको नैगिंग लग रही थी। क्या बच्चों के ऊपर इस तरह की चीज करना सही है? जो फर्स्ट फ्लाइट में जो मदर है, जो फर्स्ट फ्लाइट वाली जो मदर है, है ना, वो चैप्टर है ना फर्स्ट फ्लाइट का, जिसमें यंग सीगल की जो मदर है, वो फर्स्ट फ्लाइट वाली जो मदर है और जो अमेंडा वाली मदर है, उन दोनों की सोच में आपको क्या क्या फर्क लगता है? तो दोनों चैप्टर की कहानी को थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर देंगे हम, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं मेरे बच्चों? आओ क्वेश्चंस देखते हैं कुछ इसके, और फिर हमारा अमेंडा भी खत्म। मुबारक हो, मुबारक हो, अमेंडा भी खत्म हो रहा है। थर्टी टू थाउजेंड लाइक्स मुझे अभी दिख रहे हैं, वंडरफुल। हम्म, बहुत अच्छा लगता है आप लोग लाइक करते हो, मेरा मन करता है फिर मैं आपको थैंक यू बोलूं लाइक करने की वजह से। हाँ चलो बच्चों, ए एस एम आर का मजा लो अब। हम्म, तुम लोगों से तो कुछ कहना बेकार है। बताओ, मैंने तुमसे सिर्फ इतना कहा कि हम, मैं स्लाउच नहीं करता और मैं ऐसे, मैं ऐसे स्लाउच करके नहीं रहता, मुझसे नहीं निकलता। मैंने ऐसे ही तो कहा था, है ना, है ना, कि मैंने कहा हम लोग, हाँ हाँ, हम लोग थोड़ा बहुत वर्कआउट करते तो हमें आता है ऐसे करना, हमारी जो बैक है वो स्ट्रेट रहती है। बताओ मैंने क्या गुनाह कर दिया था? तुम लोगों ने तो इसी पे कहना शुरू कर दिया कि नहीं ये डियर सर नहीं, ये तो फिटनेस फ्रीक है। मैंने तुम्हें कौन सा ज्ञान दे दिया फिटनेस का, बताना जरा। अरे बहुत तेज हो तुम लोग, जल्दी बताओ। अमेंडा, अमेंडा करती थी स्लाउच, कौन कहता था? उसकी मम्मी। अमेंडा स्लाउच करती थी, है ना, हॉन्च करती थी, कौन करती थी? अमेंडा। मैं थोड़ी करता था, मैं स्लाउच या हॉन्च नहीं करता था जरा सा भी, मैं नहीं करता था। रोर कौन करता है? रोर लायन करता है, रोर, है ना, है ना, है ना, है ना। हाँ, कमोफ्लाज कौन करता था? अच्छा कमोफ्लाज है ना, कौन करता था? है किमेलियन, किमेलियन है, कौन करता था कमोफ्लाज, कौन करता था बताना जरा, है बताना, तुम्हें याद भी है कुछ? हाँ वो करता था कमोफ्लाज, वो चेंज करता था अपने कलर, मैं थोड़ी करता था।
हाँ बताओ बताओ। हाँ chameleon, very good very good, तुम तो सब, अरे याद तुम्हें सब है वैसे। चला भाई देखो, हमारा तुम्हारा कुछ भी हो, इतना तो है, तुम लोग इंटेलिजेंट हो सबके सब, बहुत इंटेलिजेंट हो। मुझे अमेंडा के क्वेश्चन दिखाओ ना सर, सर सर अमेंडा के क्वेश्चन करा दो और नेक्स्ट पोएम की तरफ चल दो, चल दो सर। बच्चों थोड़ा सा, थोड़ी सी मेहनत और मेरे बच्चे, मेरे प्यारों, थोड़ी सी मेहनत और दिखाओ, थोड़ी सी मेहनत और दिखाओ। हाँ बस बस खत्म करने वाले हैं। अरे टेंशन ना लो, पेपर बहुत अच्छा होगा, भरोसा रखो मुझ पे, भरोसा रखो अपनी मेहनत पे, मेरी मेहनत पे, सब अच्छा होगा। अच्छा मैं क्वेश्चन पूछता जा रहा हूं, आंसर बताते जाओ। चलो रेडी हो जाओ। मेरा बर्थडे नहीं, अरे साल में मुझे तुम दस बार विश करते हो और बोलते हो कि बर्थडे नहीं है भाई, मेरा बर्थडे नहीं है, कितनी बार बताऊं मेरा बर्थडे। तुम लोग केक भिजवा दो, चलो केक भिजवाओ जल्दी से, बड़े बड़े केक भिजवाओ मेरे पास। हाँ मैंने कुछ खाया भी नहीं, भूख भी लग रही, केक भिजवाओ। बर्थडे बर्थडे करते रहते हो ना तुम लोग। चलो क्वेश्चन बताओ, तो आपको क्या लगता है अमेंडा कितने साल की थी? भाई वैसे जो इसका आंसर है ना, मैंने एनसीईआरटी में जो, जो मैंने देखा वो उसमें सात आठ साल लिखते हैं, लेकिन सात आठ साल की वो लगती नहीं, वो टीनेजर लगती है क्योंकि उसके एक्ने थे, ठीक है। Who do you think is speaking to her? भाई, भाई अमेंडा से कौन बात कर रहा है? ऑफ कोर्स उसकी मदर बात कर रही है। हाँ। अगर अमेंडा एक मरमेड होती तो वो क्या कर रही होती? वो ब्लिसफुली क्या कर रही होती? ड्रिफ्ट कर रही होती, ब्लिसफुली ऐसे ऐसे ड्रिफ्ट कर रही होती। ड्रिफ्ट करना मतलब ऐसे तैर रही होती। अमेंडा क्या ऑर्फन है? नहीं नहीं, अमेंडा ऑर्फन नहीं, but she wants, she, she think that orphan has more freedom. बोला था ना उसने कि orphan has more freedom. Do you know the story of Rapunzel? Rapunzel की कहानी के बारे में हाँ जानते हैं कि वो एक टावर में रहती थी और जहाँ पे शांति थी, पीसफुल था और टेंशन नहीं थी उसको। अमेंडा को क्या चाहिए था? अमेंडा को फ्रीडम चाहिए थी। है एग्जाम में क्वेश्चन है, मेन इसकी थीम है, what does Amanda want in her life. उसकी लाइफ में क्या चाहती थी? वो फ्रीडम चाहती थी और, अ, वो इंटरफेरेंस नहीं चाहती थी, है ना। There should be no interference of anyone in his life, in her life in fact. Amanda moody थी? नहीं, हमें नहीं पता, लेकिन उसकी मदर कहती थी कि मूडी थी, ठीक है। आओ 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 बच्चों, मेरे बच्चों आ जाओ आ जाओ। बॉल पोएम हमने कर ली थी ना, अब नेक्स्ट है हमारी अमेंडा। आओ अमेंडा के क्वेश्चंस देखते हैं हम लोग। अमेंडा के क्वेश्चंस क्या हैं? अमेंडा, अमेंडा, इस पोएम से क्या मैसेज कन्वे किया गया है? इस पोएम से मैसेज कन्वे किया गया है कि जो पेरेंट्स होते हैं अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव होते हैं, ओवर पॉजिटिव होते हैं, उनको इंस्ट्रक्ट करते रहते हैं, नैग करते रहते हैं समटाइम, जो कि बच्चों को अच्छा नहीं लगता है। english में लिख पाओगे ना ऐसा? हाँ।
The reader sympathizes with the speaker in the poem. Rationalize this opinion with a reason. Rationalize करना, जस्टिफाई करना, एक तरह से अपनी बात को सही बताओ कि इस पोयम में जो रीडर है, जो पोयम है, जो पोइट है, जो रीडर है वो स्पीकर से क्या करेगा, सिंपथाइज करेगा, सिंपथाइज करेगा यानी उसकी मदर से। हाँ बिल्कुल, क्योंकि वो उसमें लास्ट में बोलता है ना कि पीपल, लोग सोचेंगे मैं तुम्हें नैग कर रही हूँ। The poem revolves around the theme of escapism. Comment. आप इसी पोएम ना एस्केपिज्म पे, कहीं भाग जाने पे, दूर चले जाने पे, हाँ इस तरह का है, क्योंकि वो उससे गेट रिड ऑफ दी नैगिंग और instruction given by her mother, जो उसकी मदर उसको इंस्ट्रक्शन दे रही है, नैग कर रही है, उससे दूर जाना चाहती थी। अच्छा बच्चों, इस पे डायरी एंट्री का अगर क्वेश्चन आ जाए, डायरी एंट्री का क्वेश्चन आ जाए तो बिल्कुल थीम, थीम इसकी याद रख के जो हमने पॉइंट्स लिखे हैं वो मेंशन करके आओगे ना, आओगे ना। अच्छा एक क्वेश्चन बहुत प्यारा सा मुझे लग रहा है, how do the lines of the poem contribute to the theme of childhood innocence and the challenges of maturing, कि जो बचपन का मासूमियत होती है और जो मैच्योरिटी हो जाती है उसमें उसके ऊपर बात हो रही है, तो उसके बारे में लिखोगे ना। हाँ, जब हम चाइल्ड होते हैं, जब हमें कोई कुछ नहीं कहता, रोकता टोकता नहीं, जैसे जैसे हम बड़े होने लगते हैं, as we grow up then our parents, our family starts nagging at us and giving us instru-, instruction how to live the life and how to take care of ourselves, and we have to be responsible, we have to be self-responsible and we have to take care of ourselves, and that is the time when we have to realize, yeah, हाँ, और इसमें बॉल पोएम का भी तो क्वेश्चन मिक्स हो सकता है। बॉल पोएम में भी मैच्योरिटी आई थी। मैच्योरिटी कैसे आई थी? When you lose, when you accepting the loss of your personal things, the, the things which you love the most, है ना, वो उसके अंदर आई थी, तब आप मैच्योर हुए थे। और अमेंडा से कैसे मैच्योरिटी आ रही है? क्योंकि अब वो बड़ी हो रही है, उसको अपना ख्याल रखना पड़ेगा, उसको, अ, चॉकलेट्स नहीं खानी है, उसको एक्ने हो जाएगा, उसको इस चीज़ का ख्याल रखना है, उसको अपने नेल बाइट नहीं करने हैं, उसको हॉन्च नहीं करना है ताकि उसकी कमर ऐसी ना रह जाए। So these are the things, these are the things, these are the things, uh, a person, a child has to keep in, uh, his mind, uh, at teenage. एक और क्वेश्चन है, discuss the significance of the final line in the poem, anyone would think that I nagged at you Amanda and its potential interpretation. सबको लगेगा तुम नैग करते हो, तो इसमें ये बताया जा रहा है कि इसमें, आ, क्या कहते हैं, जो राइटर है वो एक तरह की आयरनी भी है इसमें, सिंपैथाइज भी कर रहा है किससे, जो पोइट की, जो, जो अमेंडा की मदर है, कि लोगों को लगेगा कि वो नैग कर रही है, जबकि, अ, in fact she was nagging at her child, वो अपने चाइल्ड को इंस्ट्रक्ट कर रही थी, नैग करने लगी थी, जो उसको पसंद नहीं आ रहा था।
चलो आगे बढ़ जाए क्या? हाँ नेक्स्ट पोएम की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। इसमें किसी को कोई डाउट होता मुझसे पूछ लो, मैं चला आगे। किसी को कोई भी किसी तरह का डाउट आ रहा है तो पूछ लो बच्चे, बस हम खत्म करने वाले हैं। हाँ बस बस बस, हाँ थर्टी थ्री थाउजेंड अब तक हम लोगों ने लाइक कर दिया, वंडरफुल वंडरफुल। चलो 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 चलो, बस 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 बस। अच्छा ठीक है, कुछ खा लो तुम लोग तो बिल्कुल मेरे को मना करते रहे, थोड़ा सा खाने दो, देखो थोड़ा सा, बस बस बस, थोड़ा कुछ डाल लेता हूँ। हाँ हम्म चलो चलो स्टार्ट कर रहे हैं हमारे नेक्स्ट पोएम। कौन सी करवा दूं? अभी हमारी बची है एन्ने ग्रेगरी, मुझे बहुत पसंद है वाली पोएम। पहले वही ले जाऊं, वही वाली करा दूं पहले, आ जाओ। एक ट्रीज रह गई, एक फॉग रह गई, एक tale of custard the dragon, आसान आसान सी पोएम रह गई, आ जाओ कराता हूँ। हम्म, आओ मेरे बच्चों, आपको सिर्फ अब क्या करना है, क्वेश्चंस करने हैं। क्या करने हैं? क्वेश्चंस। क्या करोगे? क्वेश्चन देख लेना बस। हम्म, द ट्रीज देख लो, चलो एड्रियन रिच की है ट्रीज, और इस पोएम में बड़ी मजेदार पोएम बच्चों, और इसके बारे में मैं ऐसी बातें बताऊंगा तुम भी ना खुश हो जाओगे। हम्म, आप में से अच्छा कितनी लड़कियां मौजूद हैं अभी कमेंट में बताना, क्योंकि तुम लोगों के लिए पोएम बहुत इंपॉर्टेंट है। लड़कियों, मेरी बच्चियों, कितनी लड़कियां कितनी बच्चियां अभी हमारे साथ जुड़ी, कमेंट करके बताना। लड़कियों थम्स अप देके बताओ जितनी भी लड़कियां। लड़कों तुम मत देने ला, देने लगना थम्स अप। चलो चलो जल्दी से द ट्रीज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, बहुत अच्छी पोएम है, जल्दी करो। किस चीज का कांग्रेट्स कर रहे हो, मैंने देखा नहीं। हाँ बच्चों जो भी डाउट आ रहा है ना अभी के अभी पूछ लो, घबराओ मत। भाई बच्चा पूछ रहा है क्या ये वीडियो बोर्ड्स के लिए इनफ है? बच्चों ये इनफ से ज्यादा है। हाँ एएसएमआर के मजे लेते रहो तुम, ठीक है। हम्म।
हम्म, हाँ, लड़कियां बहुत सारी हैं। हम्म, मेरी, मेरी बच्चियों, मेरी छोटी छोटी बच्चियों, मैं तुम लोगों को एक चीज़ बता दूं, तुम्हें अपनी ज़िंदगी में अभी बहुत कुछ फेस करना है, चैलेंजेस हैं तुम्हारे आगे। लड़कों तुम्हें भी करना है, लेकिन लड़कियों को ज़्यादा करना पड़ता है। और ऐसा अभी से नहीं है, पहले तो हालात और ख़राब थे, अब तो फिर भी सिचुएशन बहुत बदल गई है। हमारे जो समाज में, खासतौर से इंडिया में, वैसे तो पूरी दुनिया में ही एक पेट्रियार्कल सोसाइटी है। पेट्रियार्कल सोसाइटी का मतलब समझते हो? पेट्रियार्कल सोसाइटी का मतलब क्या होता है? ये लिखा, हम्म, हम्म। एक पेट्रियार्कल सोसाइटी है। पेट्रियार्कल सोसाइटी का मतलब ऐसी सोसाइटी जहां मर्दों को ऊपर रखा जाता है। क्या रखा जाता है? मर्दों को ऊपर रखा जाता है, औरतों को कम समझा जाता है। और ये शुरू से है, ये शुरू से है, अब तो फिर भी थोड़ा बहुत कम हो गया है। क्या आपके घरों में ऐसा होता है? खासतौर से अभी भी हमारे जो, अ, क्या कहते हैं, रूरल एरियाज हैं, वहां तो ये चीज आज भी है, वहां ये चीज आज भी है कि हमारी क्या है, एक पेट्रियार्कल नोशन है, सोसाइटी है जो कहती है कि मर्द ज्यादा ताकतवर है, वो ज्यादा ऊपर रखे जाते हैं औरतों से। ऐसा होता है कि नहीं? हाँ सर, ऐसा होता है, ऐसा होता है मेरे बच्चों, ऐसा होता है। ये कहानी एड्रियन रिच ने लिखी है, जो कि एक फेमिनिस्ट पोइट है। कैसी पोइट है? फेमिनिस्ट पोइट है। ये पोएम आपके लिए इंपॉर्टेंट क्यों पता है? इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि बहुत सारे टीचर इसको इस तरह से नहीं पढ़ाते जिस तरह से इसको पढ़ाया जाना चाहिए। उसका रीजन है क्योंकि जब पोएम होती है ना, वो पोएम बात कुछ होती है और उसका मतलब कुछ और निकल रहा होता है। नाम इसका द ट्रीज है, लेकिन ये ट्रीज नहीं है, ये ट्रीज नहीं है। ये ट्रीज का मतलब यहाँ औरत है, विमेन के बारे में बात हो रही है। मैं ये बात कैसे कह रहा हूं, मैं ये बात कैसे कह रहा हूं कि ट्रीज का मतलब यहाँ औरतें हैं, लड़कियां हैं? मैं इसका इस, ये इसलिए कह रहा हूं क्योंकि एड्रियन रिच की ना क्लास ट्वेल्थ में भी, जब आप क्लास ट्वेल्थ में आ जाओ, मैं, मैं ही आपको पढ़ाऊंगा, आंट जेनिफर्स टाइगर्स करके एक पोएम है, वो भी औरतों के ऊपर ही है। तो इन्होंने ये फेमिनिस्ट पोइट थी, या इन्होंने नाम तो ट्री रखा है इसका, लेकिन इनका मतलब यहाँ ट्री से नहीं है, डिफोरेस्टेशन से नहीं है। या इनका मतलब है लड़कियों से, औरतों से जो बाहर निकलना चाहती हैं, अपनी पहचान बनाना चाहती हैं, रिकग्निशन चाहती हैं, पैट्रियार्कल सोसाइटी का जो मिथ है, जो नोशन है, उसको खत्म करना चाहती हैं। So this is the story, this is the poem about the trees, और जो कि एक मेटाफर है, एक मेटाफर है, यानी एक हिडन मीनिंग है जिसमें औरतों का। समझ में आया बच्चा? हम्म। सर एक काम करो, पहले तो इसकी ना हमें एक ये समरी समझा दो ताकि फिर हमें इसके स्टैंजा भी और अच्छे से समझ में आए। Trees are compared to women. जो ट्रीज है ना यहाँ इस कहानी में, ये जो हमारी पोएम है उसमें ट्रीज को कंपेयर किया गया किससे? विमेन से कंपेयर किया गया बच्चों, किससे? विमेन से।
Women are ready to move out and healed. औरतें तैयार हैं बाहर निकलने के लिए और हील होने के लिए, यानी पैट्रियार्कल सोसाइटी में they have to face, they have to face problems, miseries, difficulties, discrimination, harassment, वो सारा फेस कर रही हैं और and they are ready to go out. तो यहां पर जो पॉइंट है वो क्या है? ऑप्टिमिस्टिक है। उसकी टोन कैसी है मेरे बच्चा? ऑप्टिमिस्टिक है, ऑप्टिमिस्टिक है। कैसी टोन है पोइट की, हमें कैसे पता चला? हमें ऐसे पता चला बिकॉज उसको एक, एक, एक होप है कि all the trees are ready to go out. वो कमरों से, घर से निकलना चाहती हैं। Women have remained indoors, confined रही हैं। वो अब तक कैसे रही हैं? कंफाइंड से कुछ याद आ रहा है मुझे, मुझे कुछ याद आ रहा है, बा-, किसी चीज को बंदी बनाने से, कंफाइंड करने से मुझे कुछ याद आ रहा है। क्या याद आ रहा है मुझे? मुझे कोई और पोयम याद आ रही है। कौन सी थी वो पोयम? अरे कुछ याद आ रहा है मुझे, क्या था वो, क्या था मुझे बताओ ना, कौन सी पोयम थी कंफाइंड करने से? अरे बता क्यों नहीं रहे तुम लोग, जल्दी बताओ। टाइगर इन द जू याद आ गया? हाँ हाँ sir, tiger in the zoo में भी तो कंफाइंड था टाइगर। हाँ बिल्कुल वैसे ही। तो औरतें क्या थी? Women, women were confined to indoor, confined, confined है कहां? डोर्स तक है ना, घर तक। द फॉरेस्ट, फॉरेस्ट यहां पे कौन है? जैसे ट्रीज विमेन है, फॉरेस्ट ये पूरा वर्ल्ड है। नाम तो फॉरेस्ट लिया गया, अभी स्टेंजा पढ़ेंगे वो फॉरेस्ट यूज होगा, लेकिन वो फॉरेस्ट नहीं, that sorry, the poet talks about the world, the whole world. Forest में क्या है? Was incomplete, will look complete now. Forest incomplete है without the women, because women are confined to, uh, confined to home. वो घर तक ही सीमित रखा गया है, है ना? They are not allowed to go out, and that's why the whole forest, the whole world in fact is incomplete, and now it will complete, it will be completed in fact, right? Okay, आगे बढ़ जाऊं आगे बच्चों, कुछ मुश्किल तो नहीं है ना, इजी है ना, आगे बढ़ते हैं। Women were struggling hard to liberate, liberate मतलब आजादी पा लेना, आजादी, लिबरेट वर्ड लिखो ना कमेंट में, liberate. Women, what women want, what women want, women क्या चाहती हैं, औरतें क्या चाहती हैं? Women want liberation, women want liberty, women want freedom, they want their rights, they just want to go out of their home, they want to make their own recognition, they need, uh, freedom. ठीक है, क्या हो गया, क्या हो गया भाई, क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया? Women were struggling hard to liberate from patriarchal notions. Patriarchal, patriarch पिता से बना, पिता से पैट्रियार्क, ऐसे याद रख लेंगे। पैट्रियार्कल जहां पे मर्दों को, पिता को घर में ऊंचा रखा जाता है। नोशन मतलब सोच, सोच वर्ड इंपॉर्टेंट है। Liberate, notion, women empowerment, liberty, freedom, क्या ये इसी के बारे में है सारा? हाँ सर, हाँ। Patriarchal notion, what women want, women were struggling hard to liberate from patriarchal society.
A large number of women look like newly discharged patient, और बहुत बड़े संख्या में जो विमेन है वो कैसी नजर आती हैं, जैसे कोई पेशेंट न्यूली डिस्चार्ज हुआ हो, कि वो बीमार थे और अभी अभी निकले हों। तो a large number of women look like newly discharge patient. Newly discharge patient कैसे होते हैं? वीक होते हैं, अभी उनको टाइम लगेगा स्ट्रांग होने में, तो उन्हें न्यूली डिस्चार्ज क्यों कहा है? एग्जाम में एक क्वेश्चन आ सकता है मेरे बच्चा, एक लाइन पूछी जा सकती है, why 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 is it said that के newly look like discharge patient है? बिकॉज यहां पे कवि जो पोइट है वो कहना चाहता है, क्या शो करना चाहता है कि they are the women are, अभी क्या है वो, अभी क्या है वो वीक है, वीक दिखाना चाहता है। यहां पे खत्म होती है हमारी ये, अच्छा नहीं आगे है। Poet also also confined, poet भी क्या सीमित है, वो भी अपने घर में ही है। Writing poetry does not mention the liberation of all women, the change is serious and damage is done. भाई नुकसान बहुत हो चुका है, लेकिन अब चेंज हुआ है जो है वो बहुत सीरियस चेंज है। और अब इससे आ, क्या कहते हैं, पोइट अपने बारे में बता रही है कि वो भी घर में, वो अभी बाहर नहीं निकली है, है ना, वो अपनी भी इसके बारे में कंडीशन के बारे में थोड़ा सा एक आइडिया दे रही हैं। तो बच्चों क्या इस, इस, इस पोएम के कुछ पॉइंट्स हम याद रख पा रहे हैं? हाँ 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 हाँ, पेट्रियार्कल सोसाइटी पे ये क्या है, एक चोट है, एक चोट की गई है। इसका जो सेंट्रल आइडिया वो कहां घूम रहा है, it's all about women, patriarchal society, liberation, freedom, right, है ना। उनको पेशेंट बोला गया है, लड़कियों को, विमेन को पेशेंट बोला, newly discharge patient, because they seem very weak, वो वीक है मेंटली, फिजिकली, इमोशनली, है ना। उनका हरेसमेंट हुआ है, उन्हें स्ट्रगल करना पड़ा है due to unequal rights, due to unequal rights given by the society. Society ने उनको इक्वल राइट्स नहीं दिए। मेरा बच्चा, क्या मैं इसकी पोएम के स्टैंजास को पढ़ा पाऊंगा? क्या मैं इसके स्टैंजास तक पहुंच सकता हूं? हाँ हाँ सर, आप पहुंच सकते हो, आप हमें पढ़ा सकते हो। आओ ना बच्चा, ट्रीज को देखो ना, देखो तुम्हें भी मजा आएगा। देखो ट्रीज की बात हो रही है और औरतों को दिखाया जा रहा है, फॉरेस्ट बोला जा रहा है लेकिन पूरा वर्ल्ड उसमें समाया है। पेशेंट की बात हो रही है जबकि वहां लड़कियों का नाम लिया जा रहा है। देखो कितनी खूबसूरत poem है, कितनी खूबसूरत, मुझसे भी खूबसूरत है। हाँ हाँ तुम कह रहे हो ना आपसे भी खूबसूरत, हाँ मुझसे भी खूबसूरत पोएट्री है। आओ ना इधर देखो, आ जाओ आ जाओ। The trees inside are moving out in the forest. The forest that was empty all these days, where no bird could sit, no insect hide, no sun buried feet in shadow. The forest that was empty all these nights will be full of trees by morning. Forest जो था जब पूरा खाली था, जहां पे कुछ नहीं था, अब क्या होगा? अब जब पेड़ जाएंगे, पेड़ मतलब जब औरतें बाहर जाएंगी फॉरेस्ट के अंदर, इस दुनिया में जाएंगी, तब वो कंप्लीट होगा। All night the roots were to disengage themselves from the cracks in the veranda floor. The leaves strained towards the glass, small twigs stiff with exertion, long cramped buffs shuffling under the roof like newly discharged patient, half days moving in the climbing doors. Doors. मैंने आपके लिए कुछ लिखा है बच्चों, मेरे बच्चों, मैंने इसके कुछ हार्ड वर्ड भी लिखे हैं आपके लिए। कहाँ गए, कहाँ गए? मैंने इसके कुछ हार्ड वर्ड भी लिखे ताकि मेरे बच्चों को समझ में आ जाए।
ताकि मेरे बच्चों को समझ में आ जाए कहाँ गए वो वर्ड्स। अरे भाई हाँ, डिसएंगेज का मतलब यहाँ पे दिखा रहा है, डिसएंगेज मतलब अलग होना यानी लिबरेशन को दिखा रहा है, आजादी को। एक्सर्शन का मतलब कंटिन्यूअस स्ट्रगल, एक्सर्शन का मतलब एक्सर्ट तो वैसे किसी चीज को निकालना होता है ना, डालना, ऐसे कंटिन्यूअस स्ट्रगल दिखा रहा है एक्सर्शन। लीव्स एंड ट्विग्स का मतलब क्या है, पत्तियों का मतलब सॉफ्टनेस ऑफ द विमेन को दिखा रहे हैं। देखो कितनी खूबसूरत होती है पोएम, पोएम के अंदर एक एक वर्ड का ना सिंबल होता है, सिंबल, symbolism यहाँ पे यूज हुआ है। लॉन्ग क्रैम्प्ड बफ का मतलब a large number of women, a long long cramped buff का मतलब यहाँ वैसे तो पेड़ निकलता है, लेकिन यहाँ क्या है, पेड़ों का गुच्छा होता है ना, ला, ला, लार्ज नंबर ऑफ ट्रीज होते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या दिखा रखा है, a large number of women की बात हो रही है। तो अब हमने क्या देखा, डिसएंगेज का मतलब लिबर-, लिबरेट है ना, और एक्सर्शन का मतलब कंटिन्यूअस स्ट्रगल है। अब इसको देखते हुए जरा स्टेंजा को पढ़ो ना मेरा बच्चा, मेरा बच्चा स्टेंजा को ये सारे वर्ड को दिमाग में रखते हुए पढ़ो ना कि इनका क्या मीनिंग निकल रहा है। लिटरल मीनिंग अलग है, मेटाफोरिकल मीनिंग अलग है। All night the root work, जो जड़ें थी उन्होंने पूरी रात काम किया, यानी जड़ें जो औरतें थी, जो उनकी जो, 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 जो औरतें थी उन्होंने बहुत काम किया, खुद को डिसएंगेज करने में, फ्रॉम द क्रैक्स लिबरेट करने में बहुत काम किया। जो, जो उनकी लीडर्स थी औरतों की, जो बेचारी पुरानी औरतें थी, उन्होंने काम किया होगा। In the veranda floor the leaves strain towards the glass small twig, बस अब ना एक आवाज आएगी, किसकी, ग्लास टूटने की आवाज, मतलब बाहर निकलने की आवाज। और जो स्मॉल ट्विग्स थी विद एक्सर्शन, वो भी कंटिन्यूस स्ट्रगल कर रही हैं। कौन स्मॉल ट्विग्स? जो नई लड़कियां हैं, नई जनरेशन की औरतें हैं, वो भी कर रही हैं। Like long cramp buffs shuffling under the roof, long cramp buff एक लार्ज नंबर ऑफ वुमेन जो है, पूरा उनका जो ग्रुप है वो क्या कर रहा है, वो, वो बाहर निकलने के लिए तैयार है, वो शफल कर रहा है, इधर से इधर जा रहा है, निकलना चाहता है बाहर। Half days moving to the clinic doors, I sit inside doors open to the veranda writing long letters. और जो इस, इस हालात में, इस सिचुएशन में जो हमारी पोएट एड्रियन रिच है वो क्या कर रही है, वो अपने वेरेंडा में बैठी हुई हैं और अपनी बता रही है, in which I scarcely mention the departure of the forest from the house, the night is fresh, the whole moon shines, the sky still open, the smell of leaves and lichen still reach like a voice into the rooms. So बच्चों यहाँ पे फिर अपने बारे में बता रही कि उनको कैसा महसूस हो रहा है, किसको, जो हमारी पोइट है एड्रियन रिच को, कि वो अपने वेरेंडा में बैठी हुई लॉन्ग लेटर्स लिख रही हैं, उनको नाइट फ्रेश नजर आ रही है, मून शाइन कर रहा है, मतलब वो उनको पॉजिटिविटी, पॉजिटिविटी दिखनी शुरू हो रही है एंड उन्हें ऐसा लगता है कि अब, अब एक सोसाइटी में नया चेंज आएगा। आओ इसके कुछ क्वेश्चन देख लें क्या मेरे बच्चों? हाँ सर क्वेश्चन दिखा दो, क्वेश्चन करा दो। हाँ हाँ सर करा दो। हाँ बच्चों ये क्लियर है आपको, इसकी समरी क्लियर है? हाँ।
ग्रामर की क्लास की एक बार और।
हाँ तो कल होगी ना ग्रामर की वन शॉट रिवीजन, कल होगी आपकी ग्रामर की वन शॉट रिवीजन। मेरे बच्चों अगर आपको आपके टीचर बोल रहे हैं कि नेचुरल है, नेचुरल है, क्योंकि मैंने कई जगह cbse के सपोर्ट मटेरियल में भी देखा जो डीओई का था उसमें भी इसको डेफोरेस्टेशन से जोड़ के दिखाया गया है। सो आई थिंक इसको ना आप दोनों तरह से लिखना, जब भी इसके बेस पे कोई क्वेश्चन अगर ऐसा आता है जहाँ पे विमेन का आपको लिखना पड़ जाए तो उसको ऐसे करना कि आप साफ-साफ कहना कि the literal meaning of this poem is about deforestation, कि ट्रीज के बिना कल्पना नहीं की जा सकती फॉरेस्ट की, और प्लांट्स का हमारी लाइफ में बहुत ज़रूरी योग-, योगदान है, कंट्रीब्यूशन है क्लाइमेट के अंदर। जो यंग प्लांट्स होते हैं वो अब निकलने को तैयार हैं। This is about the, uh, this is all about the deforestation, है ना। वो सब कर दोगे कि ग्रीन लीव्स अब आगे पनप रही हैं, उनके बीज हैं, उनके जो सेपलिंग्स हैं वो अब ग्रो हो रहे हैं, ऐसे करते हैं। लेकिन एट द सेम टाइम फिर लिखना, मेंशन करना कि metaphorical meaning because Adrienne Rich is a feminist poet, ये लिखोगे ना, बल्कि जो आपका एग्जामिनर है और खुश होगा कि बच्चे को दोनों मीनिंग पता है इसके। बच्चा कह रहा है one more stanza is there, और कहाँ है? अच्छा, My head is full of whispers which tomorrow will be silent. Listen, the glass is breaking, the trees are stumbling forward into the night. Winds rush to meet them, the moon is broken like a mirror. Its pieces flash now in the crown of the tallest oak. Oak. भाई उसको कह रहे हैं कि अभी मेरे जो कानों में ना बातें हो रही है, मतलब बहुत ज्यादा खबरें ऐसी आ रही हैं कि अब ऐसा कुछ होने वाला है, अब ग्लास टूटेगा, मुझे आवाज आ रही है, मैं पॉजिटिव फील कर। ग्लास टूटने का मतलब यहाँ पर क्या है कि अब एक बहुत जोर की आवाज आएगी, मतलब कुछ एक बड़ा मूवमेंट होगा जिसकी वजह से औरतें आजाद हो जाएंगी, उनको फ्रीडम मिलेगी। चलो ग्रामर और राइटिंग पोर्शन ना तुम्हारा कल होगा, चिंता ना करो। चलो मेरी वॉइस क्लियर नहीं हो रही क्या? आवाज, आवाज में प्रॉब्लम है क्या मेरे सुनने में? अरे मैं तो इसमें सुन लूंगा ना, एक मिनट।
Is about deforestation कि ट्रीज के बिना कल्पना नहीं की जा सकती फॉरेस्ट की।
नहीं बढ़िया आ रहा है यार, इतनी अच्छी अच्छी मेरी मधुर आवाज़ तुम्हें अच्छी नहीं लग रही, कैसी बातें कर रहे हो? क्या मैं आगे बढ़ जाऊं इसके क्वेश्चंस की तरफ? हाँ सर इसके क्वेश्चन करा दो मेरे बच्चों, मैं इसके क्वेश्चन करा देता हूं तुम्हें, इसके क्वेश्चन करा देता हूं। मैंने क्या कहा कि दोनों चीज़ें लिख के आ जाना अगर इस poem से क्वेश्चन आपका आता है तो। दोनों तरह का बता देना, मेटाफोरिकल मीनिंग भी बता देना और इसका वैसा वाला भी बता देना, कोई टेंशन नहीं है। देखो यार, देखो हम ना अपने पॉइंट पे कायम है, हम कुछ भी ऐसे ही नहीं कह रहे, हमारे पास प्रूफ है इस चीज का। एड्रियन रिच एक फेमिनिस्ट पॉइंट है, ट्रीज को विमेन से दिखाया जाता है, तो हम क्यों डरे भाई, डरते थोड़ी हैं हम लोग।
What is the central idea of the poem the trees? Poem जो है ट्रीज, इसका सेंट्रल आइडिया क्या है? तो दोनों बातें लिख के आओगे आप एग्जाम में भी कि सेंट्रल आइडिया एक तो ट्रीज का इसका लिटरल मीनिंग है, लेकिन हमें एंड वी थिंक, हम सोचते हैं कि इसको ना, इसमें विमेन का भी दिखाया गया है कि विमेन का लिबरेशन के बारे में बताया गया, पैट्रियार्कल सोसाइटी के बारे में बताया गया है। बिल्कुल चूकना मत, डरना मत, डरना मत। और, और क्या क्वेश्चन है? The poet Adrienne Rich subtly conveys the message about the importance of trees comment. वो importance of trees के बारे में बताती हैं। हाँ, तो ये तो लिख ही देना कि भाई डेफोरेस्टेशन के बारे में बताती हैं कि वो वर्ल्ड अधूरा है बिना उसके, ये है वो है, वो तो लिटरल मीनिंग इसका निकाल ही देना। लेकिन साथ में बार बार मैं एक ही बात कह रहा हूँ कि ऐड करना कि यहाँ पे ट्रीज को डिनोट करता है ट्रीज विमेन को, और अब विमेन आउट। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा, पता है समटाइम्स मुझे एक, मुझे तो बहुत अजीब भी लगता है कि ये जो हमारे सामने बच्चों पोएम है, आप मुझे ईमानदारी से बताओ, आप मुझे ईमानदारी से बताओ, मुझे आप ईमानदारी से बताओ। All night the root work to disengage themselves from the cracks in the veranda floor, the leaves strain forward. अब वेरेंडा फ्लोर के अंदर ट्रीज का क्या लेना देना, मुझे कुछ बताओगे? वो, वो घरों में घर की बात कहाँ से आ गई ट्रीज के अंदर? या ये जो सारी चीजें हैं, ये, ये जो सारी चीजें हैं, ये like newly discharge patients, newly discharge patient, trees के रेफरेंस में कोई क्यों ही बोलेगा? ट्रीज का घरों से क्या लेना देना हुआ? फॉरेस्ट के लिए कुछ और हो सकता था टॉपिक, कुछ और लाइंस हो सकती थी। ये सारी लाइंस हमें क्या दिखा रही हैं? ये सारी लाइंस हमें क्या दिखा रही हैं? ये देखो ना, will be full of trees by morning. The forest that was empty all these nights will be full of trees by morning.
इसका मतलब क्या है? ट्रीज के रेफरेंस में तो इसका कोई मतलब ही नहीं निकल रहा ना कि जो जंगल पहले खाली था अब भर जाएगा। कैसे? एक रात में सारे पेड़ उग जाए। कुछ तो लॉजिक हो ना। मतलब मैं तो ये चाहता हूं कि इसके ना क्लैरिफिकेशन हो कि इस पोएम की जो असल, असल जो इसकी थीम है बच्चा, वो, वो विमेन पे है, पेट्रियार्कल सोसाइटी है, विमेन राइट्स के ऊपर लिबरेशन है। जाके एड्रियन रिच से खुद पूछ लेते हैं भाई तुमने क्यों लिखी है, क्योंकि हमें तो साफ साफ दिख रहा है, हम तो बेवकूफ़ नहीं है। मेरे लिए ना बड़ा आसान था, मैं भी तुम्हारे पास आके कहता डेफोरेस्टेशन के ऊपर है, पेड़ों को कहा जा रहा है कि वो जंगल में चले जाए, अच्छे हो जाएंगे जंगल वंगल। मेरा क्या नुकसान था, क्या नुकसान था, क्यों पंगे लूं मैं? लेकिन मेरा ना, मैं ईमानदार आदमी हूं भाई, मैं तुम लोगों के साथ झूठ नहीं बोल सकता बच्चों। पूरी दुनिया भी अगर बोले ना कि ये ट्रीज के ऊपर है, तो मैं उनसे सिर्फ ये सवाल करूंगा, फिर ये लाइन क्यों है? लॉजिकल बताओ ना भाई, लॉजिकल है, लॉजिक है आपके पास कुछ भी? तो ये बेवकूफ़ों वाली हरकतें हैं जो इसको सिर्फ ट्रीज की तरह दिखाया जा रहा है, डेफोरेस्टेशन से दिखाया जा रहा है, अब इसका कोई लेना देना नहीं है। एड्रियन रिच के बारे में पढ़ो ना जाके, वो फेमिनिस्ट पोइट थे, उन्होंने कितना फेमिनिज्म के ऊपर लिखा है, है? जाके देखो तो आपको आइडिया हो जाएगा। तो बच्चों एग्जाम में अगर ये आए, अगर आप देखो चॉइस में आए तो छोड़ देना, क्यों पंगे लो, हाँ वहाँ नंबर काटे, अगर, अगर, अगर एक पॉसिबिलिटी है, वैसे तो फिर भी डरना भी मत, लिखो तो डरना मत, क्यों भाई क्या गलत है देखना आप, आप खुद देखो इसकी क्लैरिफिकेशन। कोई भी english को जो जानता होगा ना, पोइट्री को, वो, वो ना कभी भी नहीं बोलेगा कि ये डेफोरेस्टेशन के ऊपर है, वो हमेशा बोलेगा ये औरतों के ऊपर है। जो भी english को और एड्रियन रिच को थोड़ा सा जिसने पढ़ा होगा, हमने पढ़ रखा है इसलिए मैं आपको पढ़ा भी रहा हूँ ये बात। भाई हम लोगों ने जब हमने अपना एम ए किया english लिटरेचर में, तो भाई मैंने तो पढ़ा था, भाई मैंने बहुत poems पढ़ी उसमें, हम लोगों को भी करना पड़ता था, इन सबको, आ, समझ समझ के लिखना पड़ता था, तो हमने तो यही सीखा है। चलो आगे बढ़ जाए, तो इस पर मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा, ऑलरेडी मैं काफ़ी कुछ बोल चुका हूँ। आप इसके थोड़े क्वेश्चन देख लेना जो डेफोरेस्टेशन वाले ल-, तरीके से सीख रखा है वो भी लर्न कर लेना, लेकिन साथ में मेंशन करके आना, क्योंकि एक यह इज्जत की बात है भाई। आगे बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट पोएम की तरफ, एन ए ग्रेगरी। चलो ये, ये अच्छी पोएम है भाई साहब, बड़ी क्यूट सी पोएम है। एन ए, एन ए ग्रेगरी, एना नाम होता है वैसे तो, ये हम एन ए पढ़ते रहते हैं, एना नाम होता है। विलियम बटलर यीट्स बहुत प्यारे रोमांटिक पोइट है, रोमांटिसिज्म वाले पोइट है। एन, क्या कहते हैं, विलियम बटलर यीट्स। शुरू करें क्या बच्चों? शुरू करें? हाँ मेरे बच्चे शुरू करें, बस खत्म करने वाला हूं, बस खत्म करने वाला हूं बच्चों, कुछ नहीं बचा, बस बस हो गया, हो गया। थर्टी फाइव थाउजेंड लाइक्स हो गए, बस जल्दी से क्या हम इसको फोर्टी थाउजेंड करें? आओ कम ऑन, जल्दी से इसको फोर्टी थाउजेंड करते हैं और बढ़ते हैं हमारी एन ए ग्रेगरी। ये क्या है, ये क्या है, इसमें क्या बताया गया है, इसमें क्या बताया गया है, जल्दी से देखो ना। ये नहीं किस चीज के लिए लिख रहे हैं? अरे बस अब तो कुछ भी नहीं बचा, एक फॉग बचा, the tale of custard the dragon बचा, बस दो बचे, बस खत्म कर दिया मैंने। अब, अब हाँ तो देखो सुनो, मैं ईमानदारी से बताऊं, तुम्हारी मैम और सर ने ट्रीज वाले जो poem है ना उसको ट्रीज के रेफरेंस में बताया होगा, क्योंकि हर कोई हमारी तरह, अ, दीवाना नहीं होता ना। हम लोग कैसे, हम तो, अ, क्या कहते हैं, सोचते ज़्यादा है, मैं आप लोगों के बारे में ज़्यादा सोचता हूँ, है तो हम तो पूरी जड़ में जाएंगे, डेप्थ में जाएंगे, इतना कौन टेंशन लेगा। तुम्हें लगता है कि बाकी लोग इतनी टेंशन लेंगे? भाई नहीं लेते। लेकिन मैं, मैं चाहता हूँ कि मैं आपको हर तरह की नॉलेज दूँ, मैं आपको अपने पैरों पे खड़ा कर रहा हूँ, तो इसलिए आपके टीचर्स ने नहीं पढ़ाया होगा, उसको ट्रीज की तरह ही पढ़ाया होगा, मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ इसको ट्रीज की तरह पढ़-, पढ़ाया होगा। अगर उनसे पूछा जाए कि फायर एंड आइस को भी फिर हेटरेड और वो क्यों है उसके अंदर एंगर, फिर तो फायर एंड आइस को भी सिर्फ फायर एंड आइस ही समझ के पढ़ो ना, है ना मेरे बच्चे। नहीं, ये ट्रीज नहीं है, ये ट्रीज नहीं है। चलो इस पे क्लैरिफिकेशन मुझे उम्मीद है आएगा, आएगा कुछ टाइम बाद इस पे क्लैरिफिकेशन। फॉग भी पढ़ा दूंगा, पहले ये देख लेते हैं। एनी ग्रेगरी, आईफोन आईफोन करते रहते हो तुम लोग, अरे तो क्या करूं मैं, फोन भी ना यूज करूं। आओ क्या है एनी ग्रेगरी में, अरे बड़ी प्यारी बड़ी प्यारी कहानी, मेरी फेवरेट कहानी में से एक है भाई। लड़की, एक बात बताओ मुझे, तुम सारे सबको सब कुछ छोड़ो, लो मैं भी हटा रहा हूं, मुझे एक चीज का जवाब दो, बस एक चीज का जवाब दो ईमानदारी से। हे सब इधर आओ, सब इधर, जब बच्चे थोड़ी मेहनत, मुझे दस मिनट दे दो, दस मिनट में सब खत्म कर रहा हूं, दस मिनट, सिर्फ दस मिनट, और दस मिनट में से दो मिनट लगेंगे एनी ग्रेगरी खत्म करने में, दो मिनट, दो मिनट मुझे दे दो बस, दो मिनट। इधर देखो सब लोग, इधर देखो सब लोग, इधर देखो, जल्दी से मेरी तरफ देखो, दो मिनट, हम्म, दो मिनट, कम ऑन, इधर देखो, ईमानदारी से बताओ, ईमानदारी से बताओ, ईमानदारी से बताओ, कोई किसी को पसंद करता है, अगर कोई किसी को पसंद करता है, खासतौर से किसी लड़की को, तो उसके लुक्स की वजह से पसंद करता है या ऐसे ही पसंद करता है? लुक्स मैटर करता है कि नहीं? ईमानदारी से बता दो। अगर कोई लड़की है, सुंदर है, उसे सभी पसंद करते हैं कि नहीं? सच सच बता दो। क्या उसे सच्चा प्यार मिल पाएगा? नहीं, उसे सच्चा प्यार नहीं मिल सकता, क्योंकि सब उसकी खूबसूरती को पसंद करते हैं। मानते हो कि नहीं? मानते हो कि नहीं? कोई लड़की है बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर है, लोग उसकी सुंदरता को ही तो पसंद करते हैं कि नहीं? आप भी कैटरीना कैफ को देख के ही बोलते हो ना सुंदर है, दीपिका पादुकोण को देख के ही बोलते हो, ये कभी ये नहीं बोलते बहुत अच्छी एक्ट्रेस है, हमेशा बोलोगे सुंदर है। ऐसा ही होता है कि नहीं, है ना? ऐसा हम किसी की सुंदरता, खासतौर से लड़कियों की सुंदरता होती है, लड़के, अबे लड़को तुम, तुम क्या लड़को, तुम्हारी कोई सुंदरता उंदरता नहीं होती है, लड़के सब एक जैसे होते हैं। हाँ, लड़कों की सुंदरता नहीं देखी जाती, लड़कों की english देखी जाती है। english सीख लो, हाँ english अच्छी सीख लो तुम, तुम्हारी english देखी जाती है, ठीक है। तो लड़कियों की सुंदरता देखकर ही कोई लड़का उनको पसंद करता है। जो लड़की जितनी सुंदर कुदरती तौर पे, उससे प्यार करने वाले, पसंद करने वालों की संख्या उतनी ज्यादा। सर ये क्या बातें कर रहे हो तुम, ये क्या बात करने लगे आप? मैं नहीं ऐसी बातें कर रहा, ये poem में लिखा है, मैं, मेरी कोई चॉइस नहीं है, मैं तो ये प्यार मोहब्बत इसकी बातें करना भी नहीं चाहता, सुंदरता और ये वो, मैं क्या करूं। भोली, अरे भो, भो, भोली, भोली कहां से आ गई? हाँ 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 हाँ, भोली कैसी थी, भोली कैसी थी? अगली थी, पोक मार्क्स थे, अगली थी, पोक मार्क्स थे, शादी नहीं हो रही थी, शादी नहीं हो रही थी, पांच हजार रुपए उसको डोरी मांगा था। पिच-, किसने मांगा था? बिशाम्बर ने मांगा था ना, बिशाम्बर ने, बिशाम्बर ने। अगली थी ना भोली, भोली अगली। एने ग्रेगरी कैसी है? सुंदर है, है ना। भोले की शादी इसलिए नहीं हो रही थी क्योंकि वो अगली थी। भोली चैप्टर याद आया, कल ही तो करवाया मैंने तुम लोगों को, याद आ गया। लेकिन एने ग्रेगरी, एने ग्रेगरी कहां गई? अरे ग्रेगरी कहां चली गई? हाँ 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 हाँ, ढूंढो ढूंढो ढूंढो, कहां गई? हाँ मैं ढूंढ रहा हूं, ये रही। फॉर एने ग्रेगरी कहां गई? ये गई आगे। विलियम बटलर यीट्स, है ना, है ना। भोली की शादी नहीं हो रही थी, सच है ना, समझ में आ गया ना। रिश्वत देनी पड़ रही थी, वो देनी पड़ रही थी, दहेज देना पड़ रहा था, डौरी देनी पड़ रही थी, तब जाके उसकी शादी हो रही थी। एने ग्रेगरी को जरूरत नहीं है क्योंकि वो सुंदर है, उसकी सुंदरता इतनी है, वो कह रही है मेरे चाहने वालों की तो लाइन लगी हुई है, लेकिन मुझे वो चाहिए जो मुझे सच्चा प्यार करे। सच्चा प्यार कोई करता है लड़का? बताओ ना मेरे को, सच्चा प्यार करता है कोई लड़का? नहीं, शक्ल सूरत देख के लड़की की सच्चा प्यार करता है लड़का कोई भी, मतलब प्यार करता है, सच्चा अच्छा नहीं करता। सच्चा प्यार कोई नहीं करता इस दुनिया में लड़की से, लड़की की खूबसूरती देखकर ही प्यार करता है, ये फैक्ट है, है ना। यही बात विलियम बटलर यीट्स एक लड़की को बता रहे हैं, तुम जैसी लड़कियों को और जो दुनिया भर की लड़कियां हैं, कि तुम्हें सच्चा प्यार कोई लड़का नहीं करेगा, सब तुम्हारी शक्ल से प्यार करेंगे, तुम्हारे बालों से प्यार करेंगे। सच्चा प्यार सिर्फ ऊपर वाला करेगा, तुमसे सिर्फ गॉड प्यार करेगा सच्चा। ये सब लड़कियों के लिए, ब्यूटीफुल लड़कियों के लिए मैसेज था। Is it clear? क्या इसे रटना पड़ेगा? नहीं सर, ये तो अच्छी सी बात है, इसे रटने की क्या जरूरत है, हार्श रियलिटी है, ठीक है। भोली से याद रख लो ना, भोली अगली, एने ग्रेगरी ब्यूटीफुल है। आओ जरा इसको पढ़ते हैं, इसकी ना लाइन लाइन इतने आसान है कि खुद पढ़ लोगे। Never shall a young man thrown into despair by those great honey coloured ramparts at your ear, love you for yourself alone and not your yellow hair. कोई भी जो never shall a young man, कोई भी जो नया लड़का है, नया नौजवान है, कोई भी थ्रोन इनटू डिस्पेयर, जो उदास है, परेशान है, by those great honey, thrown into despair by those great honey coloured ramparts ear. ये जो तुम्हारे बाल है, ये रैम्पार्ट्स बोलते हैं किसी चीज की दीवार को एक तरह की, हनी कलर्ड मतलब पीले कलर के जो तुम्हारे बाल है, तो कोई भी उदास लड़का उसको देख के खुश हो जाएगा, या कोई भी, कोई भी उसके, उसके, उसको ये देखकर अच्छा लगेगा तुम्हारे इन बालों को देखकर। Love you for yourself alone and not your yellow hair, love you for yourself alone and not your yellow hair. By those great hair ramparts at your, love you for yourself alone and not for your yellow hair. ऐसा कोई लड़का नहीं होगा, ऐसा कोई लड़का नहीं होगा जो सिर्फ तुमसे प्यार करे और तुम्हारे बालों से प्यार ना करे। वो जो तुम्हारे ये जो शहद कलर के, शहदिया कलर के बाल है ना, वो उससे प्यार करेगा। जो तुम्हारे कानों पे ऐसे दीवार की तरह आ रहे हैं ना, छुपा रहे हैं तुम्हारे कानों को, वो उनसे प्यार करेगा, तुम्हारी जुल्फों से प्यार करेगा वो लड़का। अब एने ग्रेगरी क्या कह रही है? अब ये, ये जो दूसरा स्टैंजा है ना, this is the conversation between the poet and Anne Gregory, who is very beautiful, who is having honey coloured यानी येलो कलर्ड हेयर, है ना। आगे बढ़े।
But I can get a hair dye and set such colour there, मैं हेयर डाई लगा लूंगी ब्राउन और ब्लैक और कैरेट कलर की। That young man in despair, और जो लड़का बहुत ज्यादा डिस्पेयर है, ऐसे उदास है, may love me for myself alone and not my yellow hair. फिर ना वो मेरे से प्यार करेगा, फिर मेरे बालों से प्यार नहीं करेगा, मैं बाल ही रंग लूंगी, मैं उसको दिखाऊंगी नहीं मैं कितनी सुंदर हूं। फिर क्या कह रहा है पोएट, क्या कह रहा है? I heard an old religious man but yesterday declare that he had found a text to prove that only God my dear could love you for yourself alone and not your yellow hair. I heard an old, मैंने एक पुराने एक रिलीजियस मैन से सुना है जिसने बताया था, जिसने क्या बताया था, क्या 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 उसने क्या बताया था कि उसके पास सबूत है, उसने इस बात को प्रूव किया था। क्या प्रूव किया कि कोई भी, कोई भी इंसान इस दुनिया में किसी को प्यार नहीं करता सिवाय गॉड के। Could love you for yourself, जैसे आप होते हो आपको वैसे कौन प्यार करता है? सिर्फ गॉड। और बाकी सब, बाकी सब वो तुम्हारे येलो हेयर या तुम्हारी खूबसूरती से प्यार नहीं करता, जो ऊपर वाला होता है गॉड, वो सिर्फ तुमसे प्यार करता है। और इस दुनिया में बाकी लोग तो सिर्फ तुम्हारी खूबसूरती से, तुम्हारे बालों से, तुम्हारे रूप से प्यार करते हैं। ये पूरी कॉन्वर्सेशन थी विलियम बटलर यीट्स की। खत्म भाई, इतना सही था, इसमें कुछ भी नहीं है बच्चों, और इसमें कुछ भी नहीं, छोटी सी पोएम थी। क्या इसको समझने में मेरे बच्चों को दिक्कत आई क्या? नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं आई। अच्छा, पोएटिक डिवाइस इससे पहले ट्रीज वाले की मैंने बता दी है, देख लेना, मैं आपको ये वो दे दूंगा, क्या बोलते हैं, पीडीएफ, उसके पोएटिक डिवाइस देख लेना, ठीक है। आओ आओ, मैं क्या करा रहा था, मैं आपको करा रहा था एन ग्रेगरी का। आओ इसको पढ़ के देखते हैं। This is a conversation between poet and Anne Gregory, a young girl, जो कि एक यंग गर्ल है। A boy gets rejection from her means he was in love with her attractive looks. हाँ, वो, वो लड़कों को ना वो रिजेक्ट कर देती किस बेस पे, क्योंकि वो उसके लुक्स को प्यार करते, उसको प्यार नहीं करते। अब इस बात पे पोएट उसको क्या कहता है कि true lover inner qualities not looks, कि ट्रू लवर जो होगा वो तुम्हारी इनर क्वालिटीज को देखेगा। वो ऐसा चाहती थी कि इनर क्वालिटीज को मेरे को ट्रू लवर देखेगा, वो जो इनर क्वालिटीज को देखेगा वो मैं उससे प्यार करूंगी, जो लुक्स को देखेगा उससे नहीं। And says she will change her looks by dyeing hair, will become less attractive, will find a true lover. वो कहेगी कि मैं लेस अट्रैक्टिव हो जाती हूँ, फिर मेरे को ट्रू लवर मिल जाएगा, है ना। लेकिन फिर क्या, क्या कहता है, फिर पोएट क्या कहता है, poet had heard last night only God loves us our inner beauty not looks. सिर्फ हमारा गॉड होते हैं जो इनर ब्यूटी को प्यार करते हैं, हमारे लुक्स को प्यार नहीं करते। इज इट क्लियर और नॉट? चलो ठीक है, इज इट क्लियर? क्या किसी को बच्चों किसी तरह का डाउट तो नहीं बचा? आओ इसके क्वेश्चंस देख सकते हैं हम, पोएटिक डिवाइस भी देख लेते हैं। चलो इसके क्वेश्चन देखते हैं। हाँ क्योंकि लड़के इसको प्रपोज करते होंगे ना एना ग्रेगरी को, तो वो उदास हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा उदास हो जाते हैं, क्योंकि वो उनको रिजेक्ट कर देती है। वो कहती है भाई मुझे वो चाहिए जो मेरे बालों से प्यार ना करे, मेरी खूबसूरती से प्यार ना करे। जबकि सच्चाई ये है कि वो पोइट कहता है ऐसा तो कोई मिलेगा ही नहीं तुम्हें। हो सकता है ये पोइट उससे प्यार करता है एना ग्रेगरी से, तो ये भी एक इसका हिडन मीनिंग हो सकता है। आज इसके कुछ क्वेश्चंस कराता हूँ पहले एनसीईआरटी के बच्चों, और इसके वो पोएटिक डिवाइस भी देख लेते हैं। What does the young man mean great great honey coloured ramparts at your, इसका मतलब क्या है? Great honey coloured rampart at your, उसके वो पीले बाल हैं, उसका मतलब गोल्डन ब्यूटीफुल हेयर जो है जो सराउंड करते हैं उसके outer wall of the ear को। यंग वुमेन हेयर का कलर कैसा है? येलो, येलो है ना, यही तो पूछा इसमें। और क्वेश्चन देखें कुछ। हाँ हाँ सर, और क्वेश्चन भी करा दो हमें, अच्छे अच्छे क्वेश्चन करा दो ताकि हम एग्जाम रेडी हो जाएं, एग्जाम में हम अच्छा परफॉर्म कर पाएं। हाँ ये रहे। बार बार ये क्वेश्चन आता है कि कलर क्या है वुमेन के हेयर का, येलो कलर है जो कि गोल्डन। क्या मेरे बच्चा लिख के आएगा इसमें, लिख के आओगे ना कि जो गोल्डन कलर है, गोल्डन कलर के जो येलो कलर के जो बाल है वो, वो क्या कर रहे हैं, वो सराउंड कर रहे हैं उसके, उसके आउटर ईयर को। इसका जो मेन क्वेश्चन वैसे मोटा मोटा एक्स्ट्रा क्या बनता है पता है क्या, जो इसका थीम है, सेंट्रल आइडिया इस पोएम का, वो यही है कि इस पोएम से क्या इसका सेंट्रल मैसेज है कि भाई जो कोई भी आपके लुक से प्यार करता है मोर देन योर क्वालिटीज। तो हमें इस चीज़ के ऊपर ही क्वेश्चन आ सकता है कि भाई बताओ हमें क्या करना चाहिए ऐसे जज करने के लिए कि कोई क्वालिटी से प्यार करे। तो फिर इसमें ये बोलना चाहिए कि भाई जो हमारे लुक्स की तारीफ करे हमेशा सिर्फ हमें हमारी लुक्स के ऊपर ही कॉम्प्लीमेंट करता है, that is not the real love. जो हमें हमारे हमें जैसे हैं वैसे हमें पसंद करे, हमारे inner qualities such as our behaviour, our skills, उनको प्यार करे, वो, वो बंदा हमसे सच्चा प्यार करता है। या ये पूछा जा सकता है कि इनर क्वालिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती हैं या फिर हमारी एक्सटर्नल क्वालिटीज़, इसके ऊपर क्वेश्चन हो सकता है। तो इनर क्वालिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। How did Anna, uh, want herself to be loved? What was the poet's opinion? Anna कैसे अपने आप को प्यार करवाना चाहती है कि जो उसकी इनर क्वालिटी से प्यार करे, उसके लुक से प्यार ना करे, उसके लिए वो डाई करने को तैयार है, कैरेट और ब्ल-, अ, ब्राउन कलर करने के लिए तैयार थी ना, ठीक है। इसमें अगर डायलॉग एक्सचेंज आ जाए एना ग्रेगरी का और किसी भी कैरेक्टर का, तो क्या नहीं कर सकते हो? बिल्कुल कर लेंगे सर, कर सकते हो ना बच्चे।
अच्छा, what is the difference between God's attitude towards a young woman and the attitudes of woman towards her? लोगों का एक यंग वुमन जो जवान लड़की है उसके प्रति क्या होता है रवैया, और गॉड का क्या होता है। तो जो, जो यंग लोग होते हैं they like the outer beauty या external beauty of a young woman, है ना। दोबारा से मेरे साथ बोलो मेरे बच्चे, मेरे साथ बोलो ना, बोलते क्यों नहीं हो तुम, मेरे साथ बोलते क्यों नहीं हो तुम। एना ग्रेगरी के अंदर गॉड के, God versus, God versus man क्या फर्क होता है, क्या फर्क होता है कि गॉड, गॉड किसको लव करता है, loves us, a young women loves us. या ये एक यंग वुमेन की अगर बात आ जाए तो गॉड कैसे प्यार करता है, एक्सटर्नल इनर क्वालिटीज को देख के, loves the inner qualities of a young girl, inner qualities को प्यार करता है। और मैन किसको प्यार करता है, एक्सटर्नल ब्यूटी को, किसको, एक्सटर्नल ब्यूटी और लुक्स को प्यार करता है, है ना। लिख पाओगे ना बच्चे एग्जाम में? क्या मैं आगे बढ़ जाऊं, क्या मैं आगे बढ़ जाऊं? अब आप इसका कोई भी क्वेश्चन करने लायक हो, बस प्रैक्टिस करना, किसकी, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। जितने मैं करा रहा हूं मैं करा ही चुका हूं, थोड़ा बहुत आप भी, आप भी कर लेना, जितने क्वेश्चन मिल जाए प्रैक्टिस करने क्वेश्चंस की, सॉल्व्ड क्वेश्चन जिनके आंसर हो वो देख लेना, ठीक है बच्चों। मैं फॉग की तरफ आ जाऊं, आओ फॉग की तरफ आ रहे, बस उसके बाद एक ही तो बची, बस थोड़ा सा मेरा बाबू, मेरा बच्चा, मेरा बच्चा, मेरा कितने प्यारे प्यारे बच्चे हो तुम लोगों के बहुत अच्छे नंबर आने वाले हैं, क्योंकि तुम इतनी मेहनत कर लिए ना, बस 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 हो गया, और क्या है, कुछ भी नहीं बचा अब तो, कुछ भी नहीं बचा, कुछ भी नहीं बचा। पता है तुम लोगों को पढ़ाते पढ़ाते ना मुझे तुम लोगों से इतना प्यार हो जाता है, इतना प्यार हो जाता है, और तुम लोगों को भी मुझसे प्यार होगा। अभी तो ये वन साइडेड है ना मेरा तुमसे, अभी ये वन साइडेड है, देखना ये टू साइडेड भी होगा, ये टू साइडेड भी होगा, तुम्हें भी मुझसे मोहब्बत होगी, मैं इसी उम्मीद पे जिंदा हूं। फॉग एकदम बेवकूफों वाली पोयम है यार, मन भी नहीं करता पढ़ाने का फॉग को, तो कुछ भी नहीं है, पढ़ने का भी नहीं मन करता और पढ़ाने का भी मन नहीं करता। आ जाओ, इंपॉर्टेंट poems भी बताऊंगा मैं आपको। अरे इसके सर एन ए ग्रेगरी के वो तो करा देते, वो तो करा देते, क्या कहते हैं, पोएटिक डिवाइस। आ जाओ आ जाओ, ट्रीज के करा दिए थे मैंने, ट्रीज के तुम देख लेना। ट्रीज पे ना मैं, मैं इमोशनल हो जाता हूँ ट्रीज पे, क्योंकि ट्रीज का मीनिंग कुछ और है, दुनिया वाले कुछ और बोलते हैं, जबकि सच्चाई कुछ और है, ठीक है। चलो एन ए ग्रेगरी कहाँ चला गया, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हाँ इसके पोएटिक डिवाइस देख लो। अरे इसके पोएटिक डिवाइस कहाँ है, आ जाओ भाई नीचे। आ, ये रे ये रे, इसके पोएटिक डिवाइस नहीं लिखवाए हुए थे क्या मैंने? ऐसा तो नहीं हो सकता, पोएटिक डिवाइस इसके नहीं हुए। चलो मैं तुम्हें पीडीएफ दे दूंगा इसके पोएटिक डिवाइस की। वैसे तो ये रहे ये रहे ये रहे, ये रहे, करा तो रखे। एलिट्रेशन वो बार बार यूज हुआ है, यू या या की आवाज आ रही है। मेटाफर क्या यूज हुआ है भाई, great honey coloured, by those great honey coloured use हुआ है। Ramparts at your ear, metaphor यहां पर ये यूज हुए हैं। और फॉग पे आ गए हम। इसके मैं पोइटिक डिवाइस और बाकी ना तुम्हें एने ग्रेगरी के दे दूँगा। वैसे तो तुम्हारी बुक में भी लिखे हुए हैं, तुम्हारी क्या कहते हैं उसमें एनसीईआरटी में भी लिखे होंगे, देख लेना, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। एलिट्रेशन वगैरह पूछा जाता है ज़्यादातर, रेपिटेशन ऑफ मेटाफर, और क्या ही पूछेगा। कार्ल सैंडबर्ग का फॉग एकदम बहुत ही फजूल किसी लगती है मेरे को, ज़्यादा इंपॉर्टेंट मतलब इस, इस सेंस में नहीं है कि इसमें बहुत कॉन्सेप्चुअल बातें हैं। इसमें फॉग को कैट की तरह दिखाया गया है बच्चों। फॉग को कैसे दिखाया गया है कि जो फॉग आती है ना, फॉग, फॉग तो समझा हुआ है ना आपने, फॉग वो एक कैट की तरह होती है, यही बताया गया, और इसमें कुछ भी नहीं है, और इसमें कुछ भी नहीं है, बस खत्म कर ली। जो मेन मेन पॉइंट पे जिन पे टाइम देना चाहिए था ना, मैंने उन पे टाइम दिया है मेरे बच्चे, मैंने उन पे टाइम दिया है। आ जाओ फॉग को पढ़ के सुना देता हूं जल्दी से देखो, 37,000 लाइक्स हो गए भैया, इसको जल्दी से 40,000 करो जल्दी से, बस 10 मिनट में खत्म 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 खत्म। The fog comes on little cat feet, it sits looking over harbor and city on silent haunches and then moves, और ये खत्म। मजाक था कि नहीं कार्ल सैंडबर्ग भाई, इतना भी क्यों लिखा, क्यों ही पेन की स्याही खराब करी, क्यों ही पेन की स्याही खराब करी, इतना चार लाइन बस। अब क्या क्या रही है सुन लो। Fog coming just like a cat, वो कैट, उन्हें कैट से मुझे तो ऐसा लगता है इस आदमी को ना बिल्ली से बहुत प्यार था। देखो सुनो, मुझे ऐसा लग रहा है जो कार्ल सैंडबर्ग है ना, इनको बिल्ली से बहुत प्यार था और बस इन्होंने ऐसे दो तीन लाइन बिल्ली पे लिख दी बस, और कुछ नहीं। नहीं सच में मैं, मैं, मैं ना पोइटिक आदमी, मुझे बड़े अच्छा लगता है लिटरेचर वाली चीज़ें, लेकिन इसमें कुछ भी नहीं है भाई। क्या है, approaching city in a silent manner. Fog कैसा आती है, बिल्कुल साइलेंटली आती है, जैसे एक बिल्ली आती है उसकी तरह। It appears as it is sitting by folding legs and looking around, और ऐसा लगता है जैसे ना, जैसे बिल्ली की तरह ऐसे टांगे फैलान के ना ऐसे बैठ जाती है। डिपार्चर कैसे होता है, silent and unpredictable like a cat. और डिपार्चर भी कैसे होता है, जैसे साइलेंट और अनप्रिडिक्टेबल, ठीक है। और चली भी कैसे जाती है, साइलेंटली। आती कैसी है, एक कैट की तरह साइलेंटली आती है और साइलेंटली चली जाती है। बस इसकी पूरी कहानी स्टोरी ये है और कुछ भी नहीं है इसमें, कुछ भी नहीं है। पोएटिक डिवाइस क्या क्या है, imagery, fog came over the harbour like a cat, like a cat imagery इसमें यूज कराया गया, दिखाया गया, इमेजिन कराया गया। मेटाफर, लिटिल कैट फीट, ये मेटाफर इसमें यूज किया गया है। साइलेंट हॉन्चेस, राइम स्कीम इसकी फ्री वर्सेस में कुछ भी नहीं है, ठीक है। चलो अब इसके क्वेश्चन कुछ एनसीईआरटी के हैं, वो देख लो। अरे इसमें कुछ क्वेश्चन बनते नहीं ना ज्यादा। फॉग किसकी तरह दिखती है, कैट की तरह दिखती है। फॉग कैसे आती है, लिटिल कैट फीट की तरह आती है, विदाउट नॉइज साइलेंटली आती है। कैसे चली जाती है, साइलेंटली चली जाती है। और क्या ही होगा इसमें। चलो मैं क्या आगे बढ़ जाऊं tale of custard the dragon की तरफ, क्योंकि इसमें मुझे कुछ दिख नहीं रहा। बताओ मैं क्या कराऊं इसमें, मेरा बच्चा तुम बताओ मैं क्या कराऊं इसमें। आ जाओ जाओ, tale of custard the dragon सबसे बड़ा गाना गाएँगे बस, खत्म खत्म, पोएम सारी खत्म, बस सारी करा दी ना मैंने। कौन कौन सी करी हमने, डस्ट ऑफ स्नो, गिनते चले जाते, 10 पोएम थी। Dust of snow, fire and ice, और tiger in the zoo, how to tell wild animals, the bowl poem, उसके बाद कौन सी करी थी, बोल पोएम के बाद कौन सी करी थी, ट्रीज कर ली थी, और, और कौन सी करी थी, और, और, और द ट्रीज के बाद और कौन सी करी थी हमने, मुझे याद दिलाते जाओ, और कौन सी करी हमने, और कौन सी करी, ट्रीज के बाद और कौन सी करी? How to tell wild animals भी हो गई। एक करी थी सर हमने, एक करी अमेंडा, अमेंडा, अमेंडा करी, और कौन सी करी?
एनिमल्स, एनिमल्स।
हाँ एनिमल्स तो कोर्स में ही नहीं है एनिमल्स तो।
अच्छा
और कौन सी करी? अमेंडा हुई कितनी? वन, अच्छा फॉक, अभी फॉक कर ली हमने, एन ग्रेगरी करी, फिर अब हमने फॉक करी। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। अब लास्ट बची the tale of Custard the dragon. अब ये क्या है? अरे ये तो गाना गाने वाली है, बस ये देख लो, बस गाना गाना है, इसमें कुछ नहीं करना है। सबसे बड़ी पोयम और बहुत आसान पोयम, कुछ भी नहीं है इस पोयम में, बल्कि इसको गाना गाओ, ये गाना गाने की है। आओ चलो, इसको क्या करना है, <laughs> ये एक बैलेड की तरह, एक सॉन्ग की तरह है। इसको हम सॉन्ग, क्या ही एक तरह का सॉन्ग है, देखो लिखा हुआ भी है, ये जो स्टोरी को बताता है। इसको पता कैसे पढ़ा जाता है, पढ़ के दिखाऊं? ये है तो बहुत बड़ी, देखो कितनी बड़ी है पोएम, बहुत बड़ी है, लेकिन मैंने इसकी समरी बता रखी है जैसे कि एक चैप्टर की तरह, लेकिन सिंपल है, ठीक है। मैंने इसकी अलग से वीडियो सेपरेट भी बना रखी है, तो वहां से भी आपको क्लियर हो जाएगा, अगर ना यहाँ क्लियर हो, वैसे तो क्लियर सारा कर देता हूं मैं। पता है इसको कैसे पढ़ते हैं? ऐसे पढ़ते हैं इसको। Belinda lived in a little white house with a little black kitten and a little grey mouse and a little yellow dog and a little red wagon and a really trulio little pet dragon. ऐसे करके पढ़ा जाएगा इसको। Now the name of the little black kitten was Ink and the little grey mouse, she called him Blink. And the little yellow dog was sharp as mustard, but the dragon was a coward and she called him, क्या बोलते थे, कस्टर्ड? हम्म, कस्टर्ड। चलो आओ बच्चों, मैंने क्या कर रखा है आपके लिए, मैंने ना ऑलरेडी इसको अच्छे से कवर करा रखा है, मैंने ऑलरेडी इसको कवर करा रखा है। मैं बता देता हूं इसमें क्या है, इसमें क्या है, इसमें क्या है। ये कहानी है एक लिटिल गर्ल ब्लिंडा की, मैंने स्टैंजा वाइज सारी समरी कर रखी है। स्टैंजा सामने रखना, ये समरी सामने रखना, रखो सब लोग, क्लियर हो जाएगा, ये क्लियर हो जाएगा। जल्दी से देख रहे हैं, जल्दी से देख रहे हैं, बस खत्म हो गया, हो गया, खत्म हो गया, हो गया। अ लिटिल गर्ल ब्लिंडा की कहानी जो कि कहां रहती है, एक व्हाइट हाउस में रहती है। शी हैड, उसके पास ना पेट्स है, उसने पेट्स का भी नाम रखा हुआ है। क्या क्या नाम रखा हुआ है? ब्लैक किटन जो काली कलर की बिल्ली का बच्चा, उसको कहती है इंक, एक ग्रे माउस है उसको कहती है ब्लिंक, और एक येलो डॉग है जिसको मस्टर्ड कहती है, और एक ड्रैगन है जिसको कावर्ड कहता है। क्या कहते हैं? हाँ, कहा गया कावर्डली ड्रैगन है जिसे कस्टर्ड कहते हैं, ड्रैगन है, ठीक है। ऑल ब्रेव एक्सेप्ट ड्रैगन, सारे ना ब्रेव है, बस जो ड्रैगन है ना वो कावर्ड है, उसे लोग चिढ़ाते भी हैं, बाकी जो पेट्स है ना उसको कावर्ड यानी उसको बुजदिल कहते हैं। वन नाइट एक पायरेट एंटर्ड, एक ना एक घुसपैठिया अंदर घुस आया, पायरेट लुटेरा आ गया, एंटर करता है। All get frightened and started hiding except dragon, सब इधर उधर भागने लगते हैं, इंक भी इधर भाग रहा है और मस्टर्ड भी इधर भाग रहा है, कुत्ता उत्ता सब इधर भाग रहे हैं, है ना, है ना, है ना, है ना, हम्म, हाँ सब इधर भाग रहे हैं, लेकिन ड्रैगन नहीं भागता। Dragon tackles him and eat him up, और वो ड्रैगन क्या करता है, उसको खा जाता है। किसको? वो जो पायरेट होता है। Belinda embraced other saying brave to themselves. Belinda जो ऐसे उसको ना ऐसे गले से लगा लेती है और वो बहुत खुश हो जाता है, और अदर्स भी कहने लगते हैं हाँ तुम तो बड़े थे, बड़े बड़े बहादुर थे, कुछ ऐसे ही बोलते हैं यार हम भी कर सकते थे, वैसे कोई ऐसी बात भी नहीं है, ऐसे बोलते थे। इसमें एलिट्रेशन ब्लिंडा के वाले में क्या कौन सा है, ला ला लिटिल बियर्स ही हेल्ड, ये सब देख लेना। रेपिटेशन बार बार ट्रिकल्ड का हुआ है, सडनली सडनली का हुआ है।
मेटाफर कौन कौन से यूज हुए हैं? Chimney for a nose, realio trulio dragon on his toes, ये इसके मेटाफर है। सिमिले यहाँ पे लाइक लाइक जैसे होता है वो है। मेटाफर और सिमिले में डिफरेंस ये होता है कि सिमिले में एज की उसकी तरह ऐसे बोला जाता है और मेटाफर में डायरेक्ट होता है कि तुम ये हो, यानी तुम, जैसे मैं तुम्हें बोलूँ कि तुम शेर हो, तुम शेर हो, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ एक मेटाफर है। चलो ये तुम देख लोगे। एनोमेटोफोबिया जो किसी की आवाजों की निकलती है उनको बोलते हैं। राइम स्कीम इसकी बहुत ईजी, अब तो तुम निकाल ही सकते हो। हाँ, अब बच्चे पूछ रहे थे, बच्चे पूछ रहे थे सर टोन कैसे पता करें, सर टोन कैसे पता करें किसी भी पोएम की या अनसीन पैसेज की पोएम, इनके टोन का तरीका बता दो। मैंने ना आपको ना कुछ वो लिखे हुए हैं, टोन कैसी हो सकती है, टोन कैसी कैसी हो सकती है बच्चों वो देख लो। हाँ, टोन ना ज्यादातर ह्यूमरस, ह्यूमरस जहां पे कौन सी थी, आ, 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 how to tell wild animals, क्या ह्यूमरस नहीं थी? हाँ, उसमें ह्यूमर की बात हुई थी, हंसी मजाक की बात हुई थी, है ना, ह्यूमर मारा गया था, तो वो कौन सी थी? ह्यूमरस। सरकास्टिक जहां पे एंगर और फ्रस्ट्रेशन निकाला जा रहा हो तो वो क्या हो जाती है? सरकास्टिक हो जाती है। जॉयफुल जहां खुशी खुशी होती है वाली पोएम कौन सी होती है? जॉयफुल हो जाती है। इंस्पिरेशनल जहां पे इंस्पिरेशन दी जाती है, ट्रीज वाली द ट्रीज कैसी है? एक इंस्पिरेशनल है, ऑप्टिमिस्टिक पोएम है। रिग्रेटफुल जहां पे बहुत ज्यादा रिग्रेट होता है मन को तो वो रिग्रेटफुल होती है, जब पछतावा होता है। चीयरफुल जिसमें खुशी खुशी की बात होती है, चीयरफुल होती है। ब्लिंडा वाली कौन सी हो सकती है? चीयरफुल हो सकती है, जो अभी पढ़ी थी हमने, how to tell कर। पैसिमिस्टिक जहां पे कोई उम्मीद नहीं होती, पैसिमिस्टिक कौन सी वाली? फायर एंड आइस कैसी हो सकती है? पैसिमिस्टिक हो सकती है, उसकी टोन और कैसी मेलनकॉलिक भी हो सकती है, उदासी है, ठीक है। और कैसी हो सकती है? बहुत वरीड, वरीड भी तो दिखा रहे हैं ना उसके अंदर। हम्म। असर्टिव जिसमें सिर्फ ऐसे ही कोई फैक्ट बताए जा रहे होते हैं वो असर्टिव पोएम होती है। अच्छा, मेलनकॉलिक वो भी सैडनेस को ही दिखाता है, मेलनकॉलिक टोन हो सकती है किसी भी पैसेज की जहां पे सैडनेस की बात हो रही हो, उदासी की बात हो रही हो, वो मेलनकॉलिक। फेसियस हो गया, रेवरेंट, एंग्री, ये तो मैं एक्स्ट्रा में लिख रखे हैं। एंग्री, एंग्री जहां गुस्सा दिखाया जा रहा हो एंग्री हो जाएगी, वो कौन सी हो जाएगी? एंग्री हो जाएगी। सीरियस, सीरियस टोन जैसे how to tell wild animals की, वो sorry, a tiger in the zoo कैसी एक सीरियस पोएम है, एक सीरियस पोएम है how to a tiger in the zoo. ठीक है बच्चों, इज इट क्लियर? तो टोन पैसेज की या किसी पोएम की ये देखा हो कि उसके अंदर बात क्या की गई, कोई सीरियस बात की गई है, खुशी की बात की गई है, गुस्से की बात की गई है, तीन चार ही बातें होती हैं और उनमें से कोई से दो तीन लिख देना मिलते जुलते, जैसे इंस्पिरेशनल और चीयरफुल दोनों एक साथ लिखे जा सकते हैं, ऐसे कर देना। ठीक है बच्चों, अब आओ इसके कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन देख लें। एक्स्ट्रा क्वेश्चन, क्वेश्चन बैंक के सभी poems के देख सकते हैं कि हम जल्दी जल्दी से, मेरा बच्चा बस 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 हो गया, हो गया, खत्म हो गया, हो गया, हो गया। फोर्टी थाउजेंड लाइक्स कर सकते हैं क्या हम लोग? We are about to, we are about to hit 40,000 likes. क्या हो सकता है बच्चों? ह्यूमरस और जॉयफुल एक साथ हो सकता है। बच्चा पूछ रहा है ह्यूमरस और जॉयफुल टोन में क्या फर्क है। ह्यूमरस में ह्यूमर मारा गया है, मतलब हंसा हंसी मजाक किया गया है एक ह्यूमर, ह्यूमर देके। जैसे एक आ गया कि वो तुम्हें गले से लगा लेगा, है ना। जैसे मैं कहूँ कि, अ, ये क्या कहते हैं, तुम अगर अपना होमवर्क करके नहीं लाओगे तो तुम्हारे टीचर तुम्हें मिठाई देगा, तो ह्यूमर मारा गया है ना। जॉयफुल का मतलब जहाँ खुशी को दिखाया गया है, बहुत खुशी को दिखाया गया है कि एक, एक जहाँ पे कोई चीज़ इंजॉय कर रहे हैं, कुछ इंजॉयमेंट की बात हो रही होती है, खुशी की बात हो रही होती है, वो जॉयफुल वाली पोएम हो जाती है हमारी, है ना। तो जॉय एंड ह्यूमर, ह्यूमर एक साथ आ सकता है, क्योंकि जो, जो टोन ह्यूमरस है सो मोस्ट प्रोबेबली वो जॉयफुल भी होगी। ह्यूमर वहाँ नहीं मारा जाता जहाँ पे कंसर्न हो, वहाँ नहीं होता ह्यूमर, ह्यूमर वहाँ कम होता है, ज़्यादातर ह्यूमर हंसी मजाक के लिए होता है, तो हंसी मजाक में जॉयफुल होता है, ये चीयरफुल भी हो सकता है। बच्चों, बच्चों बनाओ ना, ये, ये चीज़ कर सकते हैं ना हम लोग, हम 40,000 लाइक्स को हिट कर सकते हैं। जितने बच्चे अगर आप मौजूद हो, अगर लाइक कर दोगे ना सब, तो ये 40,000 हो जाएगा और पूरी दुनिया देखेगी फिर कि हमारे 40,000 लाइक्स हैं। अभी मैं क्या कर रहा हूं, अभी मैं क्या कर रहा हूं, मैं आपको करा रहा हूं एक्स्ट्रा आपके cbse का क्वेश्चन बैंक है उसके क्वेश्चन करा रहा हूं, जो कि अब आप कर सकते हो। नहीं कर सकते क्या मेरा बच्चा है? आओ ना मेरे साथ प्रैक्टिस करो, कमेंट में मुझे आंसर देके बताओ ना। फोन मेरा चार्ज हो गया होगा देखना। आओ ना जल्दी से क्वेश्चन बैंक जल्दी से करते हैं, आओ क्वेश्चन बैंक करते हैं। ये रहे, ये रहे, ये रहे, डस्ट ऑफ स्नो से शुरू करते हैं। आओ शुरू करते हैं। इधर देखो कमेंट में आंसर देते जाओ, खत्म कर लेंगे हम, पूरी पोएम खत्म करेंगे ना, टेंशन क्यों ले, 10 मिनट नहीं लेंगे, 5 मिनट, 5 मिनट में खत्म हो जाएगा, 5 मिनट में। चलो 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 आ जाओ, बंद ही है अभी भी। आओ। As a crow, you feel highly injured by the incorrect perception humans have about your species. Imagine yourself to be a crow and write your opinion about this prejudice. Make a case of breaking stereotypist, stereotypes. Crow को क्या माना जाता है? अनऑस्पिशियस माना जाता है। क्रो की तरह सोच के बताओ तो आप इसमें बता नहीं सकते हो। हाँ बिल्कुल कि क्रो को अनऑस्पिशियस माना जाता है and that is not correct as a crow. हाँ I feel very bad about it, why people, uh, consider me inauspicious, I am also a creature like them. इस तरीके से, है ना, कर लोगे। हम्म, और अच्छा क्वेश्चन फायर एंड आइस का ये रहा। Imagine that Nelson Mandela read Fire and Ice as Mandela write a diary entry associating the important question है बच्चों, ऐसा एग्जाम में आ सकता है। <clears throat> अगर मंडेला साहब अपनी एक डायरी एंट्री लिखते हैं और फायर एंड आइस के बारे में बोलते हैं कि जो दुनिया खत्म होगी किससे खत्म होगी, फायर एंड आइस से, क्या आप ऐसे नहीं लिख सकते कि I am the president of South Africa? खुद को मंडेला मान लो, खुद को मंडेला मान लो। I can't help recalling Robert Frost Fire and Ice, where Robert Frost says that this world will end, will end with fire and it might be end with it might, it might end with, uh, क्या कहते हैं, it can be, या it can be destroyed by ice too. Here the ice refers to this. ऐसे पूरी कहानी, पूरी इसकी समरी नहीं लिख सकते, बस शुरुआत ही तो ये करनी है कि when I am the president, इस तरीके से बात करनी है। डायरी एंट्री, घबराओ मत, डायरी एंट्री से आसान है भाई, बहुत आसान है, बहुत ईजी है। डायरी एंट्री में क्या पूछेगा भाई, क्या पूछोगे, ऐसे ही तो लिखवाओगे ना कि I am, मैं हूं, मैं लिख रहा हूं मंडेला, तो I am the president of this, और फिर लिख दो, क्या लिख दो, ड-, जो फायर एंड आइस में क्या सीखा हमने। फायर एंड आइस सोचते क्या आ रहा है दिमाग में, जरा कमेंट करके बताओ ना। फायर एंड आइस का सोचते क-, क-, क्या आ रहा है दिमाग में, कमेंट करके बताओ जल्दी से, सब लोग, सब लोग जल्दी से बताओ।
इंपॉर्टेंट poem भी बता रहा हूं, पहले इसको खत्म करो, हम्म, आगे बढ़ते हैं। देखो ये आंसर कीज दे रखी है तुम्हारे एमसीक्यूज के, कर लेना मेरे बच्चों, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं, कर लेना, हल्के में मत लिया करो मेरी बातों को। मेरी बातें बहुत इंपॉर्टेंट है तुम्हारे लिए इस वक्त, तुम्हारे english के एग्जाम के लिए, क्योंकि मैं एक्सपर्ट एडवाइस दे रहा हूं तुम्हें। मैं कोई ऐसे जब कुछ भी नहीं बोल रहा होता, जब मैं कुछ कह रहा हूं कर लो। हाँ आ जाओ। अरे मंडेला साहब यहां कहां से आ गए? टाइगर इन द जू, इसके एक्सट्रैक्ट आया, और टाइगर इन द जू का अब आ गया क्या? हाँ ये वाले क्वेश्चंस आ गए। How does the poem point to the cruelty of animals in captivity? Captivity मतलब उसमें है, उसके बारे में ये poem क्या बताती है? हाँ बता सकते हो ना। हाँ, the poet celebrates the strength of the tiger in this poem. Strength के बारे में टाइगर के बताती है। काउंटर द स्टेटमेंट, इस स्टेटमेंट को काउंटर करो। Celebrate the strength of the tiger in this poem, क्या वो उसकी स्ट्रेंथ के बारे में बता रही है? नहीं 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 नहीं, नहीं, स्ट्रेंथ थोड़ी, उसकी कैप्टिव है वो, कैप्टिव है वो, इंस्लेवमेंट है उसका, उसके बारे में बता रहे हैं। अब ये, ये वाले क्वेश्चन हमने कर रखे, जो हमने कर रखे हैं वो रिपीट नहीं कर रहा। टाइगर एक डायरी एंट्री लिख रहा है, he writes about it desire to be free, write their entry. हाँ डायरी एंट्री लिख सकता है, I feel so vulnerable and annoyed at my state, I don't know if I can ever be free, denizen of the forest. Denizen का मतलब होता है रेजिडेंट, रेजिडेंट। हाँ तो लिख दो I feel so alone, I am living a life in a cage, I don't want to live here, I should be in the forest. बिल्कुल आई आई करके लिख दो, जो वो पोएट कह रही थी ना, he should be in the forest hunting, है ना, ये सारी चीजें लिख दोगे। नहीं कर सकते क्या मेरा बच्चा? कर सकता है, मेरा हर बच्चा कर सकता है। और क्वेश्चन देखते हैं जल्दी से, चलो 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 जल्दी से करो, कम ऑन। जब मैं कर, मैं भी कर रहा हूं ना बच्चों, हिम्मत थोड़ी सी, बस पांच मिनट, पांच मिनट और, और खत्म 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 खत्म। हाँ और क्वेश्चन, और क्वेश्चन नेक्स्ट poem के। यार ये, ये टाइम पता है खराब होता है इसमें ऐसे नीचे करने से ना। How to tell wild animals, इसके एमसीक्यूज आ गए और ये रहे इसके शॉर्ट आंसर टाइप। हाँ, Hyperbole is literary device used when the poet exaggerates an image to make it comical. If there is nothing on the tree, uh, it is the chamele-, chameleon you see. Briefly explain the paradox of the quote. Ah. Would you agree that the poet has in-depth knowledge of the wild? हाँ, उसको बहुत ज्यादा नॉलेज थी तभी वो इतनी सारी चीजें लिख दी थी। मिजबिल को मिलती है डिटेल लगाऊं द कैरेक्टरिस्टिक, मिजबिल के कैरेक्टरिस्टिक इसमें डाल देंगे इसके अंदर, जैसे हमने बाकी वाइल्ड एनिमल्स के डाले थे। डायरी एंट्री वो तो अब आप लिख ही लोगे, ठीक है। चलो बच्चों इसके क्या कहते हैं, इसमें कोई क्वेश्चन मुझे नहीं लगता इस तरह के जो आप ना कर पाओ, ट्राई करना, जितने मैं करा सकता था मैंने कराने की कोशिश करी। एक बार ये बोल poem को और देख लो, अगर बॉल पोएम की जगह आपको कोई टॉय यूज होना करना पड़ता तो कौन सा करते? बॉल की जगह आ, कोई टेडी बियर कर लो, बॉल की जगह जो बॉल की तरह उड़ सकता हो ऐसा कुछ देख लो। मतलब ये तो आपके ऊपर है ना, कोई सा भी कर सकते हो। आ, कोई कांच का ग्लास का देख लो जो टूट जाए, शटर हो जाए toy. I is the poem is the poet और observer. I I give a reason for your choice of response. अपनी मर्जी है, इसमें भी ओपन एंडेड क्वेश्चन है, बोल दो हाँ पोइट है। सुटेबल लाइन लिख दो बॉल पोएम की जगह, बॉल पोएम की जगह कुछ लिख दो, चाइल्डहुड ऐसे लिख दो, या माय लॉस्ट चाइल्डहुड, या क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, मेमोरीज, चाइल्डहुड मेमोरीज, या क्या कहते हैं द डे, क्या कहते हैं मेच्योरिटी लिख सकते हो। बाय लाइन का मतलब उसके नीचे की जो लाइन होती है। बाकी ये सब में मेनली तो वही आना है। सरमन वाला, सरमन वाला इससे कनेक्ट कर लोगे ना कि हाँ ऐसा कोई नहीं है जिसका नुकसान ना हुआ हो, लिख सकते हैं, उसकी समरी लिखी है, इसकी समरी लिखी है और हो गया। चलो बच्चों, उम्मीद करता हूं कि अब सबको आपको कवर हुआ होगा। थैंक यू सो मच। कितने यार फोर्टी थाउजेंड होने वाले हैं, आप चाहो तो कर सकते हो। सभी लोग अगर लाइक कर दो फोर्टी थाउजेंड पे हम छोड़ के चले जाएंगे। और ये सारी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगी। कल, कल क्या होने वाला है, कल क्या होने वाला है, एक तो कल मैं आपको एक वीडियो दूंगा, आ, मैं आपको एक वीडियो मिलेगी आपको कल किस चीज की, सभी चैप्टर्स के थीम की सुबह वीडियो मिल जाएगी, थीम, कीवर्ड्स, इनकी दोनों बुक्स की, बोथ बुक्स, इन दोनों बुक्स की आपको ये वीडियो मिल जाएगी। और कल, कल पांच बजे, कल कितने बजे, five P M, five P M पे आपका क्या होगा, लाइव होगा। किस चीज का लाइव होने वाला है आपका, लाइव होगा ग्रामर का वन शॉट रिवीजन। किसका, ग्रामर का। डियर सर का ग्रामर का वन शॉट रिवीजन कल, कल पांच बजे होने वाला है, जरूर देख लेना। एक बात और बता दूं आपको, मैंने आपके लिए बहुत कुछ सारे टॉपिक करवाए रखे हैं, कुछ भी मत करा करो। आपको मैंने क्या कहते हैं, यहाँ पे हमारे चैनल पे जाओगे तो मैंने आपको प्लेलिस्ट भी बना रखी है हर टॉपिक पे, तो जाके देख सकते हो। एक बार फिर से बताना चाहता हूँ, मैंने फुटप्रिंट विदाउट फीट और फर्स्ट फ्लाइट आपकी कंप्लीट करा रखी है, नहीं देखी तो देख लेना। ये रही वीडियो, ये रही फुटप्रिंट, ये रही आपकी फर्स्ट फ्लाइट, दोनों ही करवा करा रखी हैं। और अब वन शॉट इसकी पोएम की भी हो गई, सो अगर नहीं देखी तो देख लेना। ये रही फुटप्रिंट आपकी। अरे नंबर फोर पे ट्रेंडिंग कर रही है भाई हमारी फुटप्रिंट विदाउट फीट की, इसको नंबर वन कर देंगे। आओ चलो तो बच्चों बहुत मजा आ रहा है, पूरी दुनिया देख रही है, पूरी दुनिया देख रही है class 10th के बच्चों की पावर और इनका प्यार। Dear sir army, thank you so much. और कल फिर से मुलाकात होती है, मिलते हैं। थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा लगा आपके साथ। अगर लाइक नहीं किया हो तो एक बार और लाइक कर देना। अरे अरे होने वाले फोर्टी थाउजेंड होने वाले, इसको कर दो ना भाई। कितने रह गए, मुश्किल से पांच सात सौ रह गए। फोर्टी थाउजेंड पे जाते हैं, फोर्टी थाउजेंड करके जाएंगे। करो जल्दी से फोर्टी थाउजेंड लाइक, जिसने लाइक नहीं किया कमान, अब तो मेरे लिए इतना कर ही दो। मैं चाहता हूं कि सब लोग हमारा प्यार देखें कि मैं आपके लिए मेहनत करता हूं तो मेरे बच्चे कितना अच्छा करते हैं। अच्छा एक चीज याद रखना, एक चीज याद रखना, एक चीज याद रखना, पोएटिक डिवाइस को रटने की जरूरत नहीं है, समझ लेना। मैंने वीडियो बना रखा है फिगर ऑफ स्पीच का, ये देख लेना चाहो तो फिगर ऑफ स्पीच का देख लेना एक बार।
फिगर ऑफ स्पीच का वीडियो मैंने बना रखा है, फिगर ऑफ स्पीच का वीडियो देख लेना, फिगर ऑफ स्पीच। सर ये वीडियो क्यों दे रहे हो, वीडियो क्यों दे रहे हो, क्यों बता रहे हो? क्योंकि कम टाइम में ज्यादा काम हो जाएगा। फिगर ऑफ स्पीच का मुश्किल से 34 मिनट का वीडियो है, 1.75x पे लगा के देख लेना, मुश्किल से 15 मिनट में खत्म हो जाएगा और सिमिले विमिले सबके डिफरेंस खत्म हो जाएंगे, सब समझ में आ जाएगा। आ, कि-, वो क्या कहते हैं, वो तो करना सिखाई दिया मैंने तुम्हें, राइम स्कीम, ये भी हो जाएगा। एक चीज और, एक चीज और जो मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा, एक, एक और चीज मैंने आपके लिए कर रखी है, ये एक और चीज आपके लिए कर रखी है, वो देख लेना, पहले ही करके बैठा हुआ हूं मैं, पहले करके बैठा हूं मैं आपके लिए एक चीज और, पता है क्या, वो ये करके बैठा हूं, अरे खुल जाओ भाई, हाँ एक चीज ये करके बैठा हूं मैंने ना आपको एक वीडियो दे रखी है Competency Based Questions, ये जो डायरी एंट्री वाले हैं इनको कैसे करें, ये जरूर देख लेना। english में कॉम्पिटेंसी बेस्ड वाले क्वेश्चन, ये, ये जरूर देख के जाना, इससे आपका बड़ा काम हो जाएगा। डायरी एंट्री स्पीच वगैरह वाले ये जरूर देख लेना कैसे करना है, ठीक है। और इसी बात पे बस बस हो गए, अरे 40,000 होने वाले हैं, कमान बच्चों इसको हिट कर दो 40,000, फिर हम अलविदा लेंगे। और मैंने अपनी तरफ से सारी बातें कर दी हैं। कल ग्रामर में धूम मचाएंगे, बढ़िया से ग्रामर करेंगे, सब कुछ राइटिंग एंड ग्रामर दोनों करेंगे। कल के सेशन में राइटिंग भी करेंगे हम लोग। राइटिंग में क्या क्या आ रहा है, आपका लेटर आ रहा है और आपका एनालिटिकल पैराग्राफ आ रहा है, और हम ये दोनों चीजें करने वाले हैं। अभी सिर्फ मेरे बच्चे एक काम कर लेना, जितनी भी poems की मैंने समरी कराई है, पॉइंट्स बताए, कीवर्ड बताए, उन्हें एक रफ कॉपी में अपने हाथ से सब बच्चे लिख के देखोगे, सब बच्चे, बिल्कुल घबराना नहीं, लिख कर देखना है, लिख कर देखना है और क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं।
इंपॉर्टेंट poems पूछ रहे हो।
इंपॉर्टेंट poems बता दूं, इंपॉर्टेंट poems बता दूं, इंपॉर्टेंट poems एक तो Amanda, important poems Amanda, important poems Amanda है एक तो आपकी, एक मुझे बहुत पसंद है बोल पोएम, पता नहीं क्यों मेरा दिल चाहता है कि ये आनी चाहिए, बोल पोएम बहुत अच्छी है। एक फायर एंड आइस भी बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, फायर एंड आइस, ठीक है। और कोई सी, वरना आप कहोगे सारे तो आपने बता दिए। और मुझे तो मेनली ये तीन बहुत अच्छी लगी, ये तीन अच्छी हैं, Amanda, Bowl poem, fire and ice, ये बहुत अच्छी poems हैं और इनमें से मुझे लगता है कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर आना चाहिए। ये तीन पोएम तो सबसे पहले, इनके तो एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी सारे करके रख लो, इनके एमसीक्यूज वाले पूरे पूरे एक्सट्रैक्ट, एक्स्ट्रा क्वेश्चन सब इनके करके रख लो, सब इनके करके रख लो इन वालियों के, प्लीज। तो ये जरूर देखना, the bowl poem, fire and ice और अमेंडा, ये बहुत अच्छी poems हैं, ये बढ़िया पोएम है। डस्ट ऑफ स्नो भी ठीक है, डस्ट ऑफ स्नो भी आ सकती है, हाँ तो डस्ट ऑफ स्नो चाहो तो लिख सकते हो। How to tell wild animals and tiger in the zoo वाला जो है, यहाँ बंद हो गया ना, पूरे बंद हो गया, हाँ फोर्टी के हो गए, थैंक यू सो मच। चल रहा है अभी,
हाँ।
मुझे तो नहीं दिख रहा।
एक हाँ चल रहा है।
चलो ठीक है बच्चों, तो ये तीन पोएम तो कम से कम देख ही लेना, Amanda, the bowl poem, fire and ice, बाकी टाइगर इन द जू और क्या कहते हैं हाउ टू टेल वाइल्ड, वो तो है ही इतनी ईजी कि उनको तो कुछ खास करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी तुम्हें। और कौन से बच्चे, एने ग्रेगरी, वो भी ठीक है, बस एने ग्रेगरी भी अच्छी है, अच्छा कॉन्सेप्ट है उसका, बट ये, ये पहले प्रेफरेंस पे है, ये, ये मुझे बहुत अच्छी लगी। मु-, मेरा दिल कहता है, मेरा दिल ये कह रहा है कि इनमें से कोई ना कोई फंसनी ज़रूर चाहिए, इन तीन पोएम में से कोई ना कोई फंसेगी और अच्छे नंबर में फंसेगी और इनमें से अच्छे मार्क्स आने के चांसेस हैं। मिलते हैं कल पाँच बजे, सब लोग आ जाना, कल मैं टाइम पे आऊँगा, कल मैं पक्का टाइम पे पाँच बजे यहीं पर मिलूंगा। Bye bye, wish you good luck. Video को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना। Thank you for forty thousand like. Bye bye.